Hello students, I am Neeraj Chasta, team physics CLC Sikar. DCM series के पहले मेजर टेस्ट में आप लोग का स्वागत करता हूं। शायद आज जो टेस्ट हुआ है ये इस सेशन का आपका पहला फुल सिलेबस मेजर टेस्ट रहा होगा। पेपर को देने पर मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को एक बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस आपका रहा होगा और हम लोग फिजिक्स सॉल्यूशन के फिजिक्स पेपर सॉल्यूशन की यहाँ पर बात करेंगे। क्वेश्चन पेपर में हमारे पास दो सेक्शन रहे हैं। एक सेक्शन ए है जिसमें 35 क्वेश्चंस हैं और वो कंपलसरी क्वेश्चंस है जो आप लोग को पूरी तरह से अटेंड करने हैं, और सेक्शन बी में 15 क्वेश्चन है जिसमें से आप लोग को 10 क्वेश्चंस अटेंड करने हैं। तो हम लोग चलेंगे फिजिक्स पेपर सॉल्यूशन की तरफ, जिसमें हम लोग पहले सेक्शन को, सेक्शन ए को अपन पहले सॉल्व करेंगे, देखेंगे कि आप लोगों ने कैसा परफॉर्म किया है। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर एक की तरफ चलते हैं। A point mass of 5 kg is placed at 340 coordinates, then the moment of inertia about z axis will be. पाँच के जी द्रव्यमान का एक पाँच के जी द्रव्यमान का एक बिंदु द्रव्यमान तीन चार जीरो निर्देशांक पर रखा गया है, जेड अक्ष के सापेक्ष इसका जड़त्व आघूर्ण क्या होगा? ठीक है, तो देखते हैं सिस्टम में क्या बात चल चल रही है। हमारे पास ये सिचुएशन है कि ये अपने पास एक्सिस हो गई, ये अपना हो गया एक्स एक्सिस और ये हो गया अपना वाई एक्सिस, और हम ने एक पॉइंट मास रखा है और पॉइंट मास की जो लोकेशन दे रखी है दैट लोकेशन इज 345। देखें क्या होगा 345, ये एक्स वाई प्लेन में रहेगा और यहाँ पर जेड कोऑर्डिनेट क्या है, जीरो है। ये अपने पास हो गया वन टू और दिस विल बी थ्री, और इधर से अगर अपन बात करते हैं तो यहाँ पर ये हो गया वन टू थ्री और ये हो गया अपना पास फोर। तो बेसिकली ये कोऑर्डिनेट जो बनना है, जेड कोऑर्डिनेट तो इसमें क्या है अपना जीरो है, और अगर अपन इस पार्टिकल की बात करें तो इस पार्टिकल को अपन ने जो रखा है वो लोकेशन अपने पास ये रही। This is our mass, this mass is m is equal to कितना है अपने पास फाइव के जी। ठीक है, बट आपको क्वेश्चन में आगे जो पूछा हुआ है कि हम लोग को इस ऑब्जेक्ट का जेड एक्सिस के about moment of inertia calculate करना है। तो जेड एक्सिस कहां पर रहनी है, जेड एक्सिस हमारे पास रहेगी इस जगह पर। This is perpendicular to the plane और perpendicular right now let us consider plus z is perpendicular outward to the plane. यहां से प्लस जेड एक्सिस जो है वो परपेंडिकुलर आउटवर्ड है, तो ये रही अपने पास जेड एक्सिस। अपने को यहां पर कैलकुलेट करना है इस एम मास का इस एक्सिस के अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया। हम लोग जानते हैं कि पॉइंट मास जो होता है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो देते हैं वो हम लोग कैसे देते हैं, I will be equals to M R square. ठीक है, एम तो क्वेश्चन में गिवन है, the point is what is R, R क्या है। ठीक है, यहां पर आर जो है ये मास की एक्सिस ऑफ रोटेशन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है, या यह दिए गए द्रव्यमान की घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी है। लंबवत दूरी का मतलब यह है या परपेंडिकुलर डिस्टेंस का मतलब यह है कि अगर मैं यहां पर बात करता हूं तो दिस लोकेशन और this distance is right now what three और this distance will be what four. पर आपको यहां पर यह पूछा हुआ है कि ये रही अपनी एक्सिस ऑफ रोटेशन, ठीक है, ये रखा अपना अपना मास, ठीक है, और इस मास की एक्सिस ऑफ रोटेशन से जो डिस्टेंस है उसकी अगर अपन बात करें तो इस एक्सिस ऑफ रोटेशन से इसकी जो डिस्टेंस रहेगी, इस मास की डिस्टेंस वो ये रहेगी।
अपन बात क्या करते हैं, ये एक्सप्रेशन कैसे लिखते हैं, ये एक्सप्रेशन बनता है, ये रही मेरे पास axis of rotation, let us consider this is our axis of rotation, और ये रहा अपने पास कोई मास, एम मास है, तो ये रहेगी अपने पास इसकी डिस्टेंस, एक्सिस ऑफ रोटेशन से ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। तो अब अपने पास एक्सिस ऑफ रोटेशन यहाँ पर ये रही Z axis, this is 3 and this is 4, तो इस मास की एक्सिस ऑफ रोटेशन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस बनेगी ये, ये रहेगा अपना आर। और अभी इस डायग्राम में आर की बात करें तो आर क्या बन जाएगा हमारे पास, root of 3 square plus 4 square. तो यहां पर अगर मैं बोलूं तो right now by Pythagoras theorem we can write R square will be equals to कितना हो जाएगा, 3 स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा, 4 स्क्वायर। या इसके लिए अगर अपन बात करें तो आर स्क्वायर की वैल्यू जो हो जाएगी वो this will be 25, या आर की वैल्यू जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, 5 हो जाएगी। बस आगे क्या करना है, अब वैल्यूज पुट कर देते हैं और सॉल्व कर देते हैं। वैल्यूज पुट करने पर हमारे पास I will be equals to ये बन जाएगा मेरे पास m कितना है, m that is 5 kg, और r की वैल्यू कितनी हो चुकी है, या r की वैल्यू अपने पास बनेगी यहाँ पर कितनी, r will be equals to 5, या r square की वैल्यू जो रहेगी that will be 25, तो 25 into five will be equals to 125 K G metre square. ठीक है, तो पहले क्वेश्चन का आंसर रहेगा 125 के जी मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन का आंसर नंबर रहेगा 3। एक सिंपल क्वेश्चन है, एक बढ़िया क्वेश्चन है जो आप लोग को हमेशा ये ध्यान रखना है कि यहाँ पर अपन अपना जो अपना जो पार्टिकल रखा हुआ है वो अभी एक्स वाई प्लेन में रखा हुआ है, और हमेशा this equation, in this equation this r will be the perpendicular distance of particle from axis of rotation. ये अगर पार्टिकल है हमारे पास तो इस एक्सिस ऑफ रोटेशन से ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस इसकी रहेगी। ठीक है, तो पहले क्वेश्चन का आंसर बनता है अपना आंसर नंबर 3, 125 केजी मीटर स्क्वायर। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 2 पर। Next, In a screw gauge, uh, 5 complete rotation of circular scale gives 1.5 mm reading on linear scale. Okay, fine. The circular scale has 50 divisions. ठीक है. The least count of the screw gauge will be. Screw gauge में वृत्ताकार पैमाने की 5 पूर्ण चक्कर रैखिक पैमाने पर 1.5 mm पाठ्यांक दर्शाते हैं। ठीक है, और वृत्ताकार पैमाने पर भागों की संख्या हमारे पास कितनी है, 50 है, तो स्क्रू गेज का अल्पतमांक क्या होगा। ठीक है, तो हम लोग अगर least count of screw gauge की बात करें तो लीस्ट काउंट जो रहेगा that is क्या होता है हमारे पास, that is pitch, pitch upon क्या रहेगा, number of, number of, uh, circular scale division, circular scale division या नंबर ऑफ सीएसडी इसको अपन लिख सकते हैं, this is number of circular scale division. Fine. तो यहां पर पिच क्या होता है, पिच एक रोटेशन में आप कितना मेन स्केल पर आगे बढ़ रहे हैं। यहां पर अपनों को ये दिया हुआ है that in 5 complete rotation we are moving 1.5 mm। ठीक है, तो एक सिंपल अपना पुराने जमाने वाला तरीका लगा देते हैं। 5 रोटेशन में, 5 रोटेशन में हम लोग कितना मूव कर रहे हैं, 1.5 mm मूव कर रहे हैं। तो वन रोटेशन में अपन कितना जाएंगे, 1.5 mm अपॉन कितना हो जाएगा अपने पास, ये बन जाएगा अपना 5। तो एक रोटेशन में आप कितना आगे जा रहे हो या आप आफ्टर वन रोटेशन हम मेन स्केल पर कितना आगे शिफ्ट करते हैं उसको अपन क्या बोलते हैं, that will be referred as pitch. तो ये जो चीज बन जाएगी ये अपना क्या हो जाएगा, पिच हो जाएगा। This is pitch, the shifting on the main scale when we are completing one, uh, rotation on the circular scale. ठीक है, जब हम वृत्ताकार पैमाने पर एक चक्र पूर्ण कर रहे हैं तो उस पर मुख्य पैमाने पर हम कितना आगे विस्थापित होते हैं ये अपने पास क्या रहेगा, पिच रहेगा। ठीक है, तो इसकी वैल्यू अगर अपन देखें या इसको अगर अपन सॉल्व करना चाहें तो ये कितना हो जाएगा, इसको अगर डिवाइड करता हूं तो ये बन जाएगा 0.3 mm हो जाएगा। तो पिच की वैल्यू अपने पास ये आ गई। तो इंस्ट्रूमेंट का लीस्ट काउंट अगर अपने को देखना है तो पिच बन जाएगा तुम्हारे पास कितना, 0.3 upon number of circular scale division. और हमें number of circular scale division कितनी दे रखी है, that is 50। तो इसको अगर देखें तो मैं 2 से मल्टीप्लाई करता हूं, 2 से डिवाइड करता हूं तो ये हो जाएगा मेरे पास 0.6 upon this will be what, 100। ठीक है, तो इसको अगर अपन लिखना चाहे, सारा मामला जो चल रहा है वो एम एम में चल रहा है। ठीक है, तो ये बन जाएगा अपने पास 0.006 mm। तो क्वेश्चन का आंसर रहेगा, क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर रहेगा 0.006 mm, least count of the screw gauge, 0.006 mm। Question number 2 का आंसर नंबर रहेगा 1, 0.006। ठीक है, तो बढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 2 आंसर नंबर 1। ठीक है, ये एक सिंपल कॉन्सेप्ट है, हमने 5 रोटेशन किए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। हमें 1 रोटेशन में, या आप यहां पर भी ध्यान रख सकते हैं, that is total displacement on main scale. यहां पर भी अगर अपन सॉल्व करें तो total displacement in on main scale upon number of turns into number of circular scale division, इसको भी अपन इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। बट बेसिक कॉन्सेप्ट अपने पास pitch upon number of circular scale division रहेगा, that what is the least count of the instrument. ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 3 पर आगे बढ़ते हैं। Question number 3, the displacement x of a particle moving in moving in one dimension under the action of constant force is related by time with the equation t is equals to under root x plus 3, where x is in meter and t is in second. The work done by the force in first 6 second will be. नियत बल के अधीन सरल रेखा में गतिशील एक कण का विस्थापन x समय t के साथ संबंध t बराबर under root x plus three द्वारा दिया जाता है, जहां x metre में तथा t second में है। तो प्रथम 6 सेकंड में बल द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? ठीक है, तो हम लोग को वर्क डन कैलकुलेट करना है और वर्क डन के लिए अपन सबसे सिंपल तरीके पर चलेंगे, that work done is change in kinetic energy. Work energy theorem, कार्य ऊर्जा प्रमेय क्या बोलती है, किसी वस्तु पर किया गया कार्य उस वस्तु की गतिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है। Means work done on the particle will be equal to its change in its, और work done by all the forces on the particle will be equal to its change in kinetic energy. ठीक है, तो चलते हैं। पहले तो मैं बात बोल देता हूं कि वर्क डन कितना रहेगा हमारे पास, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी जिसको हम लोग बोल सकते हैं this is one by two M, ये रहेगा अपने पास कौन, we square minus क्या रहेगा, you square. ठीक है, तो देखने पर अपने को लग रहा है कि क्वेश्चन में m तो दे ही नहीं रखा है। चलते हैं अपन आगे चलते हैं, क्या चल रहा है मामला। इधर under root x that will be equals to, इस इक्वेशन को अरेंज करते हैं तो अंडर रूट एक्स को मैं क्या लिख सकता हूं। अब देखो यहाँ पर इस इक्वेशन को ऐसे कभी भी सॉल्व नहीं करेंगे हम लोग, ठीक है, कि डायरेक्ट यहाँ से वेलोसिटी कैलकुलेट करें। हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, पहले इक्वेशन को डिस्प्लेसमेंट की फॉर्म में ब्रेक करेंगे। तो यहाँ पर अंडर रूट एक्स की वैल्यू बोलूं तो ये कितना बन जाएगा मेरे पास, टी माइनस थ्री। या अगर मैं x की बात करूं तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी तुम्हारे पास, t minus three का क्या हो जाएगा अपना होल स्क्वायर। तो अब आपके पास डिस्प्लेसमेंट आ चुका है इन टर्म्स ऑफ टाइम, या x का अगर कंप्लीट इक्वेशन चाहिए तो x हो जाएगा तुम्हारे पास कितना, this is T square, इसको आगे बढ़ाऊं तो ये कितना हो जाएगा माइनस सिक्स टी और प्लस कितना हो जाएगा नाइन, ए माइनस बी का whole square, a square plus b square minus two a b. तो अपने पास डिस्प्लेसमेंट का इक्वेशन बन जाएगा t square minus six t plus कितना हो जाएगा नाइन। सिंपल। आगे चलते हैं सिचुएशन। अब आगे अगर मेरे को वेलोसिटी चाहिए तो वेलोसिटी क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, dx अपॉन ये हो जाएगा अपना dt। तो इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो ये बन जाएगा टू टी माइनस का कितना हो जाएगा six, two t minus six हो जाएगा। अब बात करते हैं अपन इनिशियल वेलोसिटी की। इनिशियल वेलोसिटी का मतलब होता है t is equals to zero पर इनिशियल वेलोसिटी जो रहेगी उसको u बोल देंगे, तो इस इक्वेशन में अपन t is equals to zero put करते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना, t is equals to zero put करेंगे तो this will be minus six, ठीक है। और फाइनल वेलोसिटी किस टाइम पर अपने को बात कर रखी है, सिक्स सेकंड पर बात कर रखी है, तो सिक्स सेकंड पर अपन पुट करते हैं t is equals to अपने पास क्या रहेगा सिक्स सेकंड। तो उस टाइम पर फाइनल वेलोसिटी की बात करेंगे तो यहाँ पर t की वैल्यू सिक्स पुट करेंगे तो two into six twelve minus six कितना हो जाएगा, ये प्लस सिक्स आ जाएगा। तो बेसिकली अगर मैं इनिशियल काइनेटिक एनर्जी की बात करूं, K initial that will be one by two m u square, u square का मतलब माइनस सिक्स का अगर मैं स्क्वायर करूं तो ये जो भी टर्म बनेगी ये पॉजिटिव हो जाएगा और यहाँ पर बन जाएगा तुम्हारे पास कितना, अगर इसको सॉल्व करें तो six square upon two into हो जाएगा एम। या अगर मैं के फाइनल की बात करूं तो ये बन जाएगा वन बाई टू एम, ये हो जाएगा तुम्हारे पास सिक्स स्क्वायर, या इसको भी लिख सकता हूं मैं six square upon two in कितना हो जाएगा ये एम। तो यहाँ पर अगर अपन देखें तो आपके पास चेंज इन काइनेटिक एनर्जी की अगर बात की जाए तो चेंज इन काइनेटिक एनर्जी कितना आ रहा है, net work done by the force will be, ये हो रहा है हमारे पास ये kinetic energy, final kinetic energy, initial kinetic energy same. या अगर अपन स्पीड की बात करें तो इनिशियल स्पीड और फाइनल स्पीड क्या है हमारे पास सेम है। तो work done by the force will be equals to ये हो गया अपने पास के फाइनल माइनस क्या हो जाएगा के इनिशियल। तो इधर या इसको हाफ एम इन दोनों को अगर अपन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये कितना बन जाएगा जीरो। तो इसमें मास की अपने को जरूरत नहीं है क्योंकि अगर अपन बात करें काइनेटिक एनर्जी की तो पार्टिकल की kinetic energy, initial kinetic energy और पार्टिकल की फाइनल काइनेटिक एनर्जी क्या बन रही है हमारे पास, इक्वल बन रही है। तो work done, net work done by the force will be equals to zero. तो अपने पास थर्ड क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा जीरो, आंसर नंबर फोर। ठीक है, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर फोर पर।
Question number 4, the molecules of a given mass of a gas have RMS velocity of 20 meter per second at 27 degree centigrade and 1.0 into 10 raised to power newton per meter square pressure. ठीक है, तो आपको RMS वैल्यू दे रखी है और प्रेशर और टेम्परेचर की वैल्यूज दे रखी है। ठीक है, when the temperature and pressure of gas are respectively 127 degree centigrade and 0.05 into 10 raised to power 5 newton per meter square, then RMS velocity of its molecules will be will become. ताप 27 डिग्री और दाब इतने पर किसी दिए गए गैस के द्रव्यमान की गैस के अणुओं के का वर्ग माध्य मूल वेग जो है वो 200 मीटर प्रति सेकंड है। जब इस गैस के ताप और दाब क्रमशः 127 डिग्री सेंटीग्रेड और 0.05 into ten raised to power 5 newton प्रति मीटर स्क्वायर है, तो इस गैस के अणुओं का वर्ग माध्य मूल वेग क्या होगा। अब चलते हैं अपन इंपॉर्टेंट बात पर। Let us consider V R M S की अगर अपन बात करते हैं तो वी आर एम एस की इक्वेशन जो होती है, वी आर एम एस जो अपन जानते हैं वो क्या होता है, under root that is three R T upon क्या रहेगा हमारे पास, एम। ठीक है, एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमेशा वी आर एम एस जो है that will depend on root T और on temperature only. The RMS velocity of gas molecules does not depend on the pressure. अगर आप बोलना चाहें कि सर इस इक्वेशन को मैं ऐसे भी लिखना चाहता हूं कि under root three P by rho, इससे भी तो लिख सकते हैं इसको, तो प्रेशर पे भी आ, प्रेशर भी तो यहाँ पर आ रहा है। तो सिचुएशन ये रहेगी कि अगर आप प्रेशर इंक्रीज करते हो तो उस टाइम पर पार्टिकल की डेंसिटी भी इंक्रीज हो जाएगी, तो ये वी आर एम एस जो रहेगा ये प्रेशर पर डिपेंड नहीं करेगा। ठीक है, अगर अपन बात करते हैं तो इस इक्वेशन से अगर अपन चलते हैं तो right now we can see that V R M S R M S velocity of gas molecules will be proportional to क्या हो जाएगा, under root T and this T is in kelvin. ठीक है, तो अब अपन बात करते हैं पहली सिचुएशन। हम लोग को यहां पर दे रखा है टी वन की वैल्यू दे रखी है कितनी, 27 डिग्री सेंटीग्रेड। 27 डिग्री सेंटीग्रेड का मतलब ये कितना हो जाएगा 300 केल्विन पर वी आर एम एस वन की वैल्यू हो गई अपने पास कितनी, 200 मीटर पर सेकेंड। ठीक है, क्या बात समझ में आ रही है? अब अगली बात करते हैं। अपने पास टी टू टेम्परेचर कौन है, temperature T two, this is 127। 127 का मतलब ये कितना हो जाएगा, ये है अपना कौन, 400 केल्विन। और अगर मैं यहाँ पर बात करूं आर एम एस टू की, तो R M S velocity of molecules ये अपने को क्या करना है, कैलकुलेट करना है। क्या पॉइंट समझ में आ रहा है? ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग अगर अपन बात करें तो देखो क्या हो रहा है, V R M S two upon V R M S one that will be equal to under root of क्या लग जाएगा तुम्हारे पास, टी टू अपॉन क्या हो जाएगा अपना टी वन। वैल्यूज पुट करते हैं तो इधर चल जाएगा तुम्हारे पास V R M S two calculate करना है अपॉन V R M S one, जिसकी वैल्यू अपने को कितनी दे रखी है 200, और इधर बन जाएगा तुम्हारे पास कितना अंडर रूट, ये चल जाएगा टी टू, टी टू कितना है अपने पास दैट इज 400 अपॉन ये कितना हो जाएगा 300, ये दोनों कैंसिल, रूट फोर की बात करूँ तो ये बन जाएगा 2 अपॉन कितना बन जाएगा अपने पास रूट थ्री। तो यहां से अगर अपन बात करें तो V R M S will be equal to V R M S two will be equal to दो, दो सौ को इधर अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना बन जाएगा 400 अपॉन कितना हो जाएगा root three metre per second, 400 upon root three metre per second.
तो मीटर प्रति सेकंड में इस गैस के अणुओं का वर्ग माध्य मूल वेग होगा। तो वो बन रहा है अपने पास 400 upon root three, four hundred upon root three. Question number 4 का आंसर नंबर हो जाएगा हमारा 1। एक सिंपल क्वेश्चन, बेसिक केटीजी की वीआरएमएस वेलोसिटीज, वीआरएमएस इक्वेशन अपन जानते हैं, that is under root three R T upon M. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 5 पर। Question number 5, next question, question number 5 हम लोग को ये बोलता है that the potential of point O in the steady state in the circuit shown in figure will be. चित्र में दिए गए परिपथ में स्थायी धारा या स्थायी अवस्था की स्थिति में बिंदु O का विभव क्या होगा। ठीक है, चेक करते हैं सर्किट क्या दे रखा है। सर्किट हमारे पास ये दे रखा है 3 वोल्ट, ये अपने पास है O, इसका पोटेंशियल अपने को क्या करना है, कैलकुलेट करना है, तो इसका नाम बोल देता हूं VO, VO अपने को कैलकुलेट करना है। चलो इधर अपने पास 1 वोल्ट है, इधर अपने पास 2 वोल्ट है, ये रेजिस्टेंस लिखे हुए हैं और इधर क्या होना है उसके बारे में बात करेंगे। जो चीज अपन पहले से जानते हैं वो ये है, that is Ohm's law, कि एक रेजिस्टेंस अगर अपने पास है आर, उसमें इधर पोटेंशियल लेस से अपने पास कितना है V1, इधर पोटेंशियल लेस से मेरे पास क्या है V2, और इसमें करंट अगर अपने पास I flow हो रही है तो basically this current will flow from high potential to low potential. और अगर अपन इस I की बात करनी है तो हम लोग जानते हैं that the potential difference delta V will be equal to क्या रहेगा तुम्हारे पास I into R, या अगर I की बात करनी है तो ये हो जाएगा तुम्हारा डेल्टा V upon हो गया अपना R, which is equal to high potential V1 minus low potential V2 upon अपना क्या रहेगा R। ठीक है, तो किसी रेजिस्टेंस में अगर करंट फ्लो हो रही हो तो that current is high potential minus low potential upon resistance value. तो यहां पर अगर अपन बात करें तो सॉल्व करते हैं। इधर यहां पर कौन करंट किधर कैसे क्या जा रही है उसकी आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपको बस ये करना है कि आप यहां पर अपनी तरफ से कोई डायरेक्शन कंसिडर कर लेंगे और अपनी इक्वेशन उसी डायरेक्शन के अकॉर्डिंग अपन लिखेंगे। Let us consider ये 3 ओम है, तो इस 3 ओम में जो करंट आ रही है उसको मैं यहां से लिख देता हूं, let's say ये हाई पोटेंशियल है तो इधर से मैं कंसिडर करता हूं कि यहां पर करंट इधर जा रही है, ठीक है, और ये 3 में है तो इसको मैं लिख देता हूं let us consider that is I3। तो इस नोड पर करंट I3 आ रही है, ठीक है, और अब मैं आगे बोलता हूं कि I3 इधर की तरफ डिवाइड होती है, जो करंट इसमें जा रही है उसको मैं बोल देता हूं let us consider that is I1, और जो करंट इसमें जा रही है उसको मैं बोल देता हूं let us consider I2। आपको ये चिंता करने की जरूरत नहीं है कि I2 उधर जा रही है कि इधर जा रही है, अपने को ये पता है कि करंट हमेशा इस तरह से डील की जाएगी, higher potential minus lower potential upon R, और ये है आपने क्या डायरेक्शन कंसिडर कर रखी है वो, ठीक है। अब इस इक्वेशन के लिए या इस सर्किट के लिए अपन अप्लाई करते हैं KCL, और KCL क्या होता है, इस नोड पर आने वाली current that will be equals to जाने वाली करंट। आने वाली करंट कितनी है अपने पास, that is I3 आ रही है, और जाने वाली करंट यहां से कौन कौन जा रही है, that is I1, और यहां से I2 भी जा रही है।
तो इक्वेशन अपन ने जो कंसिडर कर रखा है उसके अकॉर्डिंग लिखी है, ठीक है। हो सकता हो कि आई टू इधर नहीं जा रही है, बट अपन ने इधर बोल दिया तो अपन इक्वेशन इसके अकॉर्डिंग ही लिखेंगे, ठीक है। Are you getting this point? तो I three की बात, I three इधर से इधर आ रही है, higher potential minus lower potential, यानी कि यहां पर जो पोटेंशियल है वो कितना अपना वीओ। तो इस रेजिस्टेंस के लिए इस कॉन्सेप्ट से ये जो बातचीत अपन ने करी है उसके अकॉर्डिंग यहां पर मैं इक्वेशन लिखना चाहूं तो मैं I three की वैल्यू क्या लिख सकता हूं, that is three minus क्या हो जाएगा अपना वीओ अपॉन कितना हो जाएगा अपना three, three minus VO upon three, that is equal to I one. I one जा रहा है तुम्हारा इधर, इधर कितना है वन वोल्ट, इधर कौन है वीओ, तो यहां से चलेंगे अपन इधर की तरफ, वीओ हायर पोटेंशियल, अपन ने ये कंसिडर किया है कि ये हायर पोटेंशियल है और करंट इधर की तरफ जा रही है, तो इसको यहां से चलेंगे इधर की तरफ, जैसे वीओ माइनस इधर का वोल्टेज that is one upon यहां पर रेजिस्टेंस कितना है एक, और आई टू की अगर अपन बात करें तो यहां से ये इधर की तरफ that is VO minus इधर का पोटेंशियल कितना है टू अपॉन ये हो जाएगा अपने पास टू। तो ये केसीएल की इक्वेशन अपने पास बनती है जहां पर वीओ की वैल्यू अपने को क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। एकदम सिंपल तरीका है, कुछ भी नहीं है इसमें, बट ये ध्यान रखना है, ये एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि किस तरह से आप केसीएल की इक्वेशंस वोल्टेज की फॉर्म में लिखते हैं, ठीक है। और इसमें ये बिल्कुल भी नहीं है कि कौन सी करंट किधर जा रही है, ये आपको पता होना चाहिए, ऐसा जरूरी नहीं है। आप बस अपनी तरफ से कंसिडरेशन करो और ये इक्वेशन अपने अकॉर्डिंग लिखो। आगे चलते हैं, तो मैं एक काम करता हूं, यहाँ पर सिक्स से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो इक्वेशन इस तरह से बैलेंस हो जाएगी। सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री इंटू सिक्स ये क्या हो जाएगा हमारे पास टू, this is three minus कितना हो जाएगा वीओ। इधर भी सिक्स से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना सिक्स इंटू वीओ माइनस क्या हो जाएगा वन, प्लस यहाँ पर भी सिक्स से मल्टीप्लाई करना है सिक्स टू, यहाँ पर कितना हो जाएगा three, this will be V O minus क्या हो जाएगा तुम्हारा टू। तो बस इक्वेशन को सॉल्व करना है। इधर two into three that is six minus ये चल जाएगा तुम्हारा two V O that is equal to ये बन जाएगा कितना सिक्स वी ओ माइनस का हो जाएगा मेरे पास छः प्लस का हो जाएगा मेरे पास कितना थ्री वी ओ और इधर थ्री इंटू टू कितना हो जाएगा माइनस का सिक्स। तो सिचुएशन जो भी बन रही है, ये माइनस सिक्स उधर, ये भी माइनस सिक्स उधर, सिक्स एंड सिक्स ट्वेल्व और उधर वाला सिक्स, ये कुल मिलके हो जाएंगे अपने पास एटीन। इधर छह V O, three V O, नौ वी ओ और ये दो वी ओ इधर आएंगे तो ये बन जाएगा अपने पास ग्यारह वी ओ, इलेवन वी ओ। तो यहाँ पर अगर अपन वी ओ की बात करेंगे तो this will be eighteen upon कितना हो जाएगा इलेवन वोल्ट, एटीन अपॉन इलेवन वोल्ट। देखते हैं अपन क्वेश्चन में अपने पास एटीन अपॉन इलेवन वोल्ट ये बन रहा है। This is question number five का आंसर रहेगा अपने पास कितना टू, एटीन अपॉन इलेवन वोल्ट। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या बोलता है, in a full wave rectifier circuit operating from fifty hertz mains frequency the pulse frequency of output will be.
50 हर्ट्ज मुख्य सप्लाई पर संचलित पूर्ण तरंग दृष्टकारी की परिपथ की निर्गत स्पंदावर्ती क्या होगी? तो अपन एक फुल वेव रेक्टिफायर के लिए अगर बात करें तो ये है हमारे पास क्या, एक फुल वेव रेक्टिफायर जिसको अपन एफ डब्ल्यू आर लिख सकते हैं। इनपुट अपन ने जो अप्लाई किया है वो अपन ने क्या अप्लाई कर रखा है, इनपुट। लेट अस कंसिडर हम लोगों ने 50 हर्ट्ज की एसी अप्लाई करी है, तो ये वाली एसी है, ठीक है, जिसकी सिचुएशन ये है कि इसकी फ्रीक्वेंसी आपको कितनी दे रखी है, दैट इज 50 हर्ट्ज, ठीक है, 50 हर्ट्ज, ठीक है, number of cycles per second. अब अपन यहाँ पर बात करें तो फुल वेव रेक्टिफायर का जो आउटपुट होता है वो क्या होता है तुम्हारे पास, that is इसमें जो नेगेटिव साइकिल रहेगी वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगी। अरेंजमेंट ऐसा है अपने पास फुल वेव रेक्टिफायर का। तो इधर ये गया हमारे पास इस तरह से, negative cycle will be inverted and will become positive. तो अब अपन देखें तो यहां पर इसमें साइकिल जो कंप्लीट हो रही है वो यहां से इस जगह पर साइकिल कंप्लीट हो रही है। अगली साइकिल जो कंप्लीट होगी इसकी नेगेटिव साइकिल भी कंप्लीट होगी और इस जगह पर अपने पास साइकिल कंप्लीट हुई है। उसके कंपैरिजन में यहां पर बात करते हैं तो साइकिल, साइकिल का रिपीटेशन कहां से हो रहा है, यहां से यहां और वापस से यही साइकिल क्या होने लग गई है, रिपीट हो गई है। तो वहां पर जब उसका एक कंप्लीट ऑसिलेशन हो रहा है, इधर जो है ये दो ऑसिलेशन कंप्लीट हो रहे हैं। फ्रीक्वेंसी की बात की जाए तो अगर अपन इस इसके लिए टाइम पीरियड की बात करूं तो इसका टाइम पीरियड अगर मेरे पास कितना है, टी है, ये टी टाइम में अपनी साइकिल कंप्लीट कर रही है, तो ये जो साइकिल, ये जो आउटपुट आ रहा है ये इफेक्टिवली टी बाई टू टाइम के बाद अपनी साइकिल को रिपीट करना शुरू कर देती है। यानी कि टाइम पीरियड क्या हो चुका है, आधा। फुल वेव रेक्टिफायर आउटपुट जो रहेगा उसकी फ्रीक्वेंसी हमेशा क्या हो जाएगी, टू एफ हो जाएगी, because time period will be T by two. Time period अपने पास T dash that is T by two, तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो जाएगी, डबल हो जाएगी, that will be two F. ठीक है, तो oscillation frequency in the rippled DC obtained after full wave rectifier will be two F. अगर इनपुट एफ फ्रीक्वेंसी पर है तो आउटपुट कितनी फ्रीक्वेंसी पर होगा, टू एफ फ्रीक्वेंसी पर होगा। तो ये हो गया तुम्हारे पास 50 हर्ट्ज। 50 हर्ट्ज पर अपन ने अप्लाई कर दिया टू इंटू ये हो गया मेरे पास कितना 50, तो आउटपुट तुम्हारा हो जाएगा कितने का हो जाएगा, 100 हर्ट्ज। ठीक है, तो 100 hertz will be the answer of question number 6, option number 3, 100 hertz. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 7 पर। क्वेश्चन नंबर 7 ये बोल रहा है that the half life of a radioactive sample is 20 minute. Okay, what fraction of this sample will remain undecayed after 80 minutes? ठीक है, एक रेडियो एक्टिव और रेडियो सक्रिय पदार्थ का अर्धायु काल अपने पास कितना है, 20 मिनट है, तो 80 मिनट के बाद कितना भाग अविघटित रहेगा या कितना भाग बच जाएगा। तो द रिमेनिंग पार्ट और the sample which will remain undecayed, उसके लिए अपन क्या जानते हैं, that n will be equals to n zero two to the power कितना रहेगा, माइनस टी अपॉन क्या रहता है अपना capital T in terms of half life. ठीक है, तो अगर अपन देखें तो ये हो जाएगा मेरे पास n, या इक्वेशन अगर आपको याद रखनी है तो ये सिंपल तरीका रहता है, एन जीरो ये हो जाएगा टू स्मॉल टी अपॉन क्या हो जाएगा capital T, where capital T is what, half life और small T is the time.
ठीक है, तो अभी अपने पास ये बोल रखा है कि हाफ लाइफ कितना है, कैपिटल टी की वैल्यू कितनी है 20 मिनट, और टाइम कितना दे रखा है 80 मिनट के बाद कितना बचेगा। एक सिंपल सा क्वेश्चन है और एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, रेडियो एक्टिविटी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। ठीक है, तो चलते हैं अपन, ये हो जाएगा अपने पास n, this is n naught upon, ये जाएगा तुम्हारा कितना 2, स्मॉल टी की वैल्यू कितनी है 80 अपॉन कैपिटल टी की वैल्यू कितनी है अपने पास 20, तो ये बन जाएगा अपने पास 4, this is n naught upon 2 to the power 4, 2 to the power 4, that will be 16। ठीक है, तो कितना पोर्शन अनडिकेड रहेगा उसके लिए अगर अपन देखें तो n upon n naught, this will be the portion which is undecayed, this will be equal to 1 by 16। तो एक बटा सोलह भाग जो है वो क्या रह जाएगा, दिए गए प्रतिदर्श या दिए गए सैंपल का एक बटा सोलह भाग जो है वो अविघटित रह जाएगा, एक बटा सोलह। ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 7 पर। क्वेश्चन नंबर 7 कंप्लीट किया अपन, क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर रहेगा 2 और वन बाई सिक्सटीन। और चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 8 पर। क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 8 रहेगा, if the frequency of light incident on a metallic plate is doubled, okay, then the maximum kinetic energy of electrons become। ठीक है, धात्विक सतह पर आपतित प्रकाश की आवृत्ति को दुगुना कर दिया जाए तो इलेक्ट्रॉन की अधिकतम गतिज ऊर्जा क्या रहेगी। ये उत्सर्जित इलेक्ट्रॉन की गतिज ऊर्जा के बारे में बात हो रही है, फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के सिचुएशन में अपन बात कर रहे हैं। ठीक है, तो इंसिडेंट लाइट या अगर मैं बात करूं धात्विक सतह से, यहां पर हम ये जानते हैं कि अगर अपन यहां पर ई एनर्जी इंसिडेंट करते हैं तो यहां पर फाइव जीरो क्या होगा हमारे पास, सरफेस से बाहर लाने में वर्क फंक्शन के इक्वल एनर्जी लगेगी और उसके बाद जो इलेक्ट्रॉन की के पास रहेगी that will be kinetic energy. ठीक है, और काइनेटिक एनर्जी अगर अपन इस इक्वेशन को बैलेंस करना चाहें तो that will be K M या this will be maximum kinetic energy. This is the electron of maximum kinetic energy जो एकदम सरफेस पर ही है। ठीक है, और बस उसको यहां से केवल फाइन सर इनसाइड कॉलिजन्स में उसकी एनर्जी वेस्ट नहीं हुई है और that that electron is on the surface only, और सरफेस से जस्ट वो फाइव जीरो लेके क्या हो गया, बाहर आ गया। तो जब वो बाहर आएगा तो उसके पास काइनेटिक एनर्जी जो रहेगी वो सबसे ज्यादा रहेगी। एंड अगर अपन आइंस्टीन इक्वेशन की बात करें तो ये क्या जानते हैं अपन, that is E is equals to मेरे पास क्या हो जाएगा, E is equals to phi naught plus क्या हो जाएगा, ये बन जाएगा के मैक्स। क्या पॉइंट समझ में आ रहा है? तो अभी अपने पास सिचुएशन ये है कि E is equals to क्या होता है, ये होता है एच न्यू। एच न्यू पर अपने पास सिचुएशन ये है कि ये एनर्जी ये जब इंसिडेंट हो रही है, इस एनर्जी का फोटोन जब इंसिडेंट हो रहा है तो फाई not work function और बाहर जो अपने पास बचा है के एम बचा है। ठीक है, अब अपने को ये बोला है कि फ्रीक्वेंसी ऑफ लाइट इंसिडेंट अगर अपन ने क्या कर दिया है, डबल कर दिया है। जब अपन फ्रीक्वेंसी डबल कर देंगे तो अब जो अपने पास एनर्जी इंसिडेंट हो रही है, ठीक है, एनर्जी इंसिडेंट्स की बात करते हैं, तो अब जो एनर्जी इंसिडेंट होगी वो energy frequency E is equals to क्या है अपने पास एच न्यू में, न्यू को अपन ने डबल कर दिया तो एनर्जी भी क्या हो जाएगी, डबल हो जाएगी। कहने का मतलब अब जो एनर्जी इंसिडेंट हो रही है वो कितनी है, टू ई है। ठीक है, उसी के लिए अगर अपन वापस बात करें तो यहाँ से फाइव जीरो तो लगना ही है, और अब आपके पास जो मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी बच रही है उसको मैं बोल देता हूँ this is K M one. तो आपको क्वेश्चन में ये पूछा हुआ है कि अगर आवृत्ति को दुगना कर दिया जाए, अगर फ्रीक्वेंसी को डबल कर दिया जाए, तो जो अब इलेक्ट्रॉन जा रहा है उसकी मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी के एम वन जो रहेगा वो क्या हो जाएगा, डबल हो जाएगा, डबल से ज्यादा हो जाएगा, या it will be less than double और it will become three times. ठीक है, तो देखते हैं इसकी इक्वेशन अगर अपन लिखते हैं तो ये कितना हो जाएगा तुम्हारा two E that will be equal to ये बन जाएगा तुम्हारा कौन, फाइव जीरो प्लस कितना बन जाएगा के एम वन। और आपको क्वेश्चन में ये पूछा हुआ है कि आपको के एम वन और के एम का क्या करना है, कंपैरिजन करना है कि ये डबल हो रही है या इससे कम हो रही है या ज्यादा हो रही है। तो उसके लिए अपन क्या करें, इस ई की वैल्यू उठा के मैं इस इक्वेशन में रख देता हूं, तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना टू, और ये बन जाएगा अपने पास कितना ई की value that is phi naught plus क्या हो जाएगा तुम्हारा K M, that is equal to ये चल रहा है तुम्हारा फाइव नॉट प्लस क्या बन गया है ये के एम वन। ठीक है, तो आगे इसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो उधर से टू फाइव नॉट इधर बन जाएगा तुम्हारे पास कितना two K M that is equal to ये बन जाएगा मेरे पास फाइव नॉट प्लस क्या चल गया तुम्हारा के एम वन। और यहां पर अगर अपन देखें तो के एम वन की वैल्यू अगर अपन बोले तो बस ये रिजल्ट है। इस फाइव नॉट को मैं उधर भेजूंगा तो के एम वन जो बनेगा that is two K M, two phi naught में से एक फाइव नॉट जाएगा तो वहां पर क्या बच जाएगा, एक फाइव नॉट बच जाएगा। तो अब आप यहां पर देखेंगे तो अब जो इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी है that is maximum kinetic energy, वो ट्वाइस से क्या हो रही है, थोड़ी सी ज्यादा है। कहने का मतलब अब जो इलेक्ट्रॉन इमिट होगा उसकी काइनेटिक एनर्जी इस इलेक्ट्रॉन की काइनेटिक एनर्जी की डबल से थोड़ी सी क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी। एक सिंपल कॉन्सेप्ट, आइंस्टीन इक्वेशन, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जिसमें हम लोग के पास रिजल्ट मिल रहा है that the kinetic energy, the maximum kinetic energy of the electron emitted will now become more than twice. ठीक है, तो यहां पर more than double will be the answer. Question number आठ का आंसर रहेगा आंसर नंबर टू। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर नाइन पर। Question number nine, current passing through the resistor R is, ठीक है, यहां पर एक सर्किट अपने को गिवन है और इसमें अपने को यह बताना है कि प्रतिरोध आर से गुजरने वाली धारा का मान क्या होगा। प्रतिरोध आर, ये रहा अपना प्रतिरोध आर, ठीक है, इसमें से करंट अपने को बतानी है, तो करंट ये दोनों बैटरी ऐसे लगी हुई है तो करंट इधर से आएगी, this will be the less से करंट, तो इस आई की वैल्यू पता करनी है। अभी हमारे पास दो बैटरीज पैरेलल में लगी हुई हैं और बैटरीज जब पैरेलल में होती हैं तो अपने को सॉल्व करना का तरीका जो रहेगा, इनका इफेक्टिव ईएमएफ की बात करें तो ई नेट वो रहता है E one R two plus ये रहेगा मेरे पास कितना E two R one upon ये रहता है R one plus R two.
Parallel combination of cells की अपन बात कर रहे हैं। ठीक है, एक इंटरेस्टिंग सिचुएशन, जब अपने पास ये ई नेट की अगर अपन बात करें तो ई नेट इसको याद रखना है या समझना है तो ये ध्यान रखना है। पहले तो यहाँ से देख लो कि करंट दोनों की सेम डायरेक्शन में फ्लो हो रही है तो ये टर्म जो रहेगी वो एडिटिव रहेगी। ठीक है, अगर ये बैटरी उल्टी लगी हुई है तो ये टर्म माइनस हो जाएगी या सब्ट्रैक्टिव टर्म आ जाएगी। ठीक है, अब आगे E one R two E two R one ऐसे नहीं याद रखना है, ये बैटरी ये रेजिस्टेंस प्लस ये बैटरी ये रेजिस्टेंस अपॉन रेजिस्टेंस का सम। ठीक है, तो ये बन जाएगा, इधर वाली बैटरी कौन है तुम्हारी 20, इधर वाला रेजिस्टेंस कितना है 2, प्लस उधर वाली बैटरी कितनी है 10, करंट दोनों की सेम है इसलिए अपन प्लस सेम डायरेक्शन में है, इस वजह से अपन क्या कर रहे हैं इसको प्लस कर रहे हैं। उधर वाला रेजिस्टेंस कौन है 2, अपॉन सम ऑफ रेजिस्टेंस कितना है 2 प्लस अपना हो गया 2, इधर this will be 40 and this will be 20, ये बन जाएगा 60 अपॉन कितना हो गया तुम्हारा 4, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी कितना 15। ठीक है, तो इफेक्टिवली अपना ईएमएफ जो बन रहा है यहाँ पर वो कितना बन रहा है 15 वोल्ट बन रहा है, 15 वोल्ट। आर इक्विवेलेंट की बात करें तो आर इक्विवेलेंट जो होता है that is यहाँ पर 2 जो है R equivalent that is R one parallel to R two parallel combination में, तो 2 पैरेलल टू 2 या आर इक्विवेलेंट की अगर अपन बात करेंगे तो ये कितना हो जाएगा internal resistance that is 2 parallel to 2, ये कितना बन जाएगा 1। पैरेलल कॉम्बिनेशन में आर इक्विवेलेंट ये दोनों पैरेलल में है तो उसको अपन पैरेलल कंसिडर करते हुए क्या करेंगे सॉल्व करेंगे। ठीक है, in parallel combination internal resistance of equivalent cell that is R1 parallel to R2। ठीक है, तो ये हो जाएगा आर इक्विवेलेंट। तो इफेक्टिवली अब ये सर्किट जो अपना बन चुका है वो ये हो गया है कि इनकी जो इक्विवेलेंट बैटरी बन रही है वो बन गई है अपने पास कितनी 15 वोल्ट की, रेजिस्टेंस इनका इंटरनल हो गया, ये कितने ओम का हो गया 1 ओम का। यहाँ पर अगर अपन बात करें तो ये मेरे पास बन जाएगा कितना 1.5। ठीक है, और अपने को इस वाले रेजिस्टेंस में से फ्लो होने वाली करंट कैलकुलेट करनी है, तो करंट यहाँ पर अपन देख सकते हैं कि सर्किट में करंट कितनी आ जाएगी, बैटरी लगी हुई है कितनी 15 की, और टोटल रेजिस्टेंस कितना है अपने पास नीचे दिस इज 1.5 प्लस कितना हो जाएगा 1, it will be the current flowing in this circuit. ठीक है, तो इस परिपथ में प्रवाहित होने वाली धारा जो बन जाएगी ये बन गया तुम्हारे पास 15 बटा कितना हो जाएगा ये 2.5। ठीक है, 15 बटा 2.5 को अगर अपन सॉल्व करते हैं तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना, दिस विल बी 2.5, तो ये बन जाएगा अपने पास कितना 6 एम्पियर। ठीक है, 2.5 दो बार अपन बोलेंगे 5 तो दिस विल बी 5, तो इफेक्टिवली क्या हो जाएगा 30 अपॉन 5, 30 अपॉन 5 will be 6। ठीक है, दो से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करके तो आंसर रहेगा अपने पास क्वेश्चन नंबर 9 का 6 ampere. 6 ampere will be the result, current flowing through this resistance R 1.5 ohm. चलें अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 10 पर। क्वेश्चन नंबर 10, A particle of mass m moving along line y is equals to b, एक m द्रव्यमान का कण y is equals to b line पर v कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है। Okay, then its angular momentum with respect to origin. ठीक है, m द्रव्यमान का एक कण रेखा y is equals to b के अनुदिश नियत वेग v से गतिशील है, तो मूल बिंदु के सापेक्ष उसका कोणीय त्वरण क्या होगा। ठीक है, तो डायग्राम बनाते हैं। ये रहा अपने पास कौन, ये अपने पास y एक्सिस, ये हो गई अपने पास x axis, this is x axis, this is y axis, और y is equals to b बोला हुआ है, तो y is equals to b का मतलब y पर b जो है, दिस लोकेशन b, इस स्ट्रेट लाइन के अलोंग आपका पार्टिकल जो है वो मूव कर रहा है। Are you getting this point? ठीक है, और इसकी कांस्टेंट वेलोसिटी है, तो let us consider right now the particle is at this location, और ये इधर की तरफ जा रहा है, कितने से जा रहा है, v से, इसका मास कितना है, m है। तो आपको ये बताना है its angular momentum with respect to origin, first increases then decreases. ठीक है, ये इधर से कहीं से आ रहा हो तो ये v से यूँ आ रहा था, अभी यहाँ से क्रॉस करके इधर चला गया, तो ये पूछ रहा है पहले इंक्रीज होगा डिक्रीज होगा, remains the same, continuously decrease continuously increase. ठीक है, तो हम लोग जानते हैं कि अभी ओरिजिन के अबाउट अपने को बात करनी है, तो ओरिजिन के अबाउट पोजीशन वेक्टर रहेगा मेरे पास ये। ठीक है, और हम लोग जानते हैं एंगुलर मोमेंटम क्या होता है, that is r vector cross क्या रहेगा तुम्हारा पी वेक्टर, और ये बनेगा आर वेक्टर क्रॉस, ये होगा मेरे पास एम वी वेक्टर। एम को कॉमन लेके मैं इसको लिख सकता हूं, this will be m v r sine theta. क्या पॉइंट समझ में आ रहा है? M v r sine theta, जहां पर साइन थीटा को हम लोग बोलते हैं दिस इज एल वेक्टर, और इसको अब बोलेंगे दिस इज एम वी और this is r perpendicular. R perpendicular का मतलब होता है it is perpendicular distance of line of action of velocity from axis of rotation. वेग की क्रिया रेखा की घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी, perpendicular distance of line of action of velocity from axis of rotation. तो एक्सिस ऑफ रोटेशन या किसके अबाउट अपने को एंगुलर मोमेंटम कैलकुलेट करना है, ओरिजिन के अबाउट कैलकुलेट करना है। ठीक है, वेलोसिटी की लाइन ऑफ एक्शन तुम्हारे पास ये रही line of action, that is y is equals to b। इसकी यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यहां से परपेंडिकुलर डिस्टेंस अपने पास कितनी हो गई है, ये तो फिक्स हो गई है, ये तो कितना रह गया, b हो गई। ठीक है, तो यहां पर r परपेंडिकुलर की वैल्यू बोले तो r परपेंडिकुलर हमारे पास क्या हो जाएगा, एम वी बी हो जाएगा इफेक्टिवली। अगर आप इस डिस्टेंस को कंसिडर करते हो तो आपको यहां पर थीटा भी कंसिडर करना पड़ेगा, and this will be angle theta. ठीक है, और इस आर का इधर वाला ये एंगल थीटा रहेगा तो ये एंगल थीटा रहेगा, और इस आर के लिए पर, इस थीटा के लिए परपेंडिकुलर हो जाएगा। तो वापस से आर साइन थीटा की बात करोगे तो वो आर साइन थीटा कंप्लीटली क्या रहेगा, बी ही बनेगा। तो आप एंगुलर मोमेंटम कभी भी अपने को चाहिए तो ये रहेगा m v into r perpendicular, where r perpendicular is perpendicular distance of line of action of velocity और momentum from axis of rotation. R perpendicular is संवेग और वेग की घूर्णन अक्ष से क्या रहेगी हमारे पास, घूर्णन अक्ष से लंबवत दूरी रहेगी। तो ये तो टर्म क्या हो गई है, m से जा रहा है, ठीक है, नियत वेग है, m तो कांस्टेंट ही है, v इसने कांस्टेंट बोल ही दिया है और b वैसे भी कांस्टेंट हो गया है, तो आपके पास angular momentum about origin will remain same. Question number 10 का आंसर नंबर रहेगा अपना 2। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, एक बढ़िया क्वेश्चन, चलते हैं क्वेश्चन नंबर 11 पर। क्वेश्चन नंबर 11 क्या बोल रहा है, to what depth must a rubber ball be taken in the deep sea, ठीक है, so that its volume is decreased by 0.1%. The bulk modulus of rubber is 9.8 into 10 raised to power 8 Newton per meter square and the density of sea water is 10 raised to power 3 kg per meter cube. एक रबर गेंद का आयतन 0.1% घटाने के लिए इसे समुद्र में कितनी गहराई तक ले जाना होगा, जहां पर रबर का आयतन प्रत्यास्थ गुणांक जो है वो अपने को दे रखा है कि ये कितना है अपने पास 9.8 into ten raised to power 8 newton per metre square और समुद्र के पानी का घनत्व अपने को दे रखा है that is ten raised to power 3 KG per metre cube. ठीक है, तो चलते हैं एलास्टिसिटी में बल्क मॉडुलस कैसे डिफाइन होता है। बल्क मॉडुलस जो होता है that is basically delta P change in pressure upon ये क्या होता है हमारे पास डेल्टा वी अपॉन क्या रहता है वी, और इसमें एक माइनस भी आता है जो ये बताता है कि प्रेशर इंक्रीज होगा तो वॉल्यूम क्या होगा, डिक्रीज होगा। या अगर अपन बात करें change in pressure will be equals to, ये हो जाएगा मेरे पास कितना minus B, this is delta V by क्या हो जाएगा वी। ठीक है, क्वेश्चन में आपको ये दे रखा है वॉल्यूम is decrease by कितना 0.1%, तो वॉल्यूम is decrease by 0.1% का मतलब डेल्टा वी अपॉन वी की वैल्यू आपको दे रखी है 0.1 अपॉन 100, 0.1% पर 100 में 0.1 चेंज हो रहा है। ठीक है, और डिक्रीज हो रहा है उसके लिए मैं इसके साथ में क्या यूज कर सकता हूं, माइनस यूज कर सकता हूं। ठीक है, तो आगे चलते हैं। तो ये हो गया हमारे पास कितना बी, बी की वैल्यू कितनी दे रखी है, बल्क मॉडुलस या आयतन प्रत्यास्थ गुणांक की वैल्यू ये हो गई अपने पास कितना, this is 9.8 into कितना हो गया है ये ten raised to power 8 delta V upon V, ये इसका माइनस और इसका माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, मैं उसको इंक्लूड नहीं कर रहा, that is 0.1 upon अपना क्या हो जाएगा ये 100। ठीक है, और कोई दिक्कत नहीं। अब अपन बात करते हैं to what depth, to what depth की अगर अपन बात करें तो सी में अपने को कितनी डेप्थ तक जाना पड़ेगा, तो हम लोग यहां पर हैं और अगर अपन एच डेप्थ पर जाते हैं तो यहां पर जो चेंज इन प्रेशर रहेगा वो कितना रहेगा, रो जी एच, यहां से यहां तक रो जी एच, ये अपन जानते हैं। तो this will be equals to क्या हो जाएगा तुम्हारे पास रो जी एच, जिसमें अगर अपन देखें तो एच की वैल्यू ये बन जाएगी मेरे पास कितनी, that is 9.8 into ये बन गया अपने पास ten raise to power eight into ये हो गया मेरे पास 0.1 अपॉन 0.1 अपॉन कितना हो जाएगा ये रो, रो अपने को दे रखा है, रो की वैल्यू इधर शिफ्ट करेंगे तो this will be ten raised to power कितना हो जाएगा 3। एक जी की वैल्यू अब ऊपर 9.8 दिख रहा है तो अपने को जी की वैल्यू 9.8 यूज करनी है। आगे हमारे पास इधर रो जी दोनों आ गए और इधर कितना रहेगा हमारे पास 100। ठीक है, क्या बात समझ में आ रही है? तो वैल्यूज को कैंसिल करते हैं और चेक करते हैं क्या बन रहा है। 9.8 से 9.8 कैंसिल, ठीक है, ten raised to power 3, ten raised to power 2, ten raised to power 5, ठीक है, तो टेन रेज़्ड टू पावर 5 और टेन रेज़्ड टू पावर 8, तो यहाँ पर कितना बन रहा है ten raised to power 3, point one को टेन रेज़्ड टू पावर 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक गया और यहाँ पर कितना बच जाएगा, so that height will be equal to 100 metre. ठीक है, तो एक इलास्टिसिटी पर बेस्ड बेसिक क्वेश्चन है। ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 11 का अपना आंसर रहेगा that will be 100 metre. Question number 11 answer number 3। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 12 पर आगे। A whistle is given about 450 hertz approaches a stationary observer at speed of 33 meter per second. ठीक है, uh, the frequency heard by the observer is, okay, एक डॉपलर इफेक्ट पर बेस्ड एक बेसिक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है हमारे पास। एक सायरन स्थिर श्रोता की ओर 33 मीटर प्रति सेकंड की चाल से गति करते हुए 450 हर्ट्ज की आवृत्ति उत्सर्जित करता है। ठीक है, श्रोता के द्वारा सुनी गई आवृत्ति हर्ट्ज में होगी, जहां पर स्पीड ऑफ साउंड अपने को दे रखा है that is 330 metre. तो सिचुएशन दे रखी है, एक विसल है, ये अपने पास एक विसल है और ये सोर्स हो गया अपना। Source is emitting sound with frequency f that is equals to कितना हो गया तुम्हारे पास 450 हर्ट्ज। ठीक है, और it is moving towards a stationary observer. ये रहा अपना ऑब्जर्वर और इस स्टेशनरी ऑब्जर्वर की तरफ ये जा रहा है और इसकी स्पीड कितनी हो गई है तुम्हारे पास that is 33 metre कितना हो गया ये पर सेकंड हो गया। कोई दिक्कत इसमें नहीं। अब इधर अपने को बात करनी है कि ये जो ऑब्जर्वर है ये कितनी फ्रीक्वेंसी सुनेगा, जिसके लिए अपने को बात करनी है। तो इक्वेशन बनानी पड़ेगी। इक्वेशन क्या हो रहा है, F dash when observe when source is coming closer, frequency तो एक तो क्या होगा फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, तो 450 से तो फ्रीक्वेंसी क्या आनी है ज्यादा ही आनी है, क्योंकि इनके बीच में डिस्टेंस क्या हो रही है कम हो रही है। ठीक है, फ्रीक्वेंसी इनिशियल फ्रीक्वेंसी ऑब्जर्वर तो रेस्ट पर है तो ऊपर वी और नीचे सोर्स जो है वो कहाँ आ रहा है पास में आ रहा है, तो सोर्स में पास में आने की वजह से फ्रीक्वेंसी अपने को इंक्रीज करनी है। सोर्स के पास में आने की वजह से फ्रीक्वेंसी अगर अपने को इंक्रीज करनी है तो यहाँ पर क्या कर देंगे अपन V minus V S. ये डॉपलर इफेक्ट का फ्रीक्वेंसी का बेसिक फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करने का बेसिक फॉर्मेट है और कौन पास में आ रहा है कौन दूर जा रहा है उसके अकॉर्डिंग फ्रीक्वेंसी इंक्रीज और डिक्रीज अपने को करनी होती है। ठीक है, तो अभी सोर्स पास में आ रहा है तो डिनोमिनेटर को अपने को क्या करना है डिक्रीज करेंगे तब जाके तब फ्रीक्वेंसी क्या होगी इंक्रीज होगी। तो उसके लिए अपने को वीएस को क्या करना पड़ेगा सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, v where v is speed of sound जिसकी अपने को बोल रखी है 330 मीटर पर सेकेंड। ऊपर ये हो जाएगा तुम्हारे पास कितना 330 अपॉन ये हो जाएगा इस इधर 330 माइनस कितना हो जाएगा ये बन जाएगा अपने पास source, source कितने से चल रहा है, 33 मीटर पर सेकेंड, 33, और ओरिजिनल फ्रीक्वेंसी अपने पास कितनी है, this original frequency is what, 450 metre, uh, 450 hertz. तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, एक बार 33 कॉमन ले लेता हूँ, डायरेक्ट ऐसे सब्ट्रैक्ट मत करना, 33 कॉमन ले लेते हैं। तो ये बन जाएगा 330 अपॉन 33 कॉमन, इधर बच जाएगा तुम्हारे पास कितना, this will be 10 minus 1, 33 से ये कैंसिल, ये बन जाएगा 10 इंटू हो जाएगा तुम्हारे पास कौन, 450। तो इफेक्टिवली अपने पास बन गई ये value, that is 10 by 9 into कितना बन जाएगा, 450। ठीक है, no punch, this will be 550 and आपके पास जो फ्रीक्वेंसी बनेगी that will be 50 hertz. एक बढ़िया question on based on Doppler effect. Doppler effect एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो हमारे पास रिजल्ट रहेगा क्वेश्चन नंबर 12 का, आंसर नंबर रहेगा 4, 500 hertz will be the apparent frequency heard by the observer. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 13 पर। The resultant of two forces P is equals to this and Q is equals to that is a force of magnitude under root 3a square plus क्या हो गया b square. The angle between two given forces is, ठीक है, तो अपने को ये बोला हुआ है कि एक फोर्स है P vector है जिसका मैग्नीट्यूड अपने को कितना दे रखा है, a plus B दे रखा है, Q vector जिसका मैग्नीट्यूड अपने को क्या दे रखा है, a minus B दे रखा है, और इन दोनों का जो भी रिजल्टेंट है उसकी, उसका मैग्नीट्यूड कितना है, root three A square plus क्या है, बी स्क्वायर। तो अपने को इनके बीच में एंगल कैलकुलेट करना है। तो चलते हैं वेक्टर कैलकुलेशन, that is अपन जानते हैं कि that resultant R will be equal to क्या होता है, अंडर रूट, ये बन जाएगा अपना कौन, P square plus Q square plus अपना हो जाएगा टू पी क्यू, ये बन जाएगा कौन, कॉस थीटा। यहाँ कॉस थीटा की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। आर की वैल्यू क्या हो गई अपने पास, under root this is three A square plus चल जाएगा तुम्हारे पास कौन है, B square, that is equal to under root of, ये बन जाएगा मेरे पास कितना, ए प्लस बी का हो गया, ये बन गया होल स्क्वायर प्लस इधर बन जाएगा तुम्हारे पास कौन, ए माइनस बी का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर प्लस 2, इधर आगे पी और क्यू, ठीक है, तो P Q A plus B और ए माइनस बी को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पर क्या बनेगा तुम्हारे पास, this is A square minus क्या हो जाएगा ये मेरे पास बी स्क्वायर, डायरेक्ट लिख रहा हूं इसको मैं, और ये बन जाएगा मेरे पास cos theta, A plus B into A minus B, तो ये बन जाएगा A square minus B square. यहाँ पर स्क्वायर स्क्वायर करने पर अंडर रूट हट जाएगा, this is three A square plus चल गया तुम्हारे पास कौन है, B square, that is A plus B का होल स्क्वायर क्या बनेगा ये A square plus B square plus का हो जाएगा ये टू ए बी, यहाँ पर हो जाएगा प्लस का ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का ये हो जाएगा टू ए बी और प्लस इधर ये चल रहा है तुम्हारे पास कौन, two A square minus B square into चल गया तुम्हारे पास कौन है ये कॉस थीटा, ठीक है, टू ए बी से टू ए बी कैंसिल, एक बी स्क्वायर से एक बी स्क्वायर कैंसिल, इधर ये टू ए स्क्वायर है, ठीक है, तो this is two A square, उधर कौन है तुम्हारा थ्री ए स्क्वायर है, तो इसको उधर शिफ्ट करेंगे तो इधर कितना बन जाएगा हमारे पास, एक ए स्क्वायर बच जाएगा, ठीक है, ए स्क्वायर ए स्क्वायर ये थ्री गया तो एक ए स्क्वायर बच जाएगा।
इधर से और कौन बच रहा है अपने पास, ये जो है ये बी स्क्वायर को उधर भेजेंगे तो this will become कितना, माइनस बी स्क्वायर, और इधर जो मामला चल रहा है वो कितना चल रहा है अपने पास two, this is A square minus हो गया ये बी स्क्वायर, ये चल गया तुम्हारा कौन, कॉस थीटा, ठीक है। तो A square minus B square से A square minus B square cancel, और हमारे पास cos theta that will become कितना हो जाएगा one by two. Cos theta is equal to one by two का मतलब थीटा की वैल्यू कितनी हो जाएगी सिक्सटी डिग्री, या ये बन जाएगा अपने पास कौन है पाई बाई थ्री, ठीक है। Theta will be equal to pi by three radian. तो the angle between two forces will be pi by three radian. Vector पर थोड़ी कैलकुलेशन आपसे मांग सकते हैं, अपन उम्मीद करते हैं, ठीक है। Pi by three will be the result of question number thirteen, answer number two. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन हम लोग को बोल रहा है that a bar magnet of length L and magnetic moment M, it is bent into L shape from the middle. Okay, बीच में से इसको अपन ने एल शेप में बेंड किया है। The new magnetic moment will be, ठीक है, यदि एक एल लंबाई की चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण एम है, इसे मध्य बिंदु से एल आकार में मोड़ा गया है, तो इसका नया चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा, ठीक है, देखते हैं। अभी अपन पहले तो बात कर लेते हैं कि आपके पास मैग्नेटिक मोमेंट या मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट क्या होता है। Let us consider we have a magnet, और ये हमारे पास है इसका साउथ पोल और इसका ये नॉर्थ पोल है, ठीक है। Effective length of the magnet is let's say L, जो आपको दे रखा है। इसकी pole strength this is let's say minus M, और इसकी पोल स्ट्रेंथ अपने पास कितनी है, प्लस एम है। तो इसका मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट क्या होता है अपने पास, ये हो जाएगा magnetic dipole moment that is M into कितना हो जाएगा एल। अब अगली बात, इसी को अपन ने सेंटर से क्या कर दिया है, ऐसे एल शेप में बेंड किया है। एल शेप में बेंड करने का मतलब हमारे पास जो अगली सिचुएशन हो चुकी है वो इस तरह से है, ठीक है। मैग्नेट वो एल शेप में बेंड हुआ है, इसका मतलब अपने पास यहाँ पर ये इसको मैंने लेस से ऐसे बेंड किया है, तो ये मेरे पास हो गया कौन, साउथ पोल, और ये मेरे पास चला गया कौन, नॉर्थ पोल। ये लेंथ अपने पास कितनी हो जाएगी, लेस से एल बाई टू, और ये लेंथ मेरे पास हो जाएगी कितनी, that is L by two, ठीक है। एल शेप में बेंड किया है। अब अपने को पूछा है कि अब जो ये नया सिस्टम है इसका नया मैग्नेटिक मोमेंट कितना रहेगा, मैग्नेटिक मोमेंट। तो अब आपके पास साउथ पोल और नॉर्थ पोल के बीच में जो इफेक्टिव डिस्टेंस बन चुकी है वो ये वाली बन चुकी है, ठीक है। और अगर अपने को m की बात करनी है तो ये नया m dash जो रहेगा, तो पहले तो अपन बात कर लेते हैं इनका क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज नहीं हुआ है, यानी कि यहाँ पर क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज नहीं है तो पोल स्ट्रेंथ चेंज नहीं होगी। This will be minus M and this will be plus M. तो पोल स्ट्रेंथ तो वही रही है, बट दिख रहा है कि अपने पास एल इफेक्टिव क्या हो चुका है, चेंज हो चुका है। एल इफेक्टिव देखिए, this is L by two, this is L by two, तो L effective will be equal to new L effective, that is under root of ये डायगोनल है तो मतलब कि हाइपोटेनियस है, तो that is L by two का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर, प्लस ये चल जाएगा तुम्हारे पास एल बाई टू का क्या हो जाएगा अपना होल स्क्वायर। या इसकी अगर अपन बात करें तो root two L by two हो जाएगा ये, ठीक है।
two L by two का होल स्क्वायर, तो this will be root two L by two, और यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे तो कितना हो जाएगा एल बाई रूट टू, जिसकी वजह से अगर अपन एम डैश की बात करें तो वो हो जाएगा एम, पोल स्ट्रेंथ वही रही है पोल्स की, और एल इफेक्टिव जो हो चुका है वो तुम्हारा कितना हो जाएगा है एल बाई रूट टू, तो ये बन जाएगा अपने पास कितना M by root two, M by root two. The new magnetic moment of the system will be equal to M by root two. Question number 14 का आंसर हो जाएगा M by root two, this is option number 1। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 15 पर। क्वेश्चन नंबर 15 देखें क्या बोल रखा है। P T diagram is shown below, then the choose the corresponding VT diagram. ठीक है, तो यहाँ पर अपने पास सिचुएशन दे रखी है, चित्र में अपने को एक पीटी ग्राफ दिखाया गया है और अपने को यहाँ पर कॉरस्पॉन्डिंग वीटी ग्राफ अपने को शो करना है। ओके, चलते हैं। चलो सिचुएशन क्या दे रखा है अपने को इधर, अगर अपन ए से बी के बीच में बात करते हैं तो अपने पास टी तो हो गया है कौन, कांस्टेंट, ठीक है, और टी कांस्टेंट पर प्रेशर क्या हो रहा है, टी कांस्टेंट पर प्रेशर क्या हो रहा है, यहां से डिक्रीज हो रहा है, तो इसका मतलब वॉल्यूम क्या होना चाहिए, इंक्रीज होना चाहिए। तो अपने पास पहली सिचुएशन जो ये रहेगी कि अपने पास ए से बी के बीच में वॉल्यूम इंक्रीज होना चाहिए। वीटी कर्व है, टी कांस्टेंट रखना है, टी अपना रखना है कांस्टेंट, टी कांस्टेंट, और वॉल्यूम इंक्रीज होना चाहिए। तो पहला ऑप्शन तो नहीं बैठ रहा है, ठीक है, क्योंकि इसमें वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है। आगे इसमें T constant volume increase, T constant volume increase, T constant volume increase, तो ये तीनों आगे वाले ऑप्शन सारे सेट हो रहे हैं। आगे अब अपन बात करते हैं बी से सी में, तो बी से सी में अपन देख रहे हैं कि टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है तो प्रेशर भी इंक्रीज हो रहा है, तो टी इंक्रीज हो रहा है तब तुम्हारे पास प्रेशर भी इंक्रीज हो रहा है, तो टी तो इंक्रीज करना है। और ऐसी सिचुएशन तब होती है जब आइसोकोरिक या सम आयतनीय प्रक्रम होता है, तो सम आयतनीय में ये क्या हो जाएगा, we constant. तो अब अपने पास जो सिचुएशन बननी चाहिए, अपन ग्राफ को ड्रॉ कर लेते हैं कि अपने पास क्या है, वी और ये हो गया अपने पास टी। पहले टी कांस्टेंट पर प्रेशर डिक्रीज है तो वॉल्यूम क्या होना है, इंक्रीज होना है, तो टी कांस्टेंट पर, टी कांस्टेंट पर वॉल्यूम इंक्रीज, ये हो गया तुम्हारा कौन, ए बी, ठीक है, ए बी। ओके नेक्स्ट, अब अपने पास क्या है, टी इंक्रीज पर वॉल्यूम क्या रखना है, कांस्टेंट, तो टी को तो इंक्रीज करना है और वॉल्यूम को क्या रखना है अपने को, कांस्टेंट, तो टी को इंक्रीज करना है और वॉल्यूम को क्या रखना है, कांस्टेंट, तो टी को इंक्रीज करना है और वॉल्यूम को क्या रखना है, कांस्टेंट रखना है। ओके वेरी गुड। और वापस से अगर अपन चलते हैं तो बी सी सी डी में अपन चलते हैं, तो सी डी में अगर अपन देखें तो यहां पर क्या हो चुका है, वापस से टी कौन हो गया तुम्हारा कांस्टेंट, और टी कांस्टेंट पर हमारे पास प्रेशर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, वापस से प्रेशर डिक्रीज हो रहा है, प्रेशर डिक्रीज हो रहा है तो अपने को वॉल्यूम क्या करना पड़ेगा, इंक्रीज करना पड़ेगा। तो वॉल्यूम इंक्रीज, टी कांस्टेंट पर वॉल्यूम इंक्रीज, टी को रखते हुए कांस्टेंट अपने को वॉल्यूम को करना है इंक्रीज, वॉल्यूम को इंक्रीज। तो ऐसा अपना ग्राफ बनने वाला है, ए बी, ये हो गया बी सी और ये हो जाएगा सी डी। तो एक बढ़िया क्वेश्चन है, एक इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 15 का ऑप्शन रहेगा, option number will be 4, ठीक है, ये रहेगा ऐसा ऐसा ऐसा, ठीक है, एक अच्छा क्वेश्चन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 16 पर। 15 का आंसर हो जाएगा 4।
Okay, a given object take n times to slide down a 45 degree rough inclined plane as it takes to slide down a perfectly smooth 45 degree incline. The coefficient of kinetic friction between the object and the incline is. एक पिंड द्वारा 45 डिग्री झुके कोण पर नत तल पर नीचे पहुँचने में घर्षण युक्त नत तल पर पहुँचने में लगा गया समय समान चिकने नत तल की तुलना में एन गुना है। पिंड तथा घर्षण युक्त तल के मध्य घर्षण गुणांक होगा। ठीक है, तो चलो मुद्दा यह है अपने पास ये एक स्मूथ इंक्लाइन प्लेन है जिसकी डिस्टेंस अपने पास एस है। तो स्मूथ इंक्लाइन प्लेन पर जब ब्लॉक आता है तो उसका एक्सेलरेशन होता है जी साइन थीटा। ठीक है, सेम टू सेम हमारे पास एक रफ इंक्लाइन प्लेन है और रफ इंक्लाइन प्लेन पर भी एस डिस्टेंस चल रहे हैं, ऑब्जेक्ट अपने पास इधर आ रहा है, एंगल अपने को दे रखा है, ये दोनों का ही कितना है 45 है। ठीक है, और इधर जब ऑब्जेक्ट चल के आता है या मूव स्लाइड करके आता है तब इधर जो एक्सेलरेशन होता है that acceleration of coming down that is g sine theta minus क्या होता है म्यू जी कॉस थीटा, ये अपन जानते हैं। ठीक है, स्मूथ पर जी साइन थीटा और अगर फ्रिक्शन रहेगा तो फ्रिक्शन रहने की केस में हमारे पास ये कितना हो जाएगा म्यू जी कॉस थीटा। ठीक है, अब अपन बात करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट दोनों पर क्या करना है अपने को बराबर करना है और अपने को बोल रखा है कि इधर अगर टी टाइम लग रहा है, इधर अपने को टी टाइम लग रहा है तो इधर क्या टाइम लग रहा है अपने को एन टी टाइम लग रहा है। Are you getting this point? ठीक है, तो यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट दोनों में ही करना है, डिस्प्लेसमेंट ऑन फ्रिक्शन और displacement on, displacement on frictionless, दोनों क्या रहने हैं सेम। अपन जानते हैं S will be equals to क्या हो जाएगा ut plus half A T square. ठीक है, तो इधर अगर अपन बात करें तो डिस्प्लेसमेंट दोनों पर सेम है, इनिशियल वेलोसिटी जीरो कंसिडर करते हुए यहाँ पर अपने पास हाफ एक्सेलरेशन इंटू कितना हो जाएगा टी स्क्वायर। तो फ्रिक्शन वाले की बात करते हैं तो फ्रिक्शन वाले की इक्वेशन देखो, फ्रिक्शन पर half A T square, half तो हाफ, एक्सेलरेशन फ्रिक्शन पर वाले पर एक्सेलरेशन कितना है that is g sine theta minus तुम्हारा क्या हो जाएगा mu g cos theta into कितना हो जाएगा टी स्क्वायर। तो फ्रिक्शन पर टी जो लग रहा है वो कितना है तुम्हारे पास एन टी है, तो इधर हो जाएगा हमारे पास कितना एन टी का हो जाएगा whole square, that is equal to इधर फ्रिक्शन लेस पर हाफ ये बन जाएगा जी साइन थीटा इंटू इधर का क्या हो जाएगा तुम्हारे पास टी स्क्वायर। ठीक है, तो आगे इधर वन बाई टू से one by two cancel, g common और जी से जी से जी कैंसिल, और इधर अगर अपन बात करें तो ये टी स्क्वायर से ये टी स्क्वायर भी कैंसिल रहेगा, तो इधर बच जाएगा तुम्हारे पास कौन साइन थीटा माइनस ये बन जाएगा म्यू, इधर बन जाएगा कौन कॉस थीटा, इसके साथ बन जाएगा अपने पास एन स्क्वायर, ये एन स्क्वायर, और इधर बच जाएगा अपने पास कौन साइन थीटा।
ठीक है, तो एक काम करते हैं, आप जनरल इक्वेशन बनाना चाहें तो भी ठीक है। एंगल अपने को 45 डिग्री दिया हुआ है तो साइन 45 की value one by root two minus ये हो जाएगा म्यू कॉस 45 की वैल्यू भी वन बाई रूट टू, इधर चल गया तुम्हारे पास कौन एन स्क्वायर, इधर हो जाएगा ये वापस से one by root two, root two से रूट टू से रूट टू कैंसिल, और हमारे पास one minus mu that will be equals to, इस एन स्क्वायर को नीचे भेज देते तो वन अपॉन क्या हो जाएगा एन स्क्वायर, इसको इधर इसको इधर, तो म्यू की वैल्यू बन जाएगी हमारे पास कितना वन माइनस वन अपॉन क्या हो जाएगा n square, mu will be equals to one minus one upon n square. ठीक है, तो एक इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट और हमारे पास रिजल्ट जो रहेगा इसका वन माइनस वन अपॉन कितना हो जाएगा एन स्क्वायर। क्वेश्चन नंबर 16 हमारा रहेगा आंसर नंबर 2। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 17 पर। Question number 17, A ray of light is incident on an equilateral glass prism placed on a horizontal table. In for minimum deviation, which of the following is true? Okay, बढ़िया। एक क्षैतिज टेबल पर रखे समबाहु कांच के प्रिज्म पर एक निम्न विश, न्यूनतम विचलन के लिए एक प्रकाश किरण को आपतित कराया जाता है, तो निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो मिनिमम डेविएशन प्रिज्म के लिए अगर अपन देखें तो मिनिमम डेविएशन की कंडीशन जो रहती है वो कुछ इस तरह से रहती है कि हमारे पास सिचुएशन यहाँ पर एक रे इंसिडेंट होगी, ठीक है, और मिनिमम डेविएशन पर आपके पास सिचुएशन यहाँ से ये रे इस तरह से जाएगी और सिचुएशन अगली that emerging रे जो रहेगी वो इधर की तरफ रहेगी। तो सिचुएशन की अगर अपन बात करें या इस ऑब्जर्वेशन को देखें तो एंगल ऑफ डेविएशन कहाँ बनता है हमारे पास, ये इंसिडेंट रे इधर की तरफ और ये आपके पास क्या है, ये इमरजेंट रे, और इन दोनों के बीच में ये हो रहा है हमारे पास deviation and this is angle of deviation. ठीक है, जब मिनिमम डेविएशन की कंडीशन होती है तब हमारे पास ये जो ray which is in the inside of the prism, which is traveling inside the prism, which will be parallel to the base of prism. ये जो रहेगी ये वाली रे प्रिज्म के बेस के क्या रहेगी, पैरेलल रहेगी। तो यहां पर अगर अपन देखें तो ये अपने को क्या बोल रखा है, this is P Q, और ये अपने पास कौन है क्यू आर, और ये है अपने पास आर एस। तो Q R ray will be parallel to base of the prism. ये मिनिमम डेविएशन की कंडीशन होती है कि आपके पास इधर this when this delta will be minimum, this ray will be parallel to the base of prism. ठीक है, तो Q R will be horizontal, Q R is horizontal. Question number 17 का आंसर रहेगा क्यू आर is horizontal. चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 18 पर। Question number 18, what is the ratio of tension force in string T1 and T2? रस्सी में तनाव बलों का अनुपात T1 अनुपात T2 क्या होगा? तो T1 अनुपात T2 के बारे में बात करनी है तो यहां पर देखें सिस्टम का एक्सेलरेशन कैसे रहेगा। ये रहा तुम्हारे पास 8 और 7 15 जी डाउनवर्ड डायरेक्शन में। इधर अगर अपन देखें तो 2 और 3 ये इधर 5 जी इधर की तरफ। तो अगर अपन सिस्टम के एक्सेलरेशन की बात करें तो नेट पुलिंग फोर्स कितना हो जाएगा, 15 जी माइनस का हो गया तुम्हारा 5 जी अपॉन सम ऑफ मासेस, 15 और 5 ये हो जाएगा 20, तो ये हो गया तुम्हारे पास कितना 10 जी अपॉन कितना हो जाएगा बीस, which is g by two. ठीक है, अब टी वन की अगर मैं बात करूं तो इक्वेशन अगर अपन बनाए तो यहां पर ये आठ जी नीचे की तरफ है और टी वन ऊपर की तरफ है, ये नीचे की तरफ आ रहा है जी बाई टू एक्सेलरेशन से, तो आठ जी माइनस ये हो जाएगा मेरे पास T one, that will be equals to eight into कितना हो जाएगा जी बाई टू। ठीक है, तो टी वन इधर, ये इधर की तरफ, तो टी वन की वैल्यू हो जाएगी कितनी, एट जी माइनस हो जाएगा तुम्हारे पास कितना, एट जी अपॉन कितना हो जाएगा टू। तो टी वन की वैल्यू बन जाएगी हमारे पास eight g by two. This is T one. Simple equation है, कुछ भी नहीं है। और आगे की बात करें तो इधर अपने पास ये जो है, जब ये सिस्टम नीचे की तरफ अपने पास कितना एक्सेलरेशन हो गया, जी बाई टू हो गया, तो ये system g by two acceleration से किधर जा रहा है, नीचे जा रहा है, तो ये system g by two acceleration से ऊपर आएगा। उसके अकॉर्डिंग टी टू की इक्वेशन लिखें तो टी टू माइनस ये कितना हो जाएगा तुम्हारे पास three g, T two minus ये हो जाएगा three g, that will be equal to three into कितना हो जाएगा जी बाई टू, थ्री इंटू ये हो जाएगा मेरे पास कितना जी बाई टू। तो अगर अपन इसको देखें तो टी टू की वैल्यू बन जाएगी हमारे पास कितनी, three g plus three g upon क्या हो जाएगा टू, टू का एलसीएम लूंगा तो six g plus three g ये हो जाएगा नाइन जी अपॉन कितना हो जाएगा टू। तो अगर अपन बात करें T one upon T two, T one upon T two that is this is eight g upon two upon ये कितना हो जाएगा नाइन जी अपॉन क्या हो जाएगा टू, जी बाई टू से जी बाई टू कैंसिल, ये कितना बन जाएगा eight by nine. Eight by nine will be the situation. Eight by nine ये रहा अपने पास ऑप्शन नंबर वन, उधर तो ये रहा अपने पास option number one, eight by nine will be the answer of this situation. Ratio of tensions in the strings will be eight by nine. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर नाइनटीन पर। Two coherent light beams of intensity I and four I, दो कोहेरेंट लाइट बीम्स हैं, coherent means their phase difference uh, means their frequency is same and their phase difference is not changing over the time. Coherent sources, coherent sources के बीच में किसी पॉइंट पर फेज डिफरेंस टाइम के साथ चेंज नहीं होता है। ठीक है, produce a interface interference pattern, the intensity at a point where phase difference is zero will be. दो कला संबद्ध पुंज या दो कला संबद्ध प्रकाश स्रोत जिनकी तीव्रताएं आई तथा फोर आई है कि व्यतिकरण, ये मिलकर एक व्यतिकरण प्रतिरूप उत्पन्न करते हैं, तो उस बिंदु पर तीव्रता क्या होगी जहां कलांतर शून्य है। जब कलांतर आपके पास शून्य हो, delta phi that is equal to अपने पास क्या है जीरो, तो उस टाइम पर हमारे पास जो इंटरफेरेंस होगा that will be constructive interference. जब डेल्टा फाई जीरो रहेगा तो संपोषी व्यतिकरण होगा और अधिकतम तीव्रता आपको प्राप्त होगी। और अगर अपन बात करें देन द मैक्सिमम इंटेंसिटी वो कितना होता है हमारे पास, दैट इज अंडर रूट ये हो जाएगा मेरे पास I one plus under root क्या रहेगा आई टू का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। ठीक है, मैक्सिमम इंटेंसिटी अगर आप ऐसा नहीं करना चाहते हैं तो अपने पास इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन क्या होता है, intensity that is I net that is I one plus तुम्हारा हो जाएगा ये I two plus टू अंडर रूट हो जाएगा I one I to और ये हो जाएगा कॉस अपना फाइव। तो इसको सॉल्व कर लो या इसको सॉल्व कर लो, एक ही बात है, क्योंकि कॉस फाइव की वैल्यू अपने पास कितनी होनी है अभी, कॉस फाइव की वैल्यू जीरो है और कॉस फाइव की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन हो जाएगी। ठीक है, तो ये बन रहा है तुम्हारे पास कौन, this is under root I plus ये चल जाएगा तुम्हारा अंडर रूट फोर आई का हो जाएगा होल स्क्वायर, तो ये बन जाएगा इधर अंडर रूट आई प्लस ये हो जाएगा टू अंडर रूट ये हो गया अपने पास आई का whole square, under root I two under root I, तो ये बन जाएगा थ्री अंडर रूट आई का हो जाएगा होल स्क्वायर, और हम लोग को ये मिलना है कितना, intensity that will be equals to nine I. तो 19 का आंसर रहेगा two nine I will be the intensity obtained at the points of zero phase difference, या उन बिंदु पर जहां पर कलांतर जो है शून्य है वहां पर तीव्रता कितनी प्राप्त होगी, नाइन आई प्राप्त होगी। Question number twenty, question number twenty, the phase difference between the current and voltages. इस सर्किट में अभी वोल्टेज अपने को दिया है और जो करंट फ्लो होनी है वो करंट इधर अगर अपन I consider करें तो एसी सर्किट है और उन दोनों के बीच में फेज डिफरेंस अपने को क्या करना है, पता करना है। तो अपन जानते हैं फाई तो इसने बोल दिया है, इसको फाई जीरो बोल देता हूं अपन, और अपने पास जो करंट और वोल्टेज के बीच में एक एसी सर्किट में फेज डिफरेंस जो होता है वो क्या होता है, that is tan phi that is equals to XL minus क्या रहेगा, XC अपॉन क्या होता है आर। आरएलसी सर्किट की बात कर लेते हैं, इसमें C नहीं है तो XC को क्या कर देंगे अपन, रिमूव कर देंगे, और tan phi अपना क्या हो जाएगा, tan phi that will be equals to ये हो गया तुम्हारा XL upon R. ठीक है, XL क्या होता है, that is omega L upon क्या हो जाएगा R। ओमेगा की वैल्यू ये रहा अपने पास कॉस ओमेगा हो गया तुम्हारे पास कितना 100, L की वैल्यू कितनी है, L की वैल्यू 20 मिली हेनरी, यानी कि 20 इंटू टेन रेस्ट पर कितना चल जाएगा ये माइनस का 3 अपॉन इंटू ये ये तो हो गया ओमेगा इंटू एल और अपॉन are की वैल्यू कितनी है अपने पास 2, तो 1 2 3 से 3 गए, 2 से 2 गए, इसकी वैल्यू कितनी आ रही है 1, तो यहाँ पर टेन फाइव की वैल्यू कितनी आ गई है, tan phi that is equal to 1, तो फाइव कितना हो जाएगा हमारे पास 45 degree. This phi right now I am writing it, this is phi zero initial phase, बाकी मैं यहाँ पर इसको थीटा लेके भी कर सकता हूँ कि theta is the phase difference between, theta is the phase difference between current and voltage. तो आप इसको अगर आप कहें कि यहाँ पर फाई है तो इसको थीटा कंसिडर कर लो, and theta value of theta the phase difference between current and voltage will be 45 degree for given situation. तो इसका आंसर रहेगा 20 का आंसर नंबर रहेगा 1। ठीक है, 20 आंसर नंबर 1। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 21 पर। क्वेश्चन नंबर 21, क्वेश्चन नंबर 21 ये बोल रहा है, if a uniformly charged spherical shell of radius 10 centimeter has potential V, ठीक है, at a point distance 5 centimeter from its center, ठीक है, then the potential at a point distance 15 centimeter from the center will, will be। यदि एक समान आवेशित गोलीय कोश जिसकी त्रिज्या 10 सेंटीमीटर है कि केंद्र से 5 सेंटीमीटर दूरी पर विभव जो है वो V है, तो केंद्र से 15 सेंटीमीटर दूरी पर विभव क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग मामला है। हमारे पास एक स्फेरिकल शेल है और इसकी रेडियस अपने को कितनी दे रखी है, 10 सेंटीमीटर। ठीक है, और यहाँ से 5 सेंटीमीटर जो डिस्टेंस है उस 5 सेंटीमीटर पर अपने को पोटेंशियल कितना बोला है, V बोला है। ठीक है, और अपने को ये बताना है कि यहाँ से 15 सेंटीमीटर की जो डिस्टेंस रहेगी, 15 सेंटीमीटर पर पोटेंशियल लेस से ये V डैश है, तो इस V डैश की वैल्यू अपने को बतानी है। Of radius 10 centimeter had potential, potential V at point distance 5 centimeter from the center, then potential at a point distance 15 centimeter from the center will be. ठीक है, तो यहाँ पर अब अपन देखते हैं जब अपने पास स्फेरिकल शेल होता है तो हम लोग जानते हैं that for a spherical shell potential inside the sphere will be same as potential at the surface. ठीक है, और यहाँ पर पोटेंशियल का एक्सप्रेशन जो अपन बनाते हैं वो पोटेंशियल का एक्सप्रेशन क्या बनता है, that is V will be equals to क्या होता है अपने पास, K Q upon R, and this R is radius of the sphere. यहाँ पर किसी गोलीय कोश के अंदर विद्युत विभव जो होता है वो पृष्ठ पर विद्युत विभव के, के क्या रहता है, समान रहता है। ठीक है, और यहाँ पर क्योंकि अंदर अगर अपन एक चार्ज को, एक टेस्ट चार्ज को इनफाइनाइट से लेके आ रहे हैं तो, तो अपने को यहाँ पर सरफेस तक लाके लाने में ही वर्क करना पड़ेगा, उसके अंदर मूव करने में अपने को कोई वर्क नहीं करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो एब्सेंट रहेगा। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड एब्सेंट है तो फील्ड की वजह से कोई वर्क नहीं होगा, तो एक्स्ट्रा पोटेंशियल स्टोर नहीं होगा। एक्स्ट्रा पोटेंशियल स्टोर नहीं होगा तो इनसाइड पॉइंट पर पोटेंशियल जो रहेगा वो सरफेस के बराबर रहेगा और सरफेस का potential that is K Q upon R. तो इसकी वैल्यू अपने को कितनी बोल रखी है, वी बोल रखी है। या मैं इसको लिख दूं दिस इज राइट now, अगर अपन v की बात करें तो सरफेस के पोटेंशियल के बराबर तो ये कितना हो जाएगा के क्यू अपॉन कितना हो गया अपना 10। V डैश की बात करें तो आउटसाइड पॉइंट पर पोटेंशियल दैट इज v, इस जगह पर क्या होता है के क्यू अपॉन कितना रहेगा small r, and this small r is distance of observation point from the centre. तो अगर अपन v डैश की बात करें तो ये कितना हो जाएगा अपने पास के क्यू अपॉन कितना हो जाएगा 15। तो अपने को ये अगर कैलकुलेट करना है तो मैं क्या करता हूँ डिवाइड कर देता हूँ के क्यू से के क्यू कैंसिल, 10 ये जाएगा दो बार, ये जाएगा अपने पास कितना तीन बार, और v अपॉन v डैश की वैल्यू जो हो जाएगी ये बन जाएगी अपने पास दिस थ्री, थ्री बाई टू। तो v डैश की वैल्यू अगर अपन लिखें तो this will be v dash will be equal to कितना बन जाएगा two by three of v, v dash two by three of v, two by three v अपने पास आंसर जो रहेगा इक्कीसवें का आंसर नंबर रहेगा कितना, that is two, two by three V. वैसे भी आउटसाइड पॉइंट पर पोटेंशियल जो रहेगा वो कम रहना है तो अपने पास ऑप्शन जो रहेगा वो तो इफेक्टिवली कम वाला ऑप्शन रहेगा, v से कम वाला ऑप्शन रहेगा, क्योंकि अपन ग्राफ जो जानते हैं पोटेंशियल का ग्राफ कैसा रहेगा, potential graph constant and then this. ठीक है, तो जो आउटसाइड पोटेंशियल रहेगा that will be less than the potential inside and potential on the surface. ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 22 पर।
क्वेश्चन नंबर 22, यहाँ पर अगर अपन बात करें critical angle for total internal reflection in a certain medium is sine inverse 0.6, then the polarizing, polarizing angle for that medium is। ठीक है, किसी माध्यम में पूर्ण आंतरिक परावर्तन के लिए कांतिक कोण का मान साइन इनवर्स 0.6 है, तो इस माध्यम का ध्रुवण कोण होगा। ठीक है, तो दोनों बातें यहाँ पर एक साथ करते हैं। वैसे तो लास्ट में मैं आपको फॉर्मूला याद रखने के लिए बोलूंगा, बट अगर अपने को कॉन्सेप्ट देखना है तो कॉन्सेप्ट के लिए अगर अपन बात करें तो let us consider total internal reflection. Total internal reflection की कंडीशन क्या रहती है, हम लोग पहले एक डेंसर मीडियम में है जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है अपने पास, म्यू है। ठीक है, इधर अपने पास एयर है और एयर के लिए अपन रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अभी अपन कंसिडर कर रहे हैं, that is refractive index of air is let's say 1। ठीक है, तो अगर अपन यहाँ पर ये, अगर आप इस क्वेश्चन को यूं कि एयर नहीं कंसिडर करना है तो आप रिलेटिव रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की बात कर सकते हो। तो यहाँ पर अगर अपन देखें तो एक light ray total internal reflection के लिए क्रिटिकल एंगल पर इस पॉइंट पर इंसिडेंट होगी, this will be our theta C. उस टाइम पर जो रिफ्लेक्टेड रे जो रहेगी, ठीक है, अगर अपन यहाँ पर देखें तो आपके पास reflected ray angle of refraction will be equals to कितना हो जाएगा अपने पास 90 डिग्री। तो रिफ्लेक्टेड रे जो रहेगी that will be the condition when total internal reflection will start occur. Critical angle, it is the angle when uh, angle of refraction in the other medium becomes 90 degree. वो क्यों हो रहा है? क्योंकि अगर अपन एक डेंसर मीडियम से एक रेयरर मीडियम में जा रहे हैं तो आपके पास जो, जो रिफ्लेक्टेड रे रहेगी वो मीडियम या नॉर्मल से क्या होगी, दूर हटेगी। तो अगर मैं इस एंगल को अगर इंक्रीज करते जाता हूं तो एक एक क्रिटिकल एंगल, एक एंगल ऐसा होगा जहां पर आपके पास रिफ्लेक्टेड रे क्या हो जाएगी, 90 डिग्री एंगल पर मूव करेगी। That angle is referred as critical angle. तो यहाँ पर अगर अपन स्नेल्स लॉ से बात करें तो अपने पास क्या रहेगा, म्यू वन इधर वाला साइन अपने पास क्या हो गया आई, जो कौन है अपना critical angle, that is mu two उधर वाला that is 1, और इधर साइन क्या हो गया तुम्हारे पास आर जो क्या हो जाएगा 90 डिग्री। तो यहां से अगर अपन देखें तो म्यू ये बन जाएगा अपने पास sine theta C that will be equal to क्या हो जाएगा 1। इधर से म्यू की बात करें तो ये कितना बन जाएगा 1 अपॉन साइन, ये चल जाएगा तुम्हारा थीटा सी। ठीक है, और थीटा सी की वैल्यू अभी क्वेश्चन में अपने को कितना दे रखा है, critical angle that is sine inverse point point six. ठीक है, तो अगर अपन म्यू की बात करें तो इधर 1 अपॉन साइन इनवर्स पॉइंट सिक्स, तो sine of sine inverse point six, तो ये कितना हो चुका है तुम्हारे पास, mu will be equal to 1 upon point six. अभी आगे अगर अपन बात करें पोलराइजेशन की, तो पोलराइजेशन ये अपने पास हो गया ट्रांसपेरेंट मीडियम, वही मीडियम जिसका, जिस, जिसके लिए अपने पास रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू है, और इस पर एक थीटा पी पोलराइजिंग एंगल पर अपन थीटा पी पोलराइजिंग एंगल पर हमारे पास रे इंसिडेंट हो रही है, तो इससे जो रिफ्लेक्टेड रे रहेगी, if this If we are having this particular angle of unpolarized light, incident unpolarized light, तो इस टाइम पर ब्रूस्टर लॉ क्या बोलता है कि इस टाइम पर जो रिफ्लेक्टेड रे रहेगी, रिफ्लेक्टेड रे वो कितने पर जाएगी, थीटा पी पर जाएगी, ये क्या हो जाएगी, पोलराइज हो जाएगी। ये ब्रूस्टर लॉ होता है कि पोलराइजिंग एंगल पर एक मीडियम पर, अगर ट्रांसपेरेंट मीडियम पर अगर आपके पास एक, अ, अनपोलराइज्ड लाइट इंसिडेंट हो रही है, यदि एक पारदर्शी माध्यम पर एक अध्रुवित प्रकाश थीटा पी कोण पर आपतित होता है, तो इस टाइम पर परावर्तित प्रकाश जो रहेगा वो क्या रहेगा, ध्रुवित रहेगा, या रिफ्लेक्टेड रे जो रहेगी या रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्टेड लाइट जो रहेगी वो क्या रहेगी, पोलराइज रहेगी। इस टाइम पर अगर अपन रिफ्लेक्टेड रे की बात करें तो रिफ्लेक्टेड रे इधर की तरफ जाएगी और इन दोनों के बीच में बनने वाला एंगल जो होता है वो क्या होता है, 90 डिग्री। ठीक है, तो ये अपने पास हो गया 90 डिग्री, ये हो गया थीटा पी, तो ये बनेगा अपने पास कितना, 90 minus theta P, because this total will be 180, 180 में से ये हो गया 90, ये हो गया थीटा पी, तो ये कितना बन जाएगा 90 माइनस थीटा पी। और वापस से इधर से इधर के लिए अपन स्नेल्स लॉ अप्लाई करें तो पहला मीडियम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1, ये हो गया तुम्हारे पास कौन, sine theta P that is equals to, इधर अपने पास क्या बनेगा म्यू, दूसरा मीडियम, और इधर बन जाएगा sine mu one sine I that is equals to mu two sine R, और साइन ये हो जाएगा मेरे पास 90 माइनस क्या हो जाएगा थीटा पी। ठीक है, साइन ये गया अपना कौन, theta P that is equals to mu sine 90 minus theta that is equals to क्या हो जाएगा तुम्हारे पास कॉस थीटा पी। और यहां से म्यू का एक्सप्रेशन अगर अपन देखें तो म्यू क्या हो जाएगा तुम्हारे पास, ये बनेगा अपने पास इधर कॉस थीटा को उधर डिवाइड करते हैं तो ये क्या बन जाएगा sine theta upon cos theta that is tan theta P. ठीक है, तो अगर अपन म्यू से अगर इन तीनों एंगल्स को रिलेट करना चाहते हैं तो म्यू की वैल्यू इधर से तो क्या बन रही है, mu will be equals to one upon sine क्या हो जाएगा तुम्हारा थीटा सी, और ये बन जाएगा एक में क्या बन जाएगा टेन थीटा पी। ठीक है, this will be the relation between critical angle and polarizing angle. ये फॉर्मूला आप लोग को याद रखना है क्योंकि इतना अपन कॉन्सेप्ट सीख रहे हैं उसके लिए अपन बात कर रहे हैं, but otherwise you should remember this formula. जहां पर म्यू की वैल्यू जो हो चुकी है वो कितनी हो चुकी है, one point point one upon point six हो गई है, this is one upon point six. और इसको अगर अपन देखें तो यहां से सॉल्व करेंगे इसको, theta P that will be equals to, ये जाएगा तुम्हारे पास ten, ten upon six that is five upon क्या हो जाएगा थ्री, तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना five upon three, one point six six, और ये टेन इधर आ जाएगा तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास tan inverse one point six six, tan inverse one point six six. ठीक है, 22 का आंसर नंबर रहेगा 3। एक कंप्लीट डिस्कशन अपन ने यहाँ पर कर लिया है जिसमें अपन ने टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन और अपन ने, अ, Brewster's law that, uh, how at particular angle the reflected right light will be polarized. ठीक है, तो दोनों ही पोलराइजेशन और इनका एक इंटरमीडिएट एक बढ़िया क्वेश्चन है ये, आपको ये रूल हमेशा ध्यान रखना है।
देन क्वेश्चन नंबर 23 पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 23 क्या बोल रहा है? Two springs of force constant k by 4 and k by 5 are joined in series. They are connected to mass m. The frequency of oscillation will be. ठीक है, तो हम लोग टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन जब स्प्रिंग होता है तब क्या होता है हमारे पास स्प्रिंग ब्लॉक सिस्टम के लिए 2 पाई अंडर रूट एम बाई क्या होता है, दिस इज के इफेक्टिव। ठीक है, तो अगर फ्रीक्वेंसी की बात करनी है तो फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगी, 1 अपॉन अपना हो जाएगा 2 पाई अंडर रूट क्या बन जाएगा अपने पास के इफेक्टिव अपॉन क्या हो जाएगा हमारे पास एम, सब फ्लिप कर दिया। तो ये तो हो गई अपने पास फ्रीक्वेंसी। अब अगर अपन बात करते हैं के इफेक्टिव के लिए, तो के इफेक्टिव ये बनेगा हमारे पास कितना, इधर सीरीज में है, सीरीज में एक्चुअली के इफेक्टिव के सीरीज क्या होता है, that is 1 upon K one plus क्या होता है 1 अपॉन के टू। ठीक है, या इसको अपन लिख सकते हैं कि के सीरीज या के इफेक्टिव क्या हो जाएगा सीधा सीधा K one K two upon K one plus K two. तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना के बाई फोर इंटू ये हो जाएगा के बाई फाइव अपॉन ये हो जाएगा के बाई फोर प्लस क्या हो जाएगा के बाई फाइव, जिसको अगर अपन सॉल्व करते हैं तो इधर बन जाएगा मेरे पास के स्क्वायर अपॉन ये बन जाएगा कौन 20 अपॉन यहां पर बन जाएगा मेरे कौन ये 20 और इधर बन जाएगा 5 और 4 9, 9 के बन जाएगा। तो 20 से 20 कैंसिल, के से 1 के कैंसिल, अपने पास के इफेक्टिव की वैल्यू आ रही है के बाई नाइन, के इफेक्टिव की वैल्यू बन रही है के बाई नाइन, तो frequency that is 1 upon ये हो गया तुम्हारा 2 पाई, इधर के इफेक्टिव जो कौन है के बाई नाइन और नीचे एम अपने पास आ रहा है 9 का रूट 3, तो frequency will be equal to कितना हो जाएगा 1 upon six pi under root कितना हो जाएगा के अपॉन ये गया अपने पास कौन M, 1 upon six pi under root K upon M. तो एक बढ़िया situation, series combination of springs पर अपन ने बात करी एंड फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेशन 23 का आंसर नंबर हो जाएगा अपना 1। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 24 पर। 24, 24 in common emitter configuration और in common emitter transistor, transistor the base current is IB, ठीक है, and alpha is 0.9, then find the value of IC। ठीक है, उभयनिष्ठ उत्सर्जक ट्रांजिस्टर में आधार धारा अपने पास कितनी है, आईबी की वैल्यू दे रखी है और अल्फा की वैल्यू दे रखी है, तो अपने को आईसी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है। वैसे तो अपन इसको बहुत सारे तरीकों से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। जैसे अगर अपन अल्फा की बात करें तो इफेक्टिवली अल्फा होता क्या है, अल्फा होता है हमारे पास that is I IC upon क्या होता है, ये आईई होता है, ये रहता है, ठीक है, आईसी अपॉन आईई। और आईई क्या होता है हमारे पास, that is IE, IC plus IB रहेगा, ठीक है। तो कॉमन एमीटर कॉन्फ़िगरेशन में चलो अपन कॉमन एमीटर को अगर डायरेक्टली डिस्कस करें तो कॉमन एमीटर ऐसे है, वैसे तो इससे भी आ सकते हैं, पर कॉमन एमीटर में इनपुट करंट क्या रहती है हमारे पास, input current is base current, और आउटपुट करंट जो रहती है वो क्या रहती है, कलेक्टर करंट रहती है। और कॉमन एमीटर का करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर जो रहता है वो बीटा रहता है। इफेक्टिवली ये जो अल्फा है ये कॉमन बेस का करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर है, कॉमन बेस कॉन्फ़िगरेशन के लिए। जब कॉमन बेस में इनपुट करंट क्या रहेगा हमारे पास, क्या रहेगा, इमीटर करंट रहेगा, और आउटपुट करंट क्या रहेगा, कलेक्टर करंट रहेगा।
तो यहाँ पर अगर अपन बात करें तो आईसी और आईबी में क्या रिलेशन होता है, that IC is always equals to beta क्या रहेगा, आईबी रहेगा। क्वेश्चन में आईबी की वैल्यू दे रखी है, अल्फा की वैल्यू दे रखी है। अल्फा और बीटा, अल्फा और बीटा में रिलेशन होता है that beta is always equals to alpha upon one minus alpha. ठीक है, तो अगर अपन यहाँ पर आईसी की बात करें तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास अल्फा अपॉन क्या हो जाएगा, वन माइनस अल्फा इंटू कितना हो जाएगा आईबी। इधर अल्फा की वैल्यू that is point nine, इधर वन माइनस ये कितना हो जाएगा zero point nine into IB की वैल्यू कितनी हो जाएगी अपने पास टू माइक्रो। तो ये बन जाएगा मेरे पास कितना पॉइंट नाइन अपॉन ये बन जाएगा पॉइंट वन, और इफेक्टिवली ये नाइन इंटू कितना हो जाएगा two micro, point nine upon point one, तो पॉइंट से पॉइंट, और इधर अपने पास क्या बन जाएगा nine into two micro, this will be eighteen micro. ठीक है, तो इसका आंसर जो रहेगा that will be eighteen micro will be the collector current. ठीक है, यहां पर अगर आप चाहते हैं कि नहीं सर ऐसे नहीं सॉल्व करना है तो आप इस इक्वेशन से भी सॉल्व कर सकते हैं। तुम्हारे पास अल्फा की वैल्यू है और अल्फा क्या होता है आईसी अपॉन आई रहता है। ठीक है, तो इस इक्वेशन को अगर अपन देखें तो आईसी की वैल्यू अपने को पता करनी है, आईसी की वैल्यू पता करनी है, अल्फा की वैल्यू तुम्हारे पास हो गई पॉइंट नाइन, तो इधर मैं आईई को ले जाता हूं और आईई को इधर ले गया तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा आईसी हो जाएगा, और आईई जो रहता है this is zero point nine, IE that is क्या होता है आईसी प्लस क्या हो जाएगा तुम्हारा आईबी हो जाएगा। ठीक है, that is IC. तो अब इस आईसी को यहां से लेके आप इधर लेके आ जाओ, ठीक है, और वापस से इसको अपन क्या कर सकते हैं सॉल्व कर सकते हैं। तो this will be point nine IC इधर आएगा तो one IC minus point nine IC, तो ये इधर क्या बन जाएगा पॉइंट वन आईसी बन जाएगा। ठीक है, और इधर point nine, zero point nine IB बच जाएगा। तो वापस बात वो की वही हो जाएगी that IC will be equal to nine IB. तो किसी भी तरह से सॉल्व करें, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये जिसमें ट्रांजिस्टर के लिए कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन अपने कोर्स में है और कॉमन इमीटर कॉन्फ़िगरेशन में जो करंट एम्पलीफिकेशन फैक्टर रहता है वो बीटा रहता है, अल्फा जो है वो common base current amplification factor है। ठीक है, तो अपने पास रिजल्ट रहेगा 24 का 1। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 25 पर। Question number 25, in the given circuit the reading in ammeter A1 and A2 just after closing the switch will be. दिए गए परिपथ में स्विच को ऑन चालू करने के तुरंत पश्चात A1 तथा A2 का पाठ्यांक होगा। ठीक है, एमीटर्स अपने को एमीटर्स का पाठ, का रीडिंग चाहिए और जब अपन स्विच को जस्ट क्लोज कर रहे हैं तो T is equals to zero और just after closing the switch capacitor हमेशा शॉर्ट सर्किट रहता है। ठीक है, T is equals to infinite या स्टेडी स्टेट में कैपेसिटर पूरा चार्ज हो जाएगा और उस टाइम पर कैपेसिटर क्या हो जाएगा ओपन हो जाएगा। कैपेसिटर की मैकेनिज्म आपको ये ध्यान रखनी है। ठीक है, डीसी सर्किट्स के लिए, not for AC circuits, it is only for DC circuits. ठीक है, तो T is equals to zero पर आपका कैपेसिटर शॉर्ट सर्किट रहेगा और इफेक्टिवली सर्किट आपका क्या बन जाएगा, this will be 5 ohm. ठीक है, और इधर लग रहा है तुम्हारा कौन एमीटर A1, और इधर भी अपने पास कौन है 5 ओम है। ठीक है, 5 ओम, और इधर लग रहा है अपने पास कौन एमीटर A2, ठीक है, और अपने को ये बताना है कि इन दोनों की रीडिंग क्या रहेगी, जबकि अपने बैटरी कितने की लगा रखी है, 10 की बैटरी लगा रखी है, 10 वोल्ट। ठीक है, तो यहाँ से जाने वाली करंट अगर अपन देखें आई हो तो ये दोनों में डिवाइड होगी, इधर I one हो जाएगी और इधर क्या हो जाएगी हमारे पास आई टू हो जाएगी। तो ये 10 वोल्ट इस पर भी लग रहा है, 10 वोल्ट इस पर भी लग रहा है। I one की वैल्यू अगर मैं बोलूं तो I one will be equal to क्या हो जाएगा, we upon are one, ये आर वन अपना हो गया जो अपने पास 10 अपॉन कितना हो जाएगा 5, क्योंकि ये 10 इस पर भी जा रहा है तो इसमें आने वाली करंट कितनी हो जाएगी दस बटा पांच, that is 2 ampere. और ये 10 जो है ये इस पर भी लग रहा है, जबकि हम लोग एमीटर्स को आइडियल कंसिडर कर रहे हैं। एमीटर्स आदर्श एमीटर जो रहेगा, इनके जो रेजिस्टेंसेज रहेंगे वो कितने रहेंगे, जीरो रहेंगे। ठीक है, और उसी तरह से आई टू की अगर अपन बात करें तो this is also V upon क्या हो जाएगा are to, ये भी रहेगा दस अपॉन पांच, जो आ जाएगा अपने पास 2 एम्पियर। तो क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर रहेगा 2 एम्पियर, 2 एम्पियर। ठीक है, 2 एम्पियर, 2 एम्पियर। ठीक है, तो एक सिस्टमेटिक क्वेश्चन है, बस आपको ये ध्यान रखना है that at t is equals to 0 initially capacitor क्या रहेगा, शॉर्ट रहेगा, और after long time capacitor when it is fully charged it will get open circuited. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 26 पर। Question number 26, A mass m is suspended from a spring of negligible mass. The spring is pulled a little and then released. The mass execute SHM of time period t. ठीक है, if the mass is increased by small m, the time period becomes 5t upon 3. Then the ratio of small m and capital M is. यदि m द्रव्यमान को एक नगण्य द्रव्यमान के स्प्रिंग से लटकाकर अपन दोलन करवा रहे हैं तब आवर्तकाल कितना है, t है, और स्मॉल m की वृद्धि कर दी जाए तब आवर्तकाल कितना अपने पास पांच टी बटा थ्री है। तो अगर अपन t की बात करें तो t is equals to two pi under root क्या होता है अपने पास m by k, या t की बात करें तो t is proportional to under root m। ठीक है, तो अपने को पहले जब सिचुएशन दे रखी है जब m मास है तब t अपना कितना है, t है, और स्मॉल m अपन ने ऐड और कर दिया है तो अपने पास टाइम पीरियड कितना हो गया, फाइव टी बाई थ्री हो गया। तो अपन इसको लिख सकते हैं that five T upon three upon इधर से लिख देता हूं मैं t, तो इधर बन जाएगा तुम्हारे पास अंडर रूट में कौन बन जाएगा, जब दोनों मासेस साथ में है तो ये this will be capital M plus क्या हो जाएगा स्मॉल एम, और इधर अंडर रूट में कौन हो जाएगा स्मॉल एम। तो यहां से टी से टी कैंसिल, स्क्वायर करते हैं तो this will be 25 upon क्या हो जाएगा 9, इधर बन जाएगा, स्क्वायर भी कर दिया, अब मैं एम को डिवाइड भी कर लेता हूं तो ये हो जाएगा 1 प्लस स्मॉल एम अपॉन ये बन जाएगा अपना कौन कैपिटल एम। ठीक है, तो अपने को small m upon capital M की वैल्यू पता करनी है। Small m upon capital M that will be equals to, ये उधर जाएगा तो 25 अपॉन ये हो गया 9 माइनस का हो गया 1, तो इसको इधर भेजूंगा तो 25 minus nine this will be 16 upon कितना हो जाएगा 9। स्मॉल एम अपॉन अपना कैपिटल एम जो रहेगा that is 16 upon 9।
Sixteen upon nine, small m upon capital M, sixteen by nine. ठीक है, तो एक बढ़िया सिचुएशन है। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर। इसका आंसर जो रहेगा that will be answer number four, twenty six का आंसर नंबर फोर, सिक्सटीन अपॉन नाइन। चलते हैं question number, a bulb B one hundred watt hundred volt and bulb B two hundred watt two hundred volt is connected across two hundred volt battery. ये बैटरी जो अपने को दे रखी है वो कितनी की है, दो सौ वोल्ट की है। What is the potential drop across B two. ठीक है, ये दो बल्ब जुड़े हैं जिनके लिए चीजें अपने को बोल रखी हैं और अपने को ये बताना है कि बी टू के अक्रॉस पोटेंशियल कितना है। तो इफेक्टिवली अगर अपन यहाँ पर बोलें तो अपन रेटेड पावर और रेटेड वोल्टेज अपने को दिया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग अपन रेजिस्टेंस की बात करें तो रेजिस्टेंस क्या होता है अपने पास, V, या अगर अपन बात करें P rated that will be equal to V rated square upon क्या हो जाएगा आर। तो यहां से अगर मैं आर की बात करूं तो ये हो जाएगा मेरे पास V rated square upon क्या हो जाएगा P rated. तो अगर बल्ब नंबर वन के रेजिस्टेंस की बात करूं आर वन, तो उसका रेटेड वोल्टेज कितना है सौ, तो सौ का स्क्वायर अपॉन इसकी पावर कितनी है अपने पास सौ वॉट, तो सौ, सौ से सौ कैंसिल और इधर कितना बन जाएगा अपने पास सौ। ठीक है, उसी तरह से रेजिस्टेंस नंबर टू की बात करूं तो इसके लिए क्या हो जाएगा, बल्ब नंबर बी टू के लिए इसका वोल्टेज कितना दे रखा है दो सौ, रेटेड वोल्टेज दो सौ का स्क्वायर अपॉन कितना बन जाएगा मेरे पास सौ, तो दो सौ में एक जीरो से एक जीरो गया और दो सौ इंटू दो ये कितना बन जाएगा मेरे पास चार सौ। तो इसका रेजिस्टेंस तो है सौ ओम, इसका रेजिस्टेंस है चार सौ ओम और दो सौ वोल्ट की अपन ने लगा रखी है बैटरी। तो अपने को ये बताना है कि बी टू पर वोल्टेज कितना आएगा, what is the potential drop across B two. तो इफेक्टिवली अब आपके पास ये एक सीरीज सर्किट हो गया है जिसमें इधर क्या है अपने पास, this is hundred ohm, this will be four hundred ohm और यहां पर अपने पास एक बैटरी है जिसकी वैल्यू कितनी है, this is two hundred volt. ठीक है, और ये अपना बी टू हो गया, यानी कि यहां पर अगर मेरे को वोल्टेज we to आ रहा है तो वोल्टेज डिवीजन रूल अप्लाई करेंगे और वोल्टेज डिवीजन क्या बोलता है कि इस पर आने वाला voltage V two will be equal to ये वाला रेजिस्टेंस अपॉन दोनों रेजिस्टेंस का sum R one plus R two into applied voltage जो अपना कौन है वी। तो we to ये बन जाएगा तुम्हारे पास कितना चार सौ अपॉन चार सौ प्लस सौ, ये हो गया अपना कौन पाँच सौ इंटू हो जाएगा अप्लाइड वोल्टेज that is दो सौ। तो ये दोनों कैंसिल, चार बटा पाँच, चार बटा पाँच का मतलब ये जाएगा मेरे पास चार पाँच बीस चालीस और चार इंटू चालीस इंटू चार this will be one sixty volt. तो we to की वैल्यू हो जाएगी मेरे पास कितनी one sixty volt, one sixty volt, one sixty volt. और ये वोल्टेज जो है ये रेटेड वोल्टेज से क्या है कम है, इसका मतलब बल्ब फ्यूज नहीं होगा। Are you getting this point? उसी तरह से बल्ब बी वन पर जो वोल्टेज आ रहा है, बाकी का जो बचा हुआ चालीस है तो इस पर तो आएगा चालीस वोल्ट, इस पर आएगा एक सौ साठ वोल्ट, और दोनों जो वोल्टेजेस आ रहे हैं वो इनके रेटेड वोल्टेजेस से कम है, तो दोनों बल्ब अभी क्या करेंगे वर्किंग कंडीशन में रहेंगे। तो दोनों वर्क दोनों बल्ब वर्क करेंगे और अपने पास इसका रिजल्ट रहेगा 160 volt will be the voltage on bulb B two. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 28 पर।
हम लोग को ये बोला हुआ है, a body of mass m is situated at distance 4 RE from the surface of earth where RE is radius of the earth. ठीक है, situated at distance 4 RE from surface of earth. Okay, height दे रखी है हम लोगों को। What is the minimum energy needed by body to escape? एक m द्रव्यमान की वस्तु पृथ्वी सतह से 4 RE दूरी पर स्थित है, जहां RE पृथ्वी की त्रिज्या है। वस्तु का पलायन करने के लिए न्यूनतम कितनी ऊर्जा की आवश्यकता है? ठीक है, अभी सिचुएटेड का मतलब अभी ये ऑब्जेक्ट जो है वो, ये तो हो गया अपने पास कौन, RE, और यहां से 4 RE distance ये रही 4 RE, और इस जगह पर ये सिचुएटेड है, ये ऑर्बिटिंग नहीं बोला हुआ है, ये ऐसे ऑर्बिट में रोटेट नहीं हो रही है, it is situated. ठीक है, तो यहां पर इफेक्टिवली अगर अपन देखें तो small r distance from centre कितनी हो गई, R E plus four R E जो कितनी हो जाएगी अपने पास 5 आर ई हो गई है। Potential energy of the system की बात करूं तो minus G M E M, इसका मास अपने पास स्मॉल एम है दे रखा है, अपॉन स्मॉल are जो कितना हो जाएगा मेरे पास 5 आर ई। भाई क्या होता है potential energy, G minus G M one M two upon क्या होता है small r, small r is distance between the centres, तो यहाँ पर डिस्टेंस बिटवीन सेंटर्स कितना हो जाएगा, that is 5 R E. तो ये तो हो चुका है अपने पास कितना, this is five, five R E. ठीक है, सिचुएटेड में अभी काइनेटिक एनर्जी अपने पास कितनी है, जीरो है, और इस सिस्टम के लिए अगर मैं उस ऑब्जेक्ट की टोटल मैकेनिकल एनर्जी बोलूं तो that is kinetic plus potential, और ये हो जाएगा अपने पास कितना, minus G M E M upon क्या रहेगा अपने पास 5 आर ई। ठीक है, एस्केप करने के लिए कितनी एनर्जी चाहिए होती है, that is binding energy, और बाइंडिंग एनर्जी जो होती है वो क्या होता है, that is magnitude of E. ठीक है, इतनी ई के बराबर एनर्जी अपने को चाहिए कि ऑब्जेक्ट को एस्केप करने के लिए, तो आपको एस्केप करने के लिए जो एनर्जी चाहिए that is G M E M upon क्या हो जाएगा 5 आर ई। ठीक है, G M E M upon, अच्छा एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की टर्म में दे रखा है आंसर, तो अपने पास क्या हो जाएगा, इसको मैं आर ई से मल्टीप्लाई और आर ई से क्या करता हूं डिवाइड, तो G M E upon R E का स्क्वायर, तो G M E upon R E का स्क्वायर ये क्या बन जाएगा अपना स्मॉल जी बन जाएगा, M small g R E upon क्या हो जाएगा 5, that is the binding energy of the system, minimum energy required to escape from, from the attraction of planet. वह न्यूनतम ऊर्जा जो पलायन करने के लिए आवश्यक होगी, M G R E upon कितना हो जाएगा 5, M G R E upon कितना हो जाएगा 5। ठीक है, चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, 29 पर। 29, a nucleus which is at rest divided into two nucleus, density of both nucleus are same and ratio of their radius is 1 by 2. ठीक है, then the ratio of their velocity is.
A nucleus which is at rest, okay, एक विराम में स्थित नाभिक दो नाभिकों में विघटित होता है जिनके घनत्व समान है और त्रिज्याओं का अनुपात कितना है, एक अनुपात दो है, तो उनके वेगों का अनुपात क्या होगा। ठीक है, एक न्यूक्लियस है, ये रहा अपने पास न्यूक्लियस और इसका मास अपने पास m है, ये अभी स्टेशनरी है, ये दो न्यूक्लियस में डिवाइड होता है। ये अपने पास कौन है, m1 जो जा रहा है कुछ लेस से v1 से, और ये जा रहा है अपने पास कोई m2 जो जा रहा है अपने पास कुछ v2 से। ठीक है, अपने को ये बोल रखा है कि रेडियस यानी कि r1 upon R2 की वैल्यू दे रखी है, that is one is to two, और अपने को कैलकुलेट करना है what will be the ratio of velocities. ठीक है, जब ये सिस्टम है इनिशियली ये रेस्ट पर है तो इसका initial momentum will be equal to zero, और फाइनल मोमेंटम अगर अपन बोले तो P final will be equal to ये हो जाएगा मेरे पास कितना, m1 v1 plus क्या हो जाएगा m2 v2 that will be equal to zero. ठीक है, मोमेंटम कंजर्वेशन अप्लाई किया तो final momentum m1 v1 plus m2 v2 और ये इनिशियल मोमेंटम के बराबर हो जाएगा तो ये जीरो के बराबर रहेगा। ठीक है, तो ये यहां से ये पता चल रहा है कि momentum m1 v1 will be in opposite direction to m2 v2, यानी कि दोनों पार्टिकल अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे। मैग्नीट्यूड की फॉर्म में मैं अगर बात करूं तो magnitude of m1 v1 that will be equal to magnitude of क्या हो जाएगा m2 v2। Mass density into volume, density इन दोनों की सेम है तो मैं ये लिख सकता हूं volume of one into velocity of one that will be equal to volume of two into क्या होगा वेलोसिटी ऑफ टू, जहां पर दोनों की डेंसिटी अपने को क्या बोला हुआ है, सेम बोला हुआ है। वॉल्यूम is proportional to क्या होता है आर क्यूब, तो इधर हो जाएगा तुम्हारे पास आर वन क्यूब इंटू क्या हो जाएगा V one that is equal to R two cube into क्या हो जाएगा we to. तो यहां से अगर अपन बोले तो उनके वेगों का अनुपात we one upon क्या चाहिए अपने को V two, V one upon V two की बात करूंगा तो ये आर टू क्यूब अपॉन क्या हो जाएगा मेरे पास R one cube, R two cube upon R one cube, R two upon R one, तो अपने को R two upon R one, R one upon R two की वैल्यू वन बाई टू दे रखी है, तो R two upon R one क्या हो जाएगा टू बाई वन का square cube, sorry this will be eight is to one. तो ratio of velocities will be eight is to one. एक बढ़िया question, breaking of nucleus plus momentum conservation पर बेस्ड। ठीक है, चलते हैं वन क्वेश्चन नंबर थर्टी पर। Question number thirty, a plane electromagnetic wave travels in free space along x direction. Wave जो है वो x direction में ट्रेवल कर रही है, तो ये रही अपनी x direction. ठीक है, the value of magnetic field in tesla at a particular point in space is what this. Magnetic field अपने को दे रखा है, मैग्नीट्यूड लिख रहा हूं मैं पहले, पहले केवल इसका, this is 1.2 into ten raised to power कितना रहेगा माइनस एट। ठीक है, तो आपको ई वेक्टर की वैल्यू चाहिए, ई वेक्टर। ठीक है, तो अगर अपने को ई की वैल्यू चाहिए तो एक तो अपन जानते हैं कि E upon B will be equal to कितना हो जाएगा तुम्हारे पास सी, तो अपन ई का मैग्नीट्यूड अगर बोले तो ई का मैग्नीट्यूड जो रहेगा वो अपने पास कितना हो जाएगा, this will be equal to बी इंटू क्या हो जाएगा तुम्हारे पास सी। बी की वैल्यू 1.2 point two into ten raise to power कितना है माइनस एट, और सी की value 3 into ten raise to power कितना हो जाएगा 8। तो minus eight plus eight cancel, बारह तिया छत्तीस, this will be three point six. तो ई का मैग्नीट्यूड जो हो जाएगा 3.6। तो 3.6 में एक तो ये चला गया और एक ये चला गया, दो ऑप्शन बन रहे हैं, ठीक है। अब इन दोनों ऑप्शंस में से अपने को क्या बोल रखा है, मैग्नेटिक फील्ड। वैसे आपको इसको सॉल्व करना अगर है तो मैग्नेटिक फील्ड अपने पास क्या है, it is in K cap direction. और एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड दोनों एक दूसरे के क्या रहते हैं, परपेंडिकुलर रहता है। तो अगर आपके पास के के में के कैप में मैग्नेटिक फील्ड है तो अभी जो गिवन ऑप्शंस हैं उसमें से के कैप में तो मैग्नेटिक फील्ड है ही है, तो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड किस डायरेक्शन में जाएगा, परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, और के कैप की परपेंडिकुलर डायरेक्शन कौन रहेगी, जे कैप रहेगी, ठीक है। तो ये इफेक्टिवली अपने पास क्या हो जाएगा, आंसर जो बन जाएगा इसका 30 का 3.6 जे कैप। इसमें सिंपल सी बात है, मैग्नेटिक फील्ड और इलेक्ट्रिक फील्ड दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होने हैं। जब मैग्नेटिक फील्ड के कैप में है तो इलेक्ट्रिक फील्ड इसके परपेंडिकुलर रहेगा, एक ही ऑप्शन बचता है। अदरवाइज अगर अपन यहाँ पर बात करें तो आप हमेशा ध्यान रखेंगे electric field wave always propagate in the direction of E vector cross रहेगा बी वेक्टर। तो वेव का प्रोपोगेशन हमेशा ई क्रॉस बी की डायरेक्शन में होगा। अभी अपने पास बी किधर है, ये रहा अपने पास बी, बी वेक्टर इधर है। वेव का प्रोपोगेशन किधर है, इधर की तरफ है, जो क्वेश्चन में गिवन है। तो E cross B, E right hand rule, E cross B की डायरेक्शन में वेव ट्रेवल करेगी, तो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो इधर की तरफ होना चाहिए, ठीक है। दिस इज एक्स डायरेक्शन, ये हो गया तुम्हारा I cap, this is Z direction, this is what K cap. तो आपका जो सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड, इधर इलेक्ट्रिक फील्ड जो रहना है, electric field E cross B इधर की तरफ, तो ई वेक्टर जो रहना चाहिए वो किधर जाएगा तुम्हारा जे कैप डायरेक्शन में जाएगा, J cross K that will be equals to I. तो एक बढ़िया सा डिस्कशन, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव पर एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जिस पर तीसवें का आंसर हो जाएगा हमारे पास 4, that is 3.6 J cap, ठीक है। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 31 पर। The temperature of n moles of an ideal gas is increased from T to 4T through a process by in which process P is equals to process varies as P is equals to A T to the power minus 1, uh, where A is constant, then the work done by the gas will be. ठीक है, एक n मोल वाली आदर्श गैस का तापमान एक प्रक्रिया जिसका दाब P बराबर A T घात माइनस वन के द्वारा T से चार टी तक परिवर्तित होता है, जहां A एक नियतांक है, तब गैस द्वारा किया गया कार्य क्या होगा। ठीक है, तो हम बात करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट की कि अगर अपने पास एक रैंडम प्रोसेस दिया हुआ है तो उसमें वर्क डन अपन कैसे कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, यहां पर हमने कोई एक प्रोसेस दे रखा है जिसको अगर अपन देखें तो अभी ये टेम्परेचर की टर्म में है। अपन इस प्रोसेस को पहले प्रेशर और वॉल्यूम की टर्म में एक्सप्रेस करेंगे इस प्रोसेस के लिए। देखो क्या कर सकते हैं अपन, this is P, यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ this will be A upon क्या हो जाएगा अपने पास टी। इस टी को इधर भेज देता हूँ तो P into T will be equal to क्या हो जाएगा तुम्हारे पास ए। वापस से पी, टी को क्या लिख सकता हूं मैं एक आइडियल गैस के लिए, यहाँ पर आइडियल गैस के लिए बात हो रही है तो हम लोग लिख सकते हैं पी वी अपॉन क्या हो जाएगा N R, that will be equal to क्या हो जाएगा टी। तो ये बन जाएगा तुम्हारे पास पी वी अपॉन हो गया एन आर, टी की वैल्यू अपन पुट कर रहे हैं because P V equals to N R T, ठीक। तो यहां से अगर अपन देखें तो this will be ए, और आप इस इक्वेशन को अगर देखेंगे तो ये हो जाएगा P square V that is equals to N R into A. Number of moles constant, R constant, A constant. तो अपने पास अगली अगर अपन सिचुएशन की बात करें तो अपने पास बेसिकली ये टर्म बन चुकी है that P square V that is equals to A constant, इसको अपन नया ही कांस्टेंट बोल देते हैं। अब वापस यहां पर बात करें तो आप हमेशा ध्यान रखेंगे एक पॉलीट्रोपिक प्रोसेस, पॉलीट्रोपिक प्रोसेस का मतलब एक, एक ऐसा प्रोसेस जिनमें P V raise to power X is equals to constant होता है। इस प्रोसेस में वर्क डन जो रहता है this is referred as polytropic process, this is general process, ठीक है। इसमें वर्क डन का जो एक्सप्रेशन रहता है that work done expression this will be equals to, ये इस तरह से इसको याद रखेंगे अपन, P initial V initial minus P final V final upon ये रहता है अपने पास कितना x minus one. ये बिल्कुल एडियाबैटिक प्रोसेस टाइप का इक्वेशन है। एडियाबैटिक प्रोसेस क्या होता है, P V raise to power gamma that is equals to constant, तो उसमें वर्क डन जो रहेगा P initial V initial minus P final V final upon क्या रहेगा गामा माइनस वन। गामा की जगह पर यहां पर कौन आ गया है, एक्स आ गया है, ठीक है। वापस से अगर आपको पी वी दे रखा है तो इस वर्क डन का एक और एक्सप्रेशन अपन बोल सकते हैं that one more expression, इसको लिख सकता हूं मैं N R T initial, N R T initial और इसको लिख सकता हूं मैं एन आर टी फाइनल। तो ये बन जाएगा मेरे पास N R T initial minus T final upon क्या हो जाएगा तुम्हारे पास एक्स माइनस वन। एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन, एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट कि कोई भी जनरल प्रोसेस आपको दे रखा है तो उसके लिए वर्क डन का एक्सप्रेशन अपन ये फॉर्मूला अपन इसको याद रखेंगे। ये बिल्कुल एडियाबैटिक प्रोसेस या रुद्धोष्म प्रक्रम के एकदम पैरेलल है, ठीक है। तो अपने को अपने एक्सप्रेशन को ऐसे लेके आना पड़ेगा जिसमें P की पावर क्या होनी चाहिए, वन होनी चाहिए और V की पावर कुछ होनी चाहिए। तो यहाँ पर P का स्क्वायर चल रहा है तो अपन क्या करते हैं, दोनों तरफ अंडर रूट लेते हैं। इक्वेशन का अंडर रूट लेंगे तो यहाँ पर ये बन जाएगा मेरे पास P square V, तो इधर भी क्या हो जाएगा अंडर रूट किए, ठीक है। अंडर रूट के कांस्टेंट का अंडर रूट लेंगे तो वो भी क्या आएगा, कांस्टेंट ही आएगा। और ये इक्वेशन अपनी बन जाएगी P और V की पावर या V का अंडर रूट तो हो जाएगा ये मेरे पास कितना वन बाई टू, ये हो जाएगा अंडर रूट के, जो आपका क्या रह जाएगा कोई नया ही कांस्टेंट के वन बोल देते हैं इसको, ठीक है। तो आपका जो पॉलीट्रोपिक प्रोसेस बन चुका है ये बन चुका है P V raise to power कितना हो गया one by two, one by two that will be equal to क्या हो जाएगा अपना कांस्टेंट। और इसमें वर्क डन पूछा है तो वर्क डन अपन लगा देते हैं ये फॉर्मूला जो रहेगा हमारे पास कितना, this is W N R T initial, T initial क्या है अपने पास टी, ठीक है, टी फाइनल कितना है अपने पास फोर टी, और इधर एक्स की वैल्यू v की पावर कितनी आ रही है that is one by two minus कितना हो जाएगा वन।
तो ये बन जाएगा मेरे पास three N R T, three N R T upon ये हो जाएगा अपने पास कितना वन बाई टू, टू ऊपर जाएगा तो ये कितना चल जाएगा six N R T, six N R T will be the answer of question number thirty one, six N R T. एक बढ़िया क्वेश्चन, एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया है। आप इस इक्वेशन को हमेशा ध्यान रखेंगे, कोई भी रैंडम प्रोसेस जिसमें वर्क डन। तो 31 का आंसर हो जाएगा six N R T, option number four. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 32 पर। Question number 32, the mean and RMS value of an, of an alternating voltage for half cycle as shown in figure are respectively. चित्र में प्रदर्शित प्रत्यावर्ती वोल्टता का आधे चक्र के लिए माध्य तथा वर्ग मध्य मूल मान क्या होगा? ठीक है, एक अपने को अल्टरनेटिंग वोल्टेज शो कर रखा है, दिख रहा है अल्टरनेटिंग वोल्टेज, इसका हाफ साइकिल, तो ये रहा हाफ साइकिल, ठीक है, हाफ साइकिल। इधर अपने पास ये दूसरा नेगेटिव हाफ है, और यहां पर अपने को ये बताना है what is the average value of alternating voltage. तो आप हमेशा यहां पर इसमें एकदम सिंपल सा मामला है, ये जो है ये कांस्टेंट वैल्यू है, ठीक है, ये साइन वेव नहीं है, ये स्क्वायर वेव है, ठीक है। और यहां पर अगर अपन देखें तो हाफ साइकिल तक की बात की जा रही है, तो इधर एवरेज कैलकुलेट करना है, इधर वैल्यू कितनी है V zero V zero V zero V zero V zero, तो V zero V zero V zero सबका एवरेज क्या आ जाएगा हमारे पास, वी जीरो आ जाएगा। V naught means if you have a constant value, उस कांस्टेंट वैल्यू के लिए एवरेज वैल्यू जो रहेगी that will be that value itself, ठीक है। तो यहाँ पर ये we not है, और we not के लिए अगर अपने को पहले केवल हाफ साइकिल की बात की जाए, अगर आपको फुल साइकिल के लिए एवरेज बोला जाएगा तो इस वाली हाफ साइकिल का एवरेज we not और इस वाली हाफ साइकिल का एवरेज माइनस we not, दोनों का फुल एवरेज कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। बट अपने को केवल हाफ साइकिल पर पूछा है तो V naught V naught V naught V naught V naught average, V average अपने पास हाफ साइकिल के लिए, हाफ साइकिल के लिए अगर अपन बात करें तो ये कितना बनेगा, एक तो we not. आगे चलना है अपने को आरएमएस वैल्यू कैलकुलेट करना है। एक कांस्टेंट वैल्यू के लिए आरएमएस वैल्यू भी वही होगी, क्यों? वो इसलिए कि अगर अपन बोलते हैं वी आर एम एस, वो क्या होता है, रूट मीन स्क्वायर। कहने का मतलब आपको क्या करना है, पहले we not का क्या करेंगे अपन स्क्वायर, फिर क्योंकि we not constant है इसका अगर अपन क्या करेंगे, इसका अपन लेंगे एवरेज, ठीक है, तो इसका एवरेज, ये अपन बात कर रहे हैं स्क्वायर, फिर एवरेज, और फिर क्या करना है अपने को अंडर रूट करना है, ठीक है, ये हो गया रूट मीन स्क्वायर, ठीक है। We not constant है तो we not का स्क्वायर भी कांस्टेंट होगा, और we not का स्क्वायर का एवरेज जो आएगा वो आपके पास क्या आना है, that will be V naught square only, क्योंकि ये टर्म कांस्टेंट है तो इसका एवरेज यही टर्म बनेगी। और वापस से स्क्वायर अंडर रूट क्या अपने पास कैंसिल, और आपके पास आउटपुट जाएगा वो क्या रहेगा, we not रहेगा। तो, तो V naught, V naught will be the answer of this question. Question number 32 का आंसर रहेगा 1, वी नॉट वी नॉट. एक कांस्टेंट वैल्यू के लिए आप हमेशा ध्यान रखें एवरेज वैल्यू और आरएमएस वैल्यू जो होती है वो हमेशा क्या होती है, बराबर होती है। चार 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 चार, एवरेज वैल्यू चार, आरएमएस वैल्यू चार, ठीक है। तो एक सिंपल क्वेश्चन, एक बढ़िया क्वेश्चन, 32 का आंसर रहेगा अपने पास we not. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 33 पर। Question number 33, क्या बोल रहा है? A Carnot engine whose efficiency is 40% takes in heat from a source maintained at temperature 500 Kelvin. Okay, if it is desired to increase the efficiency of engine to 60% for the same sink, uh, the temperature of the source must be. चलो, एक कार्नो इंजन जिसकी दक्षता 40% है, 500 केल्विन ताप पर स्थित स्रोत से ऊष्मा लेता है, ठीक है, और इसकी इंजन की दक्षता को सात साठ प्रतिशत करने के लिए समान सिंक तापमान पर स्रोत का तापमान होना चाहिए। एफिशिएंसी, दक्षता, इंजन की दक्षता क्या होती है? 1 माइनस टी टू अपॉन क्या होता है टी वन, जहां पर टी वन जो है वो सिंक टेम्परेचर है। अभी पहले 40% दे रखा है, कहने का मतलब ये क्या हो गया तुम्हारे पास 40 अपॉन कितना हो गया 100, जिसमें ये हो गया चार बटा दस। और यहाँ पर अगर अपन बोले तो इनिशियली अपने को क्या करना है, सिंक को समान रखना है, तो सिंक का ताप तो अपने को दिया ही नहीं है। पहले वाले केस में अपने को क्या दे रखा है, टेम्परेचर ऑफ सोर्स दे रखा है। It is, it takes heat from source maintain at temperature 500 kelvin, ठीक है। तो यहाँ पर अगर अपन देखें तो 1 माइनस ये हो गया मेरे पास टी टू अपॉन ये अपने पास क्या चल गया है, ये अपने पास कौन टी वन, जिसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी 500, that is equal to 4 upon कितना हो जाएगा 10। या मैं इसको इधर लेके आता हूँ और इसको इधर लेके आता हूँ तो टी टू अपॉन 500 गया तुम्हारा क्या इधर, इधर जाएगा तो 1 माइनस फोर अपॉन टेन, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना बन जाएगा हमारे पास, this will be six by ten. इधर से इसको कैंसिल करता हूं और आपके पास टी टू की वैल्यू सिंक टेम्परेचर जो बन जाएगा पचास इंटू छः, ये बन जाएगा अपने पास कितना 300 केल्विन। तो पहले वाले कंडीशन से अपन ने सिंक का टेम्परेचर कैलकुलेट किया, ये कितना हो गया अपने पास 300 केल्विन। चलते हैं अपन आगे, नेक्स्ट वापस से आपको क्या बोला, इसी इंजन की दक्षता को अपने को क्या करना है 60% करना है, तो उसके लिए अपने को क्या करना है, स्रोत का टेम्परेचर ताप कितना होना चाहिए। यानी कि अगर अपनी इसी इंजन को अपनी की एफिशिएंसी जो है वो 60% तक इंक्रीज करनी है तो what should be the source temperature. तो अपन सोर्स टेम्परेचर चेंज कर रहे हैं तो वापस से 1 माइनस ये हो जाएगा मेरे पास कौन T two upon T one, that is equal to sixty percent efficiency का मतलब क्या हो जाएगा सिक्सटी अपॉन हंड्रेड, ये करना है अपने को। 1 माइनस टी टू, सिंक का टेम्परेचर कितना अपने पास 300 अपॉन ये क्या हो जाएगा टी वन, पता करना है छह बटा क्या हो जाएगा 10, इसको इधर इसको इधर, तो this will be 300 upon क्या चल जाएगा तुम्हारे पास T one, that is equal to, ये उधर जाएगा तो 1 माइनस छह बटा दस क्या हो जाएगा चार बटा दस। या अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो टी वन की वैल्यू आ जाएगी आपके पास कितनी, this is 3000 upon कितना हो जाएगा 4, 3000 अपॉन 4 का मतलब 1500 बटा दो, जो बन जाएगा ये 750 केल्विन, सेवन फिफ्टी केल्विन। तो क्वेश्चन नंबर 33 का आंसर हो जाएगा 750 केल्विन। देखिए एक सिंपल क्वेश्चन, कार्नो इंजन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जिस पर अपन ने बात करी, efficiency of Carnot engine that is 1 minus T two upon T one. Answer रहेगा हमारे पास 750 केल्विन, 33 का आंसर हो जाएगा 2। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 34 पर। क्वेश्चन नंबर 34, हम्म, If SP and SV denotes the specific heats of unit mass of nitrogen at constant pressure and volume respectively, then यदि SP तथा SV नाइट्रोजन के एकांक द्रव्यमान की नियत दाब पर, नियत दाब तथा नियत आयतन पर विशेष ऊष्मा है तो क्या रिलेशन रहेगा। नाइट्रोजन हमारे पास क्या है, एन, N2 गैस के लिए अगर अपन बात करें तो मोलर मास इसका कितना रहेगा अपने पास, दैट इज 28। बात आती है कि SP और SP का, SV का मामला क्या है। अगर अपन मास के लिए बात करें तो हीट और Q की अगर अपन बात करें तो ये होता है M S delta T। अगर आप एक मास को, if we have some amount of mass जिसको अपन Q हीट सप्लाई कर रहे हैं, जिसकी वजह से इसका टेम्परेचर जो डेल्टा टी तक क्या होता है, राइज होता है। एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट वापस यहाँ पर अपन डिस्कस कर रहे हैं। ये जो S आ रहा है इसको अपन बोलते हैं स्पेसिफिक हीट या इसको अपन बोलते हैं ग्राम स्पेसिफिक हीट, ठीक है। और अब अपन उसी तरह पर गैस के लिए अगर अपन बात करते हैं तो अगर आपके पास गैस के एन मोल हो, उसको अगर अपन हीट सप्लाई कर रहे हैं Q, तो इस टाइम पर हीट गिवन जो दी जाती है एन मोल के लिए वो होता है एन सी डेल्टा टी, ठीक है। यहां पर जब मोल्स के लिए बात कर रहे हैं तो ये जो सी है इसको अपन बोलते हैं मोलर स्पेसिफिक हीट। क्वेश्चन में आपको ये बोल रखा है SP and SV denotes the specific heats of unit mass. कहने का मतलब आपको मास के लिए स्पेसिफिक हीट दी हुई है, यानी कि आपको this specific heat, what is what is this, this is gram specific heat. Mass वाली स्पेसिफिक हीट अपने को दे रखी है, ग्राम स्पेसिफिक हीट दे रखी है और अपने को ये रिलेशन पूछा है। तो एक छोटा सा रिलेशन अपन पहले डिराइव करेंगे कि मोलर स्पेसिफिक हीट और ग्राम स्पेसिफिक हीट में क्या रिलेशन होता है। तो यहां पर अगर अपन देखें, देखो क्या हो रहा है, ये यहां पर सेम हीट के लिए अगर बात करूं तो मोल क्या होता है, ये number of moles that is mass upon क्या हो जाएगा तुम्हारे पास मोलर मास, और इधर हो जाएगा तुम्हारे पास सी इंटू क्या हो जाएगा डेल्टा टी, ठीक है। तो इन दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करें कि अगर इस जगह पर एन मोल की जगह पर अपना एम मास होता तो अपने पास अगर अपन दोनों इक्वेशंस को कंपेयर करें तो this is M C upon M, ठीक है। यहां से comparing these two equations, M तो एम और डेल्टा टी तो डेल्टा टी, तो what we are getting the gram specific heat is equals to molar specific heat upon क्या हो जाएगा मोलर मास। या अगर अपन यहां पर ये बात करें तो आपको ये हमेशा ध्यान रखना है that molar specific heat always equals to molar mass into क्या हो जाएगा gram specific heat. C will always be equals to M into S molar specific heat, ये हो जाएगा अपने पास मोलर विशेष ऊष्मा is equals to molar mass या मोलर द्रव्यमान इंटू क्या हो रहेगा ग्राम स्पेसिफिक हीट। क्वेश्चन में आपको एस के बारे में बात कर रखी है। हम एक गैस के लिए जानते हैं that CP minus CV will be equals to क्या होता है आर। तो यहां पर अगर मैं सीपी की बात करूं तो मैं इसको क्या लिख सकता हूं M into SP, CV की बात करूं तो इसमें मैं इसको क्या लिख सकता हूं एम इंटू एसवी, और ये हो जाएगा मेरे पास कितना R. SP minus S V that will be equals to R upon क्या हो जाएगा मेरे पास मोलर मास, और अपने पास गैस जो दी हुई है नाइट्रोजन है जिसका मोलर मास 28 है, तो आपके पास S P minus S V will be equals to R upon कितना हो जाएगा ये 28।
एक बढ़िया क्वेश्चन, एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। तो आपको ये रिलेशन हमेशा ध्यान रखना है कि ग्राम स्पेसिफिक हीट और मोलर स्पेसिफिक हीट में क्या रिलेशन होता है। Molar specific heat is equal to molar mass into क्या रहेगा, ग्राम स्पेसिफिक हीट, ठीक है, या मोलर विशेष ऊष्मा बराबर क्या रहेगा, मोलर द्रव्यमान इंटू ग्राम विशेष ऊष्मा, और अपना आंसर बन जाएगा S P minus S V will be equal to R upon twenty eight. S P minus S V that will be equal to R upon twenty eight. Then चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर 35 पर। क्वेश्चन नंबर 35 क्या बोल रहा है ये? Three rods each of mass m and length L are joined to form a equilateral triangle shown in figure. What is the moment of inertia about axis and axis passing through the center of mass of the system and perpendicular to the plane? Okay. चित्रानुसार एक m द्रव्यमान तथा L लंबाई की तीन छड़ों को एक समबाहु त्रिभुज के रूप में जोड़ा जाता है। इस तंत्र के द्रव्यमान केंद्र से गुजरने वाले तथा तल के लंबवत अक्ष के सापेक्ष जड़त्व गुण क्या रहेगा? ठीक है, कहने का मतलब आपके पास अभी ये तीन रॉड्स हैं और इस एक्सिस के अबाउट अपने को मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या करना है, कैलकुलेट करना है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अपन जानते हैं कि एक रॉड जो होती है उस रॉड के लिए सेंटर ऑफ मास से पास होने वाली एक्सिस जो होती है आई सी, उसके बाद मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना होता है, एम एल स्क्वायर अपॉन अपना क्या रहेगा, 12। बात करते हैं इन दोनों के बीच में डिस्टेंस की, this distance. ठीक है, तो ये x की वैल्यू अगर अपने को चाहिए तो x यहां से अगर अपन देखें तो ये डिस्टेंस अगर अपन देखें तो यहां पर this is, मैं कैलकुलेट करना बता रहा हूं, x की वैसी वैल्यू आप याद भी रख सकते हैं। ये जो रहेगा ये कितना रहेगा, लेंथ L है तो ये कितना हो जाएगा, basically this will be A by two. ठीक है, ये थीटा इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो ये थीटा कितना रहेगा, 30 रहेगा। तो अपने पास जो डायग्राम बन गया है वो इस तरह से बन गया है, ये अपने पास डिस्टेंस x है, ये एंगल 30 है और ये ए बाई टू या एल बाई टू हो जाएगा। क्या पॉइंट समझ में आ रहा है? ठीक है, अब यहाँ पर लगा देते हैं टेन थर्टी परपेंडिकुलर अपॉन क्या हो जाएगा, बेस। तो x अपॉन ये हो जाएगा मेरे पास कितना, a by two, that will be equal to ten, क्या लग जाएगा अपना, that is 30। ठीक है, और x की वैल्यू हो जाएगी हमारे पास कितनी, a by two tan thirty, tan thirty is one by tan thirty one by root three. तो अपने पास x जो बनेगा वो हमेशा बनेगा L या a upon two root three, two root three, two root three. X will be equal to L upon two root three. ये डिस्टेंस आपको सीधी याद रखनी है। ठीक है, तो अगर अपन को यहाँ पर अपन बोले कि किस तरह से अपन इसको सॉल्व करेंगे तो इसके अबाउट अपने को मोमेंट ऑफ इनर्शिया पता है और ये डिस्टेंस अपने पास x हो गई है, तो एक रॉड के लिए moment of inertia IC parallel axis theorem apply करते हैं। पैरेलल एक्सिस थ्योरम क्या बोलता है, इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो कितना है एम एल स्क्वायर अपॉन अपने पास क्या हो जाएगा 12 प्लस एम इंटू क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर। एक्स स्क्वायर में एक्स की वैल्यू कितनी आ गई है तुम्हारे पास, that is L upon ये बन गया तुम्हारा टू रूट थ्री का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर। क्या पॉइंट समझ में आ रहा है? ये अपने पास एक रॉड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया और आई टोटल की बात करें तो ऐसी कितनी रॉड है अपने पास, ऐसी तीन रॉड है, तो अपने पास टोटल मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना हो जाएगा 3। चलो इधर चल रहा है अपने पास I that is 3 times of, एक चल रहा है तुम्हारे पास M L square upon twelve plus एक चल रहा है हमारे पास M L square, M L square upon ये 4 इंटू ये हो जाएगा 3, तो ये भी कितना हो जाएगा 12। ठीक है, इसको अगर अपन आगे सोल्व करें तो M L square upon twelve plus M L square upon twelve, two M L square upon twelve, यानी कि ये हो जाएगा मेरे पास कितना 3 into M L square upon ये कितना बन जाएगा 6, M L square upon twelve plus M L square upon twelve, two M L square upon twelve. ठीक है, 2 से 12 कैंसिल तो हमारे पास कितना बन जाएगा 6, और 3 से 6 कैंसिल होगा तो अपने पास कितना बन जाएगा 2। तो आपके पास सिस्टम का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया बनेगा, इस कंप्लीट सिस्टम का moment of inertia that will be equal to M L square upon कितना बनेगा 2। जहां पर ये वाली कैलकुलेशन तो अपने को मैथ्स के अकॉर्डिंग ये वाला रिलेशन तो अपने को पहले से याद रखना है, अपन समझ में आ रहा है, और नहीं भी तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, इसको अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो this will be M L square upon 2। तो आंसर क्वेश्चन नंबर 35 का, 35 का आंसर रहेगा आंसर नंबर 2। ठीक है, moment of inertia of this system will be M L square upon 2। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 36 पर। तो क्वेश्चन नंबर 36, क्वेश्चन नंबर 36 से हमारा सेक्शन बी शुरू होता है। कहने का मतलब अब इस सेक्शन में हमारे पास 15 क्वेश्चंस रहेंगे और उन 15 क्वेश्चंस में से आपको 10 क्वेश्चन अटेंड करने हैं। ठीक है, तो दिखने में ही आपको कंफर्टेबल लगता है कि 15 में से 10 क्वेश्चन अटेंड करने हैं, बट, अ, ये कभी-कभी ये जो कंफर्ट है ये दिक्कत दिखे चला जाता है, क्योंकि उसके लिए आपको 15 ही क्वेश्चन पढ़ने पड़ेंगे और उसमें से सेलेक्ट करने के अपने को 10 क्वेश्चन कौन से, कौन से अटेम्प्ट करने हैं, तो उसमें टाइम आपको लगेगा। ठीक है, तो अपन चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 36 के लिए, और 36 में यहाँ पर अब अपने को अब हम सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन करेंगे। आपको कोई 10 क्वेश्चन आप लोगों ने अटेंड किए होंगे और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इसमें अच्छा परफॉर्म किया है। चलो question number 36, if R is the maximum horizontal range of particle then the greatest height attained by it is. Okay, किसी कण का अधिकतम क्षैतिज परास आर है तो इसके द्वारा प्राप्त की गई अधिकतम ऊंचाई होगी। ठीक है, तो अपन प्रोजेक्टाइल के लिए क्या जानते हैं, प्रोजेक्टाइल ये होता है हमारे पास R tan theta that is equals to क्या होता है 4h। For a projectile relation between range and height. ठीक है, आपको ये बोला हुआ है the maximum horizontal range, maximum horizontal range कब होती है, जब थीटा कितना होना, होता है अपना 45 डिग्री। थीटा 45 डिग्री रहेगा तो अपने पास आर tan 45 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1, that is equals to 4h, और इसके अकॉर्डिंग h की अगर अपन बात करें तो कितना हो जाएगा आर बाई 4। ये रिलेशन आपको याद रखना है, r tan theta is equals to 4h, relation between height and range of the projectile. तो h will be equals to r by 4। Question number 36 का आंसर बन जाएगा हमारा 4, this will be r by 4। ठीक है, तो सिंपल क्वेश्चन है और चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 37 पर। क्वेश्चन नंबर 36 का आंसर हो जाएगा 4, which is r by 4।
थर्टी सेवन, थर्टी सेवन ये बन रहा है। In this AC sub circuit given in this diagram, the resistance is R point two ohm. At a certain instance VA minus VB is 0.5 volt, I is 0.5 ampere and rate of increasing current delta I upon delta T is 8 ampere per second. Then value of inductance will be. इस चित्र में प्रत्यावर्ती परिपथ का भाग दर्शाया गया है जिसमें अपने को R का मान इतना दे रखा है, एक निश्चित समय पर अपने को ये दिया है कि VA minus VB की वैल्यू कितनी है, 0.5 वोल्ट है। यहाँ पर I की वैल्यू अपने पास 0.5 एम्पियर है और current increasing, rate of current increase कितना अपने पास 8 एम्पियर पर सेकंड है। ठीक है, तो अपने को ये बताना है कि ये जो प्रेरकत्व है इसका मान क्या रहेगा। तो चलते हैं, करंट अभी इंक्रीज हो रही है, ये रही अपने पास करंट, इधर से केवीएल अप्लाई करेंगे, केवीएल अपने पास क्या रहेगा, यहाँ पर पोटेंशियल अगर मेरे पास VA है, इधर पोटेंशियल मेरे पास क्या है VB है, तो केवीएल क्या बोलता है, एक if current is increasing inductor will oppose it. तो करंट उधर से इंक्रीज हो रही है तो इंडक्टर उसको क्या करेगा, अपोज करेगा। कहने का मतलब इंडक्टर की वजह से या इंडक्टर में जो ईएमएफ इंड्यूस होगा वो इस तरह से करंट फ्लो करवाएगा, या जो एक्सटर्नल करंट है उसके अपोजिट डायरेक्शन में इंडक्टर की वजह से करंट प्रोड्यूस होगी। तो इंडक्टर, इंडक्टर की पोलरिटीज की बात करें तो आप हमेशा ये ध्यान रखें, ये छोटा सा अलग डिस्कशन वापस अपन बात करते हैं कि करंट हमारे पास अगर इंक्रीज हो रही है तो इंडक्टर इसका अपोज करेगा, तो इंडक्टर की वजह से या इंडक्टर में जो ईएमएफ इंड्यूस होगा उसकी पोलरिटी ऐसी रहेगी कि ये इस करंट को क्या करे, अपोज करे। कहने का मतलब इस इंडक्टर की वजह से करंट जो फ्लो हो वो अपोजिट डायरेक्शन में हो तो ये इसको क्या कर देगा, अपोज करेगा। अगर उसी केस में अगर अपने पास कंडीशन ये है कि this current, this current is less से डिक्रीजिंग, तो ये इंडक्टर इसके डिक्रीज होने का भी अपोज करेगा, तो ये इंडक्टर इस करंट को क्या करेगा, सपोर्ट करेगा, तो इसमें पोलरिटी जो डेवलप हो जाएगी वो इस तरह से डेवलप हो जाएगी। ठीक है, तो अभी अपने को इंक्रीजिंग करंट दे रखा है, यहां से चलते हैं VA और करंट is increasing, inductor में पोलरिटी प्लस माइनस ऐसा रहेगा, रेजिस्टेंस में करंट इनपुट है तो ये रहेगा प्लस माइनस ऐसे रहेगा, और VA minus VB, KVL VA minus VB that will be equals to, उधर से आ रहे हैं इंडक्टर, इंडक्टर में जो ईएमएफ इंड्यूस होता है E, उसकी वैल्यू क्या रहती है L D I upon D T, और जिसकी पोलरिटी अपन ने पहले ही मेंशन कर दी है। तो यहां से एंटर करेंगे तो पहला plus this will be L क्या हो जाएगा डी आई अपॉन क्या हो जाएगा डी टी, पॉइंट नंबर वन। इधर से दूसरा प्लस और it will be I into क्या हो जाएगा आर। क्या बात समझ में आ रही है? तो अपने को क्वेश्चन में V A minus V B की वैल्यू कितनी दे रखी है, that is 0.5, that is equal to inductor, inductor की वैल्यू अपने को क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है। D I upon D I upon D T की वैल्यू कितनी दे रखी है 8, प्लस आई की वैल्यू कितनी दे रखी है that is 0.5, और रेजिस्टेंस की वैल्यू कितनी दे रखी है that is zero point zero point two. ठीक है, तो बस ये वन बाई टू हो जाएगा तो पॉइंट वन बन जाएगा, यहां से ये बनेगा पॉइंट वन, पॉइंट वन को उधर लेके जाएंगे तो एट एल की वैल्यू आपके पास कितनी बन जाएगी, ये उधर जाएगा तो जीरो पॉइंट, फाइव में से एक जाएगा तो जीरो पॉइंट फोर, ठीक है। इसको ऐसे लिख देता हूं, दिस इज टेन, चार इंटू दो हो जाए, ये टू हो जाएगा। या अगर अपन यहाँ पर बात करें तो L will be equal to one by two up one by ten, one by two को पॉइंट फाइव और इसको अपन अपन लिखें तो ये बन जाएगा अपने पास कितना, एल की वैल्यू जो बनेगी that is L, this implies that L will be equal to zero point zero five henry, one by twenty zero point zero five, one by two point five और दस का और डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव। तो एक सिंपल क्वेश्चन जिसमें एल की वैल्यू अपने पास कितनी बन जाएगी, zero point zero five henry. Option बन रहा है zero point zero one, two point five, नहीं, ऑप्शन नंबर फोर। तो थर्टी सेवन का आंसर रहेगा अपना आंसर नंबर फोर। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर। एक सिंपल और अच्छा सा कॉन्सेप्ट अपन ने डिस्कस किया, आप ध्यान रखें कि ये, ये सॉल्यूशंस जो है आप लोग को बहुत यूजफुल रहेंगे। देखिए next question number thirty eight. A cyclist riding the bicycle at the speed of fourteen root three meters meter per second takes a turn around circular road of radius हमारे पास क्या है twenty root three uh, without skidding. Uh, given g is equals to nine point eight meter per second square, what is the inclination? What is his inclination from vertical? एक साइकिल सवार बीस रूट तीन मीटर त्रिज्या वाले वर्ताकार सड़क पर चौदह रूट तीन की चाल से बिना फिसले मुड़ती है और तब इसका मुड़ता है और तब इसका ऊर्ध्वाधर से झुकाव क्या होगा। देखिए तो हमारे पास सिचुएशन ये है कि जब अपन किसी सर्कुलर टर्न पर मूव करते हैं तो हम लोग for the small instance of time, for the small part of that arc हम सर्कुलर पाथ पर होते हैं और हम लोग को किसी आर्क पर मूव करने के लिए सर्कुलर मोशन के कॉन्सेप्ट को क्या करना पड़ेगा, सेटिस्फाई करना पड़ेगा। सर्कुलर मोशन का कॉन्सेप्ट क्या है कि there must be a force towards the centre which will provide necessary centripetal force for circular motion. क्या है वर्तीय गति की आवश्यक शर्त कि वहां पर उस गति के दौरान आपके ऊपर एक इस प्रकार से एक बल होना चाहिए, केंद्र की एक बल की ओर एक बल होना चाहिए जो वर्तीय गति के लिए आवश्यक अभिकेंद्रीय बल आपको क्या करेगा, प्रदान करेगा। तो देखते हैं कॉन्सेप्ट ही पूरा डिस्कस करते हैं कि अपने पास ये एक टर्न है, यहां पर अपन डिस्कस कर रहे हैं और एक साइकिल वाला इधर से आ रहा है। तो साइकिल वाला जब इधर से आ रहा है, ये रहा साइकिल वाला, तो जब ये यहां पर टर्न करेगा तो इसका नॉर्मल से या अपन वर्टिकल से थोड़ा सा इसका बेंडिंग होगा। उस बेंडिंग के लिए बात करें कि ये मोशन किस तरह से रहनी है, तो इस पर कौन कौन से फोर्स एक्ट कर रहे हैं। इस जगह पर, इस पर ऊपर की तरफ क्या रहेगा, क्योंकि कांटेक्ट है तो नॉर्मल फोर्स, ठीक है। इसका वेट जो रहेगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में रहेगा, वो हो गया अपने पास mg। तो वर्टिकल डायरेक्शन में बैलेंस के लिए अगर अपन बात करें तो इक्वेशन एक तो बन जाएगी अपने पास n will be equal to क्या हो जाएगा, mg। अब इसका जो सर्कुलर पाथ है, ये रहा इसका सर्कुलर पाथ, ठीक है। इसकी रेडियस अपन ले लेते हैं, इसका सेंटर हो गया ये इधर की तरफ और रेडियस हो गई हमारे पास ये आर।
ठीक है, इस साइकिल वाले की या इस साइकिलिस्ट की स्लाइड करने की जो टेंडेंसी रहेगी वो उधर की तरफ रहेगी। ये किधर स्लाइड करेगा, ये इधर स्लाइड करने की टेंडेंसी रखेगा, उसकी वजह से, या इसकी स्किड करने की टेंडेंसी इधर की तरफ रहेगी, उसकी वजह से इस पर फ्रिक्शन जो है वो इधर की तरफ एक्ट करेगा, and that friction will provide necessary centripetal force for circular motion. क्या पॉइंट समझ में आ रहा है? तो इसकी स्लाइडिंग की टेंडेंसी आउटवर्ड है और आउटवर्ड के रेस्पेक्ट में फ्रिक्शन इसकी स्लाइडिंग का क्या करेगा, अपोज करेगा। तो फ्रिक्शन रहेगा टुवर्ड्स द सेंटर, और फ्रिक्शन क्या होगा, इसकी सर्कुलर मोशन के लिए नेसेसरी सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कराएगा। ठीक है, तो हमारे पास friction will be equals to m, ये हो जाएगा मेरे पास कितना, वी स्क्वायर अपॉन आर। ठीक है, it will provide necessary centripetal force for circular motion. अब इसकी वर्टिकल से बेंडिंग कितनी है उसके लिए बात करें तो इस पर नेट जो रिजल्टेंट कॉन्टेक्ट फोर्स जो एक्ट करेगा, ये रहा अपने पास साइकिल, ये रहा हमारे पास नॉर्मल फोर्स, ठीक है, और इधर अगर अपन बात करते हैं तो ये रहा मेरे पास कौन, फ्रिक्शन। ठीक है, फ्रिक्शन। और इसके रिजल्टेंट की बात करूं तो इस पर रिजल्टेंट हमारे पास, रिजल्टेंट की अगर अपन बात करें तो इस पर रिजल्टेंट बाय पैरेललोग्राम लॉ अगर अपन बात करें तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, इधर ये रहा हमारे पास रिजल्टेंट फोर्स। ठीक है, तो ये गया इधर, चलो तो इसका यहां पर ये जो एंगल बनने वाला है वर्टिकल से angle, let us consider this is theta. तो ये कौन है तुम्हारे पास, नॉर्मल फोर्स, ये कौन है तुम्हारे पास, फ्रिक्शन। और अगर मैं यहां पर बात करना चाहूं तो tan theta will be equals to ये हो जाएगा मेरे पास फ्रिक्शन अपॉन क्या हो जाएगा, एन। या अगर अपन बात करें tan theta will be equals to ये बन जाएगा, फ्रिक्शन कितना है अपने पास, एम वी स्क्वायर अपॉन क्या है, आर अपॉन एन क्या है अपने पास, एम जी। ठीक है, तो एम से एम कैंसिल, और अगर अपन tan theta के लिए बात करें तो tan theta की इक्वेशन बन जाएगी that tan theta will be equals to ये बन जाएगा अपने पास कितना, v square upon r g. ठीक है, तो चलते हैं tan theta आगे कौन कौन है, वी स्क्वायर, we कितना है, इतनी चाल दे रखी है 14√3 अपने को स्पीड दे रखी है, तो 14√3 का हो जाएगा मेरे पास कितना, स्क्वायर, are की वैल्यू कितनी दे रखी है 20√3, तो ये हो जाएगा 20√3 इंटू जी की वैल्यू कितनी दे रखी है 9.8। तो अगर अपन tan theta को सॉल्व करें तो tan theta 14 square that is 196 into root three का स्क्वायर 3 अपॉन ये बन जाएगा मेरे पास 20 रूट थ्री और ये है अपने पास कितना 9.8, 9.8 से ये 19.6, तो ये कटेगा मेरे पास कितना दो बार, तो इफेक्टिवली इसका जो रिजल्ट बनेगा this will be 20। ठीक है भाई, 9.8 दे रखा है और 19.6 ऊपर बन रहा है, तो we can see that this will be cancelled by 20 times. वापस ये 20 से ये अपना 20 क्या हो गया कैंसिल, रूट थ्री से 3 ये कैंसिल होगा तो यहाँ पर कितना बनेगा रूट थ्री। तो इफेक्टिवली हमारे पास tan theta की वैल्यू बन रही है that is root three, यानी कि थीटा की वैल्यू कितनी बन जाएगी अपने पास 60 डिग्री। तो ये अपना कॉन्सेप्ट रहेगा कि भी भी आप किसी एक सर्कुलर पाथ पर मूव करते हैं तो आपका नॉर्मल से बेंडिंग एंगल जो रहेगा that will be tan theta that is equal to v square upon r g. या इसको अपन इस तरह से भी याद रख सकते हैं, वैसे अपन इसको सीधा फॉर्मूला अगर अपने को याद हो तो v square will always be equal to r g tan theta for Bending on circular path. ठीक है, तो यहाँ से अपने पास थीटा अपन कैलकुलेट कर सकते हैं। तो एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पूरा कॉन्सेप्ट अपन ने डिस्कस किया। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 39 पर। Question number 39, question number 39, two particles A and B initially at rest move towards each other under the mutual force of attraction. Okay, fine. At the instance when the speed of A is V, the speed of B is 2v. The speed of center of mass of the system will be. A व B दो कण जो कि प्रारंभ में विरामावस्था में है, पारस्परिक आकर्षण बल के कारण एक दूसरे की ओर गति करते हैं। उस क्षण पर जब A की चाल V तथा B की चाल क्या हो, 2v हो, निकाय के द्रव्यमान केंद्र की चाल क्या होगी। ठीक है, एक कॉन्सेप्ट, निकाय या एक सिस्टम का सेंटर ऑफ मास तब डिस्टर्ब होता है जब उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई हो। If there is no external force on the system, center of mass of the system will not be display, displaced. ठीक है, तो यहाँ पर अगर अपन देखें बेसिकली <clears throat> ये A है और ये B है और ये दोनों म्यूचुअल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन में मूव कर रहे हैं। ये दोनों म्यूचुअल फोर्स का मतलब ये इस पर जैसे ग्रेविटेशन फोर्स की बात करते हैं, ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है और ये इसको अट्रैक्ट कर रहा है, दोनों ही म्यूचुअल फोर्स पर म्यूचुअल ग्रेविटेशन फोर्स में मूव कर रहे हैं, जिसकी वजह से इसने बोला कि किसी टाइम पर A जो है V से चल रहा है, किसी टाइम पर A जो है वो V से चल रहा है और B जो है वो कितने से चल रहा है, 2v से चल रहा है। तो आपको ये पूछा हुआ है कि इस सिस्टम के सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी क्या होगी। ठीक है, centre of mass does not move और does not displace in presence of internal forces. Centre of mass हमेशा केवल तब मूव करता है जब अपने पास किसी सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई हो, और इस सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स तो कोई अप्लाई नहीं हो रहा है, इंटरनल फोर्सेस की वजह से इस सिस्टम का सेंटर ऑफ मास कभी भी डिस्प्लेस नहीं होगा। सेंटर ऑफ मास यहां है तो सेंटर ऑफ मास उसी जगह पर बना रहेगा, velocity of the centre of mass will become zero. ठीक है, because they are moving in their mutual gravitation force, और इस सिस्टम पर एक्सटर्नल फोर्स कहीं भी अप्लाई नहीं हो रहा है, तो ये म्यूचुअल ग्रेविटेशन फोर्स जो है वो इस सिस्टम का इंटरनल फोर्स है। ये जो पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण या पारस्परिक आकर्षण बल जो है वो इन दोनों का आंतरिक, इस निकाय का आंतरिक बल है। ठीक है, तो और आंतरिक बलों के प्रभाव में निकाय का द्रव्यमान केंद्र कभी भी विस्थापित नहीं होगा। तो अपने पास वेलोसिटी कितनी बनेगी, जीरो। एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट 39 का आंसर रहेगा what will be the speed of centre of mass, that is zero. चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 40 पर। Question number 40, a bullet of mass m, sorry mass A and velocity b is fired to a large block of wood of mass C at rest. The final velocity of the composite system will be. एक A द्रव्यमान की गोली B वेग से चलती हुई C द्रव्यमान के बड़े स्थिर लकड़ी के गुटके में दागी जागी जाती है, संयुक्त निकाय का अंतिम वेग क्या होगा। ठीक है, तो हमारे पास जो जो दे रखा है मास के लिए बात करें तो ये हो गई अपने पास बुलेट, इस बुलेट का मास कितना है ए, चल कितनी से रही ये वेलोसिटी, वेलोसिटी इसकी कितनी हो गई बी। ठीक है, ये रहा अपने पास ब्लॉक और इस ब्लॉक का मास कितना दे दिया तुम लोग को, मास दे दिया इसका सी। ठीक है, जब कॉलिजन होगी तो कॉलिजन होने के बाद सिस्टम की कंडीशन ये हो जाएगी कि अपने पास अब ये बुलेट इसी में है, ठीक है, ये रही अपनी बुलेट। अब इस कंपोजिट सिस्टम का मास, इसका मास ए, इसका मास सी, तो इस कंपोजिट सिस्टम का मास हो जाएगा ए प्लस सी। ये बस थोड़ी सी ध्यान रखने की बात है। और इसकी वेलोसिटी लेट से क्या हो जाती है v। Applying momentum conservation of the system, तो ये हो जाएगा तुम्हारे पास इनिशियल मोमेंटम कितना हो गया ए बी प्लस इसका momentum zero, that is equals to, इसके लिए बात करें तो ये हो गया तुम्हारा ए प्लस सी इंटू इसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी वी। तो यहाँ पर अगर अपन वी की बात करें तो ये बन जाएगा अपने पास कितना ए बी अपॉन कितना हो जाएगा A plus C, A B upon A plus C. Velocity of the composite system AB upon A plus C. Option number 3, 40 का आंसर आएगा अपना 3, that the velocity of the composite system will become AB upon A plus C. Okay, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 41 पर। क्वेश्चन नंबर 41 क्या बोलता है, considering infinite number of identical masses m at distance r, 2r, 4r, 8r and so on from a reference point O, the gravitation field intensity at O will be. एक जैसे m द्रव्यमान एक आ, के अनंत कण एक निर्दिष्ट बिंदु O से r, 2r, 4r, 8r आदि दूरियों पर है, बिंदु O पर गुरुत्वीय क्षेत्र की तीव्रता होगी। ठीक है, तो चलते हैं क्या बोल रखा है अपने को, ये अपन कंसिडर कर लेते हैं। ये रहा अपने पास कौन है O, जहां पर ग्रेविटेशन फील्ड इंटेंसिटी अपने को कैलकुलेट करनी है। यहां से एक डिस्टेंस r, ठीक है, तो ये हो गया r, इस पर रखा हुआ है एक m, यहां पर एक और m रखा हुआ है, डिस्टेंस अपने पास कितनी हो गई 2r, यहां पर एक और m रखा हुआ है, डिस्टेंस कितनी हो गई हमारे पास, ये नहीं, यहां m नहीं है, अब अपने पास 4r पर है, ये नहीं है, okay this is 4r, इस पर भी क्या रखा हुआ है m, और इन सब मासेस की वजह से ऐसे इनफाइनाइट मासेस यहाँ पर रखे हुए हैं और इनकी वजह से अपने को इस जगह पर ग्रेविटेशन फील्ड इंटेंसिटी कैलकुलेट करनी है। ग्रेविटेशन फील्ड इंटेंसिटी अट्रैक्शन, और इधर की तरफ सबकी वजह से सारे मासेस इधर हैं, सबकी वजह से ग्रेविटेशन फील्ड इंटेंसिटी की डायरेक्शन जो रहेगी that will be same and that will be towards the centre of the circle. ठीक है, तो यहां पर अगर अपन नेट ग्रेविटेशन फील्ड इंटेंसिटी की बात करें तो ये बनेगा मेरे पास कितना, this is पहले वाले मास की वजह से जीएम अपॉन क्या हो जाएगा आर स्क्वायर, प्लस दूसरे वाले मास की वजह से बात करूं तो ये बन जाएगा मेरे पास जी एम अपॉन ये बन जाएगा टू are का क्या हो जाएगा स्क्वायर। ठीक है, नेक्स्ट अपने पास अगला जो बनेगा that is G M upon ये क्या बन जाएगा मेरे पास फोर are का क्या हो जाएगा whole square plus up to ये कहां तक जाएगा इनफाइनाइट। ठीक है, तो नेट फील्ड इंटेंसिटी की बात करना है तो यहां पर आपके पास एक इनफाइनाइट टर्म की जीपी बनने वाली है। जीपी बनेगी तो जीपी, यहां से मैं क्या कर लेता हूं G M upon R square तो ले लेता हूं कॉमन। ठीक है, तो इधर क्या बन जाएगा वन, प्लस यह बन जाएगा कितना वन बाई फोर प्लस ये बन जाएगा वन बाई फोर का स्क्वायर जो बन जाएगा अपने पास one by sixteen plus one by eight का स्क्वायर जो बन जाएगा वन अपॉन अपने पास कितना बन जाएगा सिक्सटी फोर प्लस अप टू जाएगा मामला इनफाइनाइट। इनफाइनाइट टर्म की GP, important concept. Infinite term GP का जो सम होता है वो होता है A upon one minus R. A upon one minus R का मतलब A is first term and R is called common ratio. तो ई जो बन जाएगा वो मेरे पास बन जाएगा this is G M upon रहेगा मेरे पास आर स्क्वायर ए कितना है वन अपॉन वन माइनस ये हो जाएगा one by four. A upon one minus common ratio, एक से दूसरी टर्म में कितना मल्टीप्लिकेशन हो रहा है that is one by four, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी थ्री बाई फोर, और इसको इन्वर्ट करके लिखेंगे तो कितना हो जाएगा फोर बाई थ्री। तो फोर बाई थ्री ये बन जाएगा जी एम अपॉन क्या हो जाएगा अपने पास R square. The field intensity at O will be equals to four by three G M upon क्या हो जाएगा आर स्क्वायर। फोर्टी वन का आंसर रहेगा four, four by three G M upon क्या हो जाएगा आर स्क्वायर। ठीक है, फोर्टी वन क्वेश्चन एक बढ़िया question, infinite term GP important concept, और ये इसका सम कितना रहेगा A upon one minus R. ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू पर। Question number forty two, in the figure the velocity of fluid V three will be. Okay, चित्र में द्रव का वेग we three होगा। एक सिस्टमेटिक पाइप आपको दिया हुआ है और अपने को ये बताना है कि इसमें जो लिक्विड फ्लो हो रहा है, जो we three velocity है वो क्या रहेगी। पाइप के लिए एक बेसिक कॉन्सेप्ट हम हमेशा ध्यान रखेंगे कि rate of volume flow, rate of volume flow का मतलब ये रहेगा, जैसे एक तरह से करंट होती है उसी तरह से मामला रहेगा, that rate of volume flow to the pipe will be maintained constant. ठीक है, कहने का मतलब यहां से जितना वॉल्यूम एंटर कर रहा है उतना ही वॉल्यूम यहां से क्या होगा, लीव करेगा। या इसको अपन बोल सकते हैं कि अगर डेंसिटी सेम है, अगर लिक्विड की डेंसिटी सेम मेंटेन्ड है, तो इधर से जितना मास एंटर कर रहा है उधर से उतना मास एग्जिट करेगा, डेंसिटी डेंसिटी कैंसिल, तो बच जाएगा कौन, वॉल्यूम। तो इधर से जितना वॉल्यूम एंटर कर रहा है उतना ही वॉल्यूम उधर की तरफ एग्जिट करेगा। और अपन ये बोल सकते हैं कि that rate of volume flow through the fluid will be constant. कहने का मतलब अगर let's say यहां से आ, कुछ वॉल्यूम एंटर कर रहा है we one, तो यहां से कुछ वॉल्यूम लीव कर रहा है we to, और यहां से कुछ वॉल्यूम लीव कर रहा है, वॉल्यूम बोल रहा हूं मैं यहां पर अभी, ये we three, we three ये वेलोसिटी है, ठीक है, तो we three पर तो अभी थोड़ी देर में आएंगे। This is let's say volume, velocity, volume को अपन अभी स्मॉल we से लिख रहे हैं, वॉल्यूम is small we, और वेलोसिटी को अपन ये इसको अपन कैपिटल वी से लिख देंगे, ठीक है, जो we three इसने कैपिटल लिख रखा है, ठीक है। आगे तो अब यहां से वॉल्यूम की अगर अपन बात करें तो इस, इधर से जितना वॉल्यूम एंटर करेगा उतना वॉल्यूम यहां पर एग्जिट करेगा, और rate of volume flow through the pipe will be constant. Volume flow, rate of volume flow d V upon d T. और वॉल्यूम क्या होता है, That is effectively मैं बोल सकता हूं यहाँ पर d by d t that is volume. यहाँ पर अगर मैं इस पाइप का क्रॉस सेक्शन एरिया कंसिडर करूं तो ये होगा हमारे पास ए इंटू कितना हो जाएगा, एरिया इंटू लेंथ इफेक्टिवली, ठीक है। और यहाँ पर मैं बोल सकता हूं कि ये क्या रहेगा मेरे पास, एरिया तो कांस्टेंट है और d L upon d T क्या हो जाएगा, वेलोसिटी हो जाएगी। या इसको अगर अपन लिखें एरिया इंटू अब velo d L upon d T क्या हो जाएगा, वेलोसिटी हो जाएगा, ठीक है। तो हमेशा हम, हम पाइप के लिए अगर एक चीज देखें तो यहाँ से rate of volume flow constant है, तो इसको अगर मैं अरेंज करूं तो आपके पास क्या रहेगा, डी वी वन अपॉन क्या रहेगा D T, that will be equals to, उधर से बन जाएगा तुम्हारे पास इधर वाला volume that is D V two upon क्या हो जाएगा डी टी, प्लस इधर ये हो जाएगा हमारे पास डी वी थ्री अपॉन क्या रहेगा D T. The volume entering to the pipe will be equals to volume leaving the pipe, ठीक है। और यहां से अगर अपन ये बोले तो इसको क्या लिख सकता हूं, रेट ऑफ वॉल्यूम फ्लो क्या होता है, एरिया इंटू वेलोसिटी। तो ये हो जाएगा मेरे पास A one V one that will be equals to, ये हो जाएगा मेरे पास A two V two plus क्या हो जाएगा ये A three, A three V three. तो जितना वॉल्यूम उधर से एंटर कर रहा है उतना ही वॉल्यूम यहाँ से एग्जिट करेगा और हमारे पास एक इंपॉर्टेंट रिलेशन यहाँ पर बन जाएगा A one V one that will be equals to A two V two plus A three, A three V three. आप इसको सीधा भी अप्लाई कर सकते हैं, ये कॉन्सेप्ट अपन ने देखा। इधर ए वन इसकी बात करते हैं तो इसका एरिया कितना है, that is 0.2, इधर वेलोसिटी कितनी है अपने पास 4, that is equals to, इधर अगर अपन बात करें तो ये कितना है 0.2 इंटू वेलोसिटी कितनी है अपने पास 2, प्लस इधर की बात करें तो इधर अपने पास कितना है एरिया that is 0.4 और we three की वैल्यू अपने को पता करनी है। तो ये चार दूनी आठ, 0.8, this will be zero point what four, plus ये हो जाएगा 0.4 इंटू हो जाएगा वी थ्री. तो अगर अपन देखें इसको उधर शिफ्ट करूं तो this is 0.4 that is equals to 0.4 into V three, तो हमारे पास वी थ्री की वैल्यू बन जाएगी that is equals to 1, ठीक है। तो V three will be equals to speed V three और velocity of the fluid V three will be equals to 1 metre per second. एक बढ़िया क्वेश्चन, एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 43 पर। क्वेश्चन नंबर 43 क्या बोलता है, AB is the resistanceless conducting rod which forms uh, a diameter of conducting ring of radius r rotating with the angular velocity omega in a uniform magnetic field B as shown in figure. Okay. The resistors R1 and R2 do not rotate, then the current through resistor R1 is. AB एक चालक छड़ है जो प्रतिरोध V in है, एक चालक रिंग जिसकी त्रिज्या R है का व्यास बनाती है, को चित्रानुसार एक समान चुंबकीय क्षेत्र में ओमेगा कोणीय चाल से घुमाया जाता है। प्रतिरोध R1 तथा R2 घूर्णन नहीं करते हैं, तो प्रतिरोध R1 से प्रवाहित धारा क्या होगी? एक तो सबसे पहले देखिए ये एक रिंग है, ये एक रिंग है और कंडक्टिंग रिंग है एक तरह से, और ये ए बी कंडक्टिंग रॉड है, तो ये रिंग है तो ये ए टर्मिनल और ये बी टर्मिनल आपके दोनों क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे, ठीक है। तो इफेक्टिवली यहाँ पर अगर अपन देखें तो इस सेंट्रल पॉइंट को मैं कंसिडर कर लेता हूं वो दिखने में ये सर्किट आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा है बट ये एकदम सिंपल मामला है।
अपन ईएमआई कॉन्सेप्ट से ये जानते हैं कि अगर अपने पास एक रॉड जो है जिसकी लेंथ एल हो और ये एक मैग्नेटिक फील्ड में रोटेट हो रही हो, मैग्नेटिक फील्ड में रोटेशन, लेट्स से रोटेशन इसका यहाँ पर इस पॉइंट के अबाउट रोटेशन ऐसे हो रहा है, तो इसका कोई एलिमेंट जो रहेगा उस पर उसकी वेलोसिटी किधर रहेगी, इधर की तरफ, और v cross B की डायरेक्शन में इसका पॉजिटिव टर्मिनल बनेगा, ये पॉजिटिव टर्मिनल, ये हो गया अपना O। और इसमें जो ईएमएफ इंड्यूस होता है वो ईएमएफ कितना रहता है किसी रॉड के रोटेशन में, one by two B omega कितना हो जाएगा, एल स्क्वायर। तो यहां पर अगर अपन बात करें तो O से A के बीच में डिस्टेंस कितनी है अपनी, R, ठीक है। O से B के बीच में डिस्टेंस कितनी है, R, पर ये रिंग है तो ये A और B point दोनों सेम है, ठीक है। तो A और B दोनों पॉइंट सेम है और रोटेशन की अगर अपन बात करें तो इसका रोटेशन ऐसे है, ऐसे रोटेशन है तो A terminal जो रहेगा तुम्हारा क्या बनेगा, पॉजिटिव, और B ये O terminal जो बनेगा वो क्या बनेगा, नेगेटिव। वापस इधर वाली रॉड की बात करते हैं, इधर वाले रॉड पर जो एलिमेंट बनेगा उसका वेलोसिटी वेक्टर इधर की तरफ रहेगा, तो V cross B इस पर अप्लाई करते हैं तो B terminal रहेगा अपना कौन, पॉजिटिव, और O terminal जो रहेगा वो नेगेटिव रहेगा, ठीक है। तो इफेक्टिवली अब ये सारे जो कंपोनेंट्स अपने बन रहे हैं उनके लिए अपन बात करते हैं। ये जो रोड रॉड है AO, AO में ईएमएफ इंड्यूस होगा जिसकी वैल्यू लेस से मेरे पास कितनी है, E है। तो अगर मेरे को E लिखना है, A higher potential O lower potential, E A O जो रहेगा वो कितना हो जाएगा, one by two B omega L square, या L की जगह पर मैं लिख देता हूं इसको कितना रहेगा, ये मेरे पास आर स्क्वायर, ठीक है, ये बन जाएगा अपना आर स्क्वायर. उसी तरह से यहां पर B पॉजिटिव O नेगेटिव, या E B O को मैं बोल देता हूं बी ओ, ये कितना बन जाएगा one by two B omega, और दोनों इसकी भी रेडियस कितनी है या इसकी भी लेंथ कितनी है, आर है, तो ये कितना आर स्क्वायर. ए और बी दोनों सेम है, तो कहने का मतलब ये दोनों बैटरी जो है इफेक्टिवली क्या आ चुकी है, पैरेलल में आ चुकी है। कहने का मतलब मैं ये लिखता पहली वाली बैटरी जो रही रहेगी, लेट्स से ये अपना पॉइंट हो गया ओ, ठीक है, पहली वाली बैटरी जिसकी वैल्यू ये ई ए ओ है, और दूसरी वाली बैटरी जो है अपने पास कौन, this is E B O, पर ए और बी तो कनेक्टेड है, तो ए और बी तो कनेक्टेड है, तो ये तुम्हारा ए और ये तुम्हारा बी, ये दोनों तो बैटरीज किसमें आ गई है, पैरेलल में आ गई है। अब बात करते हैं आगे, तो इफेक्टिवली ए और बी जब सेम है तो ये वाली लाइन जो है ए बी लाइन अपन इसको बोल देते हैं। अब R1 जो है वो कहां से कहां तक कनेक्टेड है, R1 जो है वो ए बी वाले टर्मिनल से ओ के बीच में कनेक्टेड है, ए बी वाले टर्मिनल से ओ के बीच में ये रहा तुम्हारा कौन, R1, और R2 जो है वो भी ए बी वाली लाइन या रिंग के आउटर पार्ट से सेंटर पे, सेंटर की तरफ कनेक्टेड है, तो ये तुम्हारा कौन हो जाएगा, R2 हो जाएगा।
अब यहाँ पर दो अलग-अलग बैटरीज, दो सेम ईएमएफ की बैटरीज जब पैरेलल में होती हैं तो उनका इक्विवेलेंट जो होता है वो ई ही होता है, ठीक है। If two batteries of same EMF are in parallel तो उनका रिजल्टेंट जो बनेगा वो ई ही बनेगा, यानी कि मैं इस, इन दोनों को इक्विवेलेंट कितना लिख सकता हूं, ई ए ओ ही लिख सकता हूं। ये पैरेलल बैटरीज का कॉन्सेप्ट है कि अगर अपने पास एक ई ई वोल्ट की ईएमएफ की बैटरी और एक दूसरी ई ईएमएफ की battery, these two are in parallel, ठीक है, तो इन दोनों का जो इक्विवेलेंट सिस्टम बनना है वो सीधा सीधा अपन क्या बना सकते हैं, इनका रिजल्टेंट ईएमएफ जो रहेगा दोनों टर्मिनल्स के बीच में पोटेंशियल तो वही मिलना है, ये 5 वोल्ट है, ये 5 वोल्ट है, तो इन दोनों टर्मिनल के बीच में वोल्टेज कितना मिलेगा, 5 वोल्ट ही मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो जाएगा ई ए ओ और इधर बन जाएगा तुम्हारा कौन है ये आर वन और इधर बन जाएगा तुम्हारे पास कौन है ये are to. तो इफेक्टिवली are one के अक्रॉस जो वोल्टेज आ रहा है वो कितना आ रहा है, ई ए ओ आ रहा है। और आर वन में फ्लो होने वाली करंट की अगर अपन बात करें तो आर वन में फ्लो होने वाली करंट जो रहेगी that current I that is equals to R one पर पोटेंशियल कितना है ई ए ओ अपॉन कितना हो जाएगा R one, E A O upon क्या हो जाएगा आर वन। भाई इसके पैरेलल में ये वोल्टेज लगा हुआ है तो इसकी वजह से इसमें आने वाली करंट, करंट क्या होती है we upon are, तो इस पर वी कितना है that is E ए ओ, इसकी वैल्यू कितनी है अपने पास one by two B omega, ये हो जाएगा आर स्क्वायर अपॉन क्या हो जाएगा आर वन। तो रिजल्ट बनेगा B omega R square upon two R one. एक सिंपल कॉन्सेप्ट, पैरेलल बैटरीज है और सेम ईएमएफ की बैटरी जब पैरेलल में होती है तो उनका इक्विवेलेंट जो बनता है वो सेम ई ही बनेगा। तो हमारा रिजल्ट बन जाएगा B omega R square upon two R one, जबकि one by two B omega R square दोनों रॉड्स में होने वाला इंड्यूस ईएमएफ है, पर दोनों रॉड्स क्या है एक दूसरे के पैरेलल है, तो रिजल्टेंट कितना बनेगा ई ही बनेगा। और आर वन क्या हो गया तुम्हारे पास रेजिस्टेंस, तो इसमें फ्लो होने वाली current B omega R square upon two R one. ठीक है, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 44 पर। Question number 44, From the graph between the spring restoring force F and displacement X, the value of spring constant will be. Okay, spring प्रत्यानयन बल F तथा विस्थापन X के मध्य खींचे गए लेखा चित्र से स्प्रिंग नियतांक का मान होगा। अपन क्या जानते हैं, F स्प्रिंग रिस्टोरिंग फोर्स क्या होता है, माइनस के एक्स रहता है, ठीक है। F is equal to minus K X, जहां पर K क्या हो जाएगा स्प्रिंग नियतांक या स्प्रिंग कांस्टेंट क्या हो जाएगा K हो जाएगा। यहां पर इन दोनों के बीच में ग्राफ बन रहा है, ये एक स्ट्रेट लाइन है और इस स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन बनाए तो इसका एक तरह से ये वाला एंगल जो है वो कितना हो जाएगा हमारे पास 30 डिग्री, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से बनने वाला एंगल कितना हो जाएगा 30 डिग्री। और या अगर अपन इसको y is equals to m x plus c से देखें तो intersection on y axis that is 0। Y slope की बात करें तो इसका स्लोप जो हो जाएगा ये इधर की तरफ है तो this will be minus ten thirty, ठीक है। या अगर आपको चाहिए तो इधर ये 60 डिग्री है तो ऊपर वाला एंगल क्या बनेगा 60 डिग्री, और ये हो जाएगा अपने पास कितना, this is 90, 90 plus 60। तो आप अगर इक्वेशन पूरी लिखना चाहते हैं तो y will be equal to this will be tan 150 स्लोप क्या होता है? पॉजिटिव एक्स एक्सिस से बनने वाला एंगल। तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस से अभी ये जो स्ट्रेट लाइन है वो कितना एंगल क्रिएट कर रही है, that is one ten one fifty. या मैं इसको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलता तो माइनस टेन थर्टी सीधा भी लिख सकता था, पर चलो समझने के लिए बात कर रहे हैं तो ये क्या कितना हो जाएगा, एक्स प्लस सी कितना है zero, intersection on Y axis is zero. Tan one fifty को अगर अपन सॉल्व करें तो टेन वन फिफ्टी की वैल्यू यहाँ पर टेन को अपन सॉल्व कर सकते हैं one fifty, that is one eighty minus कितना हो जाएगा थर्टी, तो वापस वही बन जाएगा टेन, one eighty minus thirty quadrant रहेगा सेकंड, रिजल्ट रहेगा नेगेटिव, वन एटी पर टेन चेंज नहीं हुआ तो this will be ten minus ten thirty. तो इफेक्टिवली आप इसको डायरेक्ट भी लिख सकते हैं that slope will be minus ten thirty. Y minus tan thirty की वैल्यू हो जाएगी अपने पास कितनी, one by root three x. तो कंपेयरिंग this equation के की वैल्यू क्या बननी है अपने पास, F is equals to minus K x से कंपेयर करेंगे तो के की वैल्यू क्या हो जाएगी one by root three. Forty four का आंसर हो जाएगा अपने पास कितना, वन बाई रूट थ्री। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 45 पर। क्वेश्चन नंबर 45 क्या बोल रहा है अपने को, two equal and opposite charges are placed at a certain distance apart. ठीक है, force between them is F. Two equal and opposite charges ले लेते हैं, एक अपने पास कौन है, this is let's say Q, तो इक्वल एंड अपोजिट का मतलब दूसरा क्या हो जाएगा minus Q. Force between them is F, इनके बीच में जो फोर्स लग रहा है वो अभी कितना अपने पास एफ है, तो एफ की वैल्यू क्या लिख सकते हैं, that is K Q square upon क्या हो जाएगा तुम्हारा आर स्क्वायर। ठीक है, if 20% of charge on one is transferred to another, इसमें से 20% चला गया, 20% का मतलब कितना होता है 20%, Q का 20% that is 20 upon hundred, तो ये बन जाएगा अपने पास Q by five. इसमें से Q by five charge जो है वो इस पर चला गया और इस पर अभी पॉजिटिव चार्ज है, तो positive Q by five charge इस पर ट्रांसफर हुआ है, तो इसका चार्ज कितना बच जाएगा Q minus Q by five, तो ये हो जाएगा फोर क्यू अपॉन कितना बच जाएगा फाइव। ठीक है, इस पर ट्रांसफर किया है तो ये माइनस का Q और उधर से प्लस Q charge आया है, plus Q by five charge आया है, तो अब इस पर जो चार्ज बन जाएगा वो कितना बन जाएगा माइनस फोर क्यू अपॉन कितना हो जाएगा फाइव। ठीक है, सिंपल सी बात है। Then the new force will be, अब जो फोर्स लगेगा वो कितना लगेगा, तो फोर्स तो अट्रैक्शन टाइप ही रहेगा, और अब एफ डैश की बात करें तो एफ डैश जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा अपने पास के, अब जो चार्जेस है वो कौन है four Q upon five, force attraction बता दिया है तो पोलरिटी रखने की जरूरत की है, this will be four Q upon five into क्या हो जाएगा तुम्हारा R square, four Q upon five, this sixteen upon कितना हो जाएगा twenty five, K Q one Q two upon R square, जो अपने पास क्या बन जाएगा एफ। तो अपने पास रिजल्टेंट फोर्स जो रहेगा that will be sixteen upon twenty five F, sixteen upon twenty five F. Question number forty five का आंसर नंबर रहेगा थ्री।
चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 46 पर। क्वेश्चन नंबर 46 क्या बोल रहा है? A point charge Q starts with velocity u in x direction. If a uniform electric field E is applied toward, towards y direction, then what will be the y component of its velocity when its displacement in x direction is L? Okay, एक बिंदु आवेश Q u वेग से x दिशा में चलता है, तो u velocity से एक पॉइंट चार्ज जो है Q है और ये इधर चल रहा है, this is with u velocity and an electric field, और यहाँ पर y दिशा में एक वैद्युत क्षेत्र आरोपित किया गया है, तो अपन ने एक इलेक्ट्रिक फील्ड इधर की तरफ अप्लाई कर रखा है, ठीक है, ये इलेक्ट्रिक फील्ड y direction में अपन ने अप्लाई कर रखा है, तो वेग का y घटक क्या होगा जब इसका x दिशा में विस्थापन L है, ठीक है। तो यहां पर अगर अपन देखें तो ux, x दिशा में प्रारंभिक वेग u, uy, y direction में इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, जीरो, ठीक है। अपने को बात करना है कि इधर एक्सेलरेशन इन x direction क्या है तुम्हारे पास, zero, acceleration in y direction, तो इस पर इधर की तरफ फोर्स लगेगा, कितना लगेगा force, that will be Q E, और इसका मास अगर m है तो इधर जो एक्सेलरेशन हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, क्यू ई अपॉन अपना कौन हो जाएगा, m। क्या पॉइंट समझ में आ रहा है? अब अपने को ये बोला हुआ है कि डिस्प्लेसमेंट जब x direction में, when displacement in x direction is L, तो s x की वैल्यू L हो तो उस टाइम पर अपने को what will be the y component of its velocity, v y की वैल्यू अपने को क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर चला देते हैं s x that will be equals to u x t plus क्या हो जाएगा one by two a x into क्या हो जाएगा, a x into t square, जबकि ए एक्स की वैल्यू तो जीरो है, तो ये हो जाएगा अपने पास zero, displacement in x direction L, u x की वैल्यू कितनी हो गई है तुम्हारे पास यू, और ये हो जाएगा टी, तो यहां से टी की वैल्यू अगर अपन देखें तो कितना हो जाएगा ये L upon, this will be L upon क्या हो जाएगा u। V y, v y क्या होता है, v y that will be equals to u y plus क्या हो जाएगा ए वाई इंटू क्या हो जाएगा टी, तो v y that is equals to v y, u y की वैल्यू जीरो, ए वाई की वैल्यू क्यू ई अपॉन क्या हो जाएगा तुम्हारा एम, और टी की वैल्यू क्या है L upon L upon u, तो ये तो बन जाएगा अपने पास कितना क्यू ई एल अपॉन क्या हो जाएगा एम यू। एक सिंपल क्वेश्चन जिसका रिजल्ट बनेगा 46 का क्यू ई एल अपॉन क्या हो जाएगा M U, Q E L upon M U, 46 का आंसर आएगा आंसर नंबर 4। चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन पर 47 पर। A concave mirror of focal length f in air is immersed in water mu 4 by 3. The focal length of the mirror in water will be. एक फोकस दूरी f वायु में वाले अवतल दर्पण को जल में डुबो दिया जाता है, तब जल में इसकी फोकस दूरी क्या होगी? एक बेहद इंटरेस्टिंग मामला, दर्पण की फोकस दूरी जो है वो माध्यम पर निर्भर नहीं करती है, क्योंकि आपके पास अभी यहां पर अब रिफ्लेक्शन का फिनोमेना नहीं हो रहा है, रिफ्लेक्शन के फिनोमेना की बात हो रही है, ठीक है। तो कौन मिरर है और मिरर की फोकल लेंथ जो है वो मीडियम, किस मीडियम में अपन रख रहे हैं उस पर डिपेंड नहीं करेगा, तो आपके पास फोकल लेंथ कितनी रहेगी, एफ ही रहेगी। ये लेंस नहीं है, आपको मिरर दिया हुआ है क्वेश्चन में, और मिरर की फोकल लेंथ जो है वो किस मीडियम में आपने मिरर को रखा है उस पर डिपेंड नहीं करेगी, ठीक है। Then the focal length of mirror will be F only. हाँ, लेंस रखा हुआ है तो फोकल लेंथ क्या हो जाएगी, चेंज हो जाएगी, because in refraction if medium changes then focal length will change, ठीक है। तो 47 का आंसर हो जाएगा 1। मिरर है इस क्वेश्चन में, ये ध्यान रखने की बात है। 48, in the given figure what is the magnetic field at point O. दर्शाए गए चित्र में बिंदु ओ पर चुंबकीय क्षेत्र का मान होगा, ठीक है। तो चलते हैं, देखते हैं। इधर पहला सेक्शन, ये वाला तो पॉइंट ओ जो है वो इस वायर के तो सामने ही आ रहा है, तो इसकी वजह से तो फील्ड इंटेंसिटी अपने पास बी क्या हो जाएगा, फील्ड इंटेंसिटी इस जगह पर तो कितनी बन जाएगी, जीरो बन जाएगी, इसकी वजह से कोई फील्ड इंटेंसिटी नहीं रहेगी। अब जो बाकी सेक्शन बचे हुए हैं, एक है आपके पास ये सेमी सर्कुलर रिंग और एक है अपने पास ये इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर, जिसके एक एंड पर अपने को क्या करना है, एक एंड पर अपने को, एक एंड पर जो पॉइंट है वहां पर फील्ड इंटेंसिटी पता करनी है। एक सेमी सर्कुलर रिंग ऐसा है, उसकी वजह से इस जगह पर फील्ड इंटेंसिटी ये किधर रहेगा, परपेंडिकुलर आउटवर्ड, परपेंडिकुलर आउटवर्ड। तो यहां पर फील्ड इंटेंसिटी का एक्सप्रेशन क्या होता है, ये इसकी वजह से एंगल कितना बन रहा है इसका angle, this angle is pi, pi, ठीक है। तो एक जनरल आर्क की वजह से फील्ड इंटेंसिटी कितनी होती है, म्यू नॉट आई अपॉन ये रहता है अपने पास कितना, फोर पाई, रेडियस इसकी कितनी है अपने पास are, four pi R into कितना होता है थीटा, ठीक है। और थीटा क्या बन रहा है तुम्हारे पास, अभी अपने पास जो थीटा बन रहा है केवल इसकी वजह से फील्ड इंटेंसिटी की बात कर रहे हैं, तो field intensity will be equals to mu naught I upon ये कितना हो जाएगा फोर पाई आर इंटू ये एंगल हो गया पाई, पाई से पाई कैंसिल, और B will be equals to, B will be equals to mu naught I upon कितना हो जाएगा फोर आर, ठीक है। तो एक रिंग की वजह से फील्ड इंटेंसिटी जो रहती है mu naught I upon two R रहती है, तो ये सेमी सर्कुलर रिंग है तो हाफ हो जाएगी, तो म्यू नॉट आई अपॉन कितना हो जाएगा फोर आर हो जाएगा, ठीक है। अब आइए यहां पर इस वाले वायर की वजह से फील्ड इंटेंसिटी, एक वायर की वजह से इसकी डायरेक्शन की अगर अपन बात करें तो इस जगह पर इस वायर की वजह से फील्ड इंटेंसिटी वो भी क्या रह रही है हमारे पास परपेंडिकुलर, इसकी वजह से परपेंडिकुलर आउटवर्ड। तो पहला इस वाले सेक्शन की वजह से field intensity that is perpendicular outward, और इस वाले वायर की वजह से field intensity that is also perpendicular outward. तो चीजें तो एडिटिव रहेगी, दोनों फील्ड इंटेंसिटीज क्या होगी, ऐड होगी। अब एक वायर जिसके लिए सिचुएशन ऐसी हो, इनफाइनाइटली लॉन्ग वायर के इधर आर डिस्टेंस पर एक पॉइंट है, तो इस जगह पर फील्ड इंटेंसिटी कितनी होती है, तो पूरा वायर जो अगर, अगर अपने पास एक वायर है तो उसकी वजह से फील्ड इंटेंसिटी बी का एक्सप्रेशन क्या होता है, म्यू नॉट आई अपॉन कितना रहेगा फोर पाई डी, ये होता है साइन थीटा वन प्लस क्या रहेगा साइन थीटा टू।
ठीक है। और इधर से एक डायरेक्शन में एंगल कितना बन रहा है, 90 डिग्री एंगल बन रहा है, और एक डायरेक्शन से 0 डिग्री का एंगल है वायर की वजह से। जब आप एक एंड के पास में हो तो थीटा वन एक तो हो जाएगा अपने पास कितना 90 डिग्री, और ये हो जाएगा अपने पास 0। साइन 90 की वैल्यू हो जाएगी 1, और यहाँ पर d जो है वो किसके बराबर है, r के बराबर है। तो इस वायर की वजह से field intensity B will be equal to, ये बनेगा मेरे पास म्यू नॉट आई अपॉन कितना हो जाएगा 4 पाई आर. और दोनों फील्ड इंटेंसिटीज, दोनों सेक्शंस की वजह से फील्ड इंटेंसिटीज कितनी रहेगी, एडिटिव रहेगी। वैसे भी ये एक्सप्रेशन अपन याद भी रख सकते हैं कि एक वायर के एक एंड के पास में जो कोई पॉइंट हो परपेंडिकुलर डिस्टेंस पर, तो उस जगह पर field intensity will be mu naught I upon 4 pi r. दोनों फील्ड इंटेंसिटीज एडिटिव, रिजल्ट रहेगा अपने पास net field intensity mu naught I upon ये रहेगा फोर आर प्लस ये जो जाएगा म्यू नॉट आई अपॉन कितना बन जाएगा ये 4 pi r, mu naught I upon four r plus, भाई ये फोर, ये तो मामला खत्म ही हो गया, ये भी नहीं बनेगा, ये भी नहीं बनेगा, इधर एडिटिव तो म्यू नॉट आई अपॉन क्या आ जाएगा फोर आर और फोर पाई आर. तो 48 का आंसर हो जाएगा अपने पास आंसर नंबर 3। चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 49 पर। Question number 49, dimension of electromotive force will be, विद्युत वाहक बल ईएमएफ की विमा होगी। ठीक है, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स दिखने में नाम इसमें आ रहा है क्या है, फोर्स है, पर ये फोर्स नहीं है। ईएमएफ इज वोल्टेज, ठीक है, ईएमएफ पोटेंशियल होता है, ठीक है, और पोटेंशियल की डायमेंशन अपन कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, फोर्स है बट ये फोर्स एक्चुअली नहीं, फोर्स अपने को बोला हुआ है, ठीक है, इसका नाम फोर्स होता है बट it is electromotive, और इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स या ईएमएफ जो होता है वो वोल्टेज होता है। वोल्टेज क्या होता है, potential, that is potential energy per unit क्या रहेगा, चार्ज। तो वोल्टेज की डायमेंशन जो होती है, पोटेंशियल एनर्जी क्या होती है, energy M one L two T minus two upon charge that is A T. तो dimension of voltage that is M one L two T minus three, ये बन जाएगा मेरे पास कितना, ए माइनस वन। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, इसमें फोर्स लिखा हुआ है बट इसका मतलब ये नहीं कि आप सीधा क्लिक कर दो M M one L one T minus two force है, it is not force, it is potential. ठीक है, और ये बल नहीं है, ये विभव है, ठीक है, पोटेंशियल या वोल्टेज है। ठीक है, तो M one L two T minus three A minus one, forty nine का आंसर रहेगा 3। ठीक है, एक इंटरेस्टिंग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चलते हैं अपन क्वेश्चन नंबर 50 पर। Question number 50, the combination of gates shown in figure will produce, दिए गए परिपथ, दिया गया परिपथ किस द्वार के तुल्य है। ठीक है, सर्किट बन रहा है, कभी भी आप ये ध्यान रखें जो यूनिवर्सल गेट्स है, यूनिवर्सल गेट्स कौन से अपने, नैंड और नॉर गेट्स। ठीक है, तो ये होता है अपना कौन, नैंड गेट। ठीक है, नैंड गेट पर टर्मिनल अपने पास ये रहेगा ए बी, ऐसा अगर है। ठीक है, तो अभी अपन ए बी नहीं लेते हैं, let's say P Q ले लेता हूँ, पी क्यू। तो अपन जानते हैं कि इसका आउटपुट जो रहेगा वो क्या रहेगा, पी डॉट क्यू का क्या रहेगा, होल बार। उसी तरह से अगर अपने पास नॉर गेट है तो नॉर गेट पर अगर अपने पास पी क्यू इनपुट है तो इसका आउटपुट जो रहेगा वो क्या रहेगा, पी प्लस क्यू का क्या रहेगा, होल बार। बट अगर मैं इन दोनों को कनेक्ट कर देता हूं तो पी और क्यू सेम हो जाते हैं। तो अब ये जो नैंड और नॉर गेट्स जो यूनिवर्सल गेट्स हैं, अगर आप इनको इस तरह से कनेक्ट कर देते हैं, यानी कि दोनों इनपुट सेम हो जाते हैं, तो उस टाइम पर क्या हो जाएगा, ये पी डॉट पी का होल बार और it will become P bar. ठीक है, हमेशा पी डॉट पी हमेशा क्या रहेगा, पी रहेगा। ठीक है, उसी तरह से यहां पर क्या हो जाएगा, P plus P, logical algebra की बात कर रहे हैं, P, P dot B P square नहीं है, कहने का मतलब P की वैल्यू अगर जीरो है तो जीरो इंटू जीरो क्या रहेगा, जीरो रहेगा, और वन इंटू वन भी क्या रहेगा, वन रहेगा, तो P dot P क्या रहेगा, P ही रहेगा। ठीक है, उसी तरह से P plus P जो रहेगा वो भी क्या रहेगा, P, और उसका क्या हो जाएगा, बार रह जाएगा। कहने का मतलब जीरो प्लस जीरो कितना रहेगा, जीरो, और लॉजिकल अलजेब्रा में वन प्लस वन जो होता है वो वन ही होता है। ठीक है, और गेट टाइप का मामला, तो इस तरह से। तो इफेक्टिवली यूनिवर्सल गेट्स की जब आप टर्मिनल्स या इनपुट्स को, दोनों इनपुट्स को कनेक्ट कर देते हैं तो वो नॉट गेट की तरह बिहेव करने लग जाते हैं। यहाँ पर पी अप्लाई कर रहे हैं तो अपने को आउटपुट में क्या मिल रहा है, पी बार। इधर पी अप्लाई कर रहे हैं, ये नॉर गेट है। ठीक है, तो आउटपुट क्या मिल रहा है अपने को, पी बार। ये नॉट गेट की तरह बिहेव करेंगे। तो चलते हैं इधर, इस सिस्टम को सॉल्व करते हैं। ये मेरे पास ए है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा अब, ए बार। इधर ये बी है तो यहाँ क्या आ जाएगा, बी बार। और ये चल रहा है अब यहाँ पर, तो इधर अपने पास क्या आ गया है, ए बार आ चुका है, इधर अपने पास बी बार आ चुका है। ये नैंड गेट लग रहा है, तो यहाँ जो आउटपुट आएगा वो बनेगा अपने पास कौन, A bar input into B bar ये, और नॉर सॉरी नैंड की वजह से इस पर क्या हो जाएगा, होल बार। क्या बात समझ में आ रही है? तो ये अपने पास आउटपुट रहेगा। नैंड क्या करता है, दोनों का मल्टीप्लाई का इन्वर्ट, तो दोनों का मल्टीप्लाई, दोनों का मल्टीप्लाई का अपन ने किया इन्वर्ट। यहां पर अप्लाई करेंगे डी मॉर्गन्स थ्योरम। अगर अपन बार को ब्रेक करते हैं तो इस बार को ब्रेक करने का मतलब ए बार बार, बार को ब्रेक कर रहे हैं, बी बार बार, बार को ब्रेक किया, तब आप बीच में क्या करेंगे, डी मॉर्गन थ्योरम बोलती है कि if you are breaking the bar the sign will be changed. तो यहां पर ये डॉट है तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, डी मॉर्गन्स थ्योरम। ठीक है, तो ए बार बार का मतलब क्या हो जाएगा वापस ए, और इधर बी बार बार का मतलब क्या हो जाएगा, बी। और अगर अपन यहां पर बात करें तो अब अपने पास यहां पर जो रिजल्ट, ये जो रिजल्ट बन चुका है इफेक्टिवली क्या बन गया है, ए प्लस बी बन गया है। और यहां पर लगा हुआ है वापस से दोनों टर्मिनल कनेक्टेड का नॉर गेट लगा हुआ है, तो यहां पर इफेक्टिवली ये किसकी तरह बिहेव करेगा, इन्वर्टर की तरह बिहेव करेगा, इन्वर्टर या नॉट गेट की तरह बिहेव करेगा। तो नॉट करेगा तो यहां पर क्या बन जाएगा तुम्हारे पास, ए प्लस बी का होल बार। एक बढ़िया क्वेश्चन जिसमें गेट्स के बेसिक कॉन्सेप्ट्स को अपन यूज किए, रिजल्ट जो आ रहा है अपने पास output will be A plus B का होल बार। अब ये सिस्टम किसकी तरह बिहेव कर रहा है, तो ए प्लस बी का होल बार होता क्या है, ए प्लस बी का होल बार जो होता है वो किससे मिलता है अपने को, नॉर गेट से मिलता है। तो ए प्लस बी का whole bar, this combination will be nor gate. तो 50 का अपने लास्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 3, this system will behave as nor gate.
ठीक है, तो अपन ने पेपर का डिस्कशन कंप्लीट किया, ठीक है, और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग को इससे बहुत कुछ गेन हुआ होगा इस पेपर के डिस्कशन से। All the best for your next exam. This is for today. Thank you very much.